एक नई बैच चल रही है उसमें आठवां सेशन है। अब ध्यान दो इधर साइड में समझो, आज हम सब पढ़ने वाले हैं एलसीएम एंड एचसीएफ। बहुत ही ध्यान से देखना, प्यार से देखना, बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आएगा, ये हमारी पूरी गारंटी होगी। लेकिन क्लास को पूरा देखना, बीच में बिल्कुल भी छोड़ के ना जाना, ठीक है। जिनको कोई भी इंक्वायरी करना है, नीचे नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, उसको नोट करें और उस पर इंक्वायरी करें। दिन में यहाँ पे बातचीत नहीं करना है कोई भी प्रकार की। चलो फिर गुड। अब देखो समझो, पहले हम इनसे अपना परिचय करवाते हैं। इनसे अपना परिचय नहीं, मतलब इनका परिचय आपसे। देखो सुनो, एलसीएम क्या होता है और एचसीएफ क्या होता है, समझिए। एलसीएम एंड एचसीएफ दोनों क्या होते हैं, इनका मतलब क्या है और इनका जो एक प्रकार से बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम आपको देंगे एकदम निचोड़ के। जैसे नींबू निचोड़ने पर उसमें रस निकलता है ना, तो आपको सिर्फ रस रस मिलेगा, बस नजरें गड़ा के रखना। देखो इधर साइड में एलसीएम का जो फुल फॉर्म होता है, पहले तो ये समझो इंग्लिश वाला, फिर हिंदी वाले में बात करेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है बच्चा least, L E A S T, least common multiple. अभी आगे देखते रहो सब मिलेगा। लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसका फुल फॉर्म होता है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं आप जानते हो? हिंदी में क्या बोलते हैं जानते हो कि नहीं? देखो समझो, लघुत्तम समापवर्त इसको बोलते हैं हिंदी में लघुत्तम, बड़ा ही खतरनाक हिंदी है इसकी, समापवर्त। देखो ध्यान देना, ये समापवर्त होता है हिंदी में। कुछ बुझा रहा है कि नहीं बुझा रहा है? हाँ देखो हमारा थोबड़ा मत देखो, तुम केवल बोर्ड देखो, बोर्ड दिखना चाहिए, बाकी कुछ दिखे या ना दिखे। देखो समझो, एचसीएफ का मतलब क्या है, और हाँ एचसीएफ तो बात करेंगे बाद में, इसमें एक चीज और मतलब होता है यार। एलसीएम का जो मतलब होता है ना बाबू, ये तो लीस्ट कॉमन आप समझ गए, इसका एक और भी नाम है, वो क्या है, इसको लीस्ट कॉमन डिवाइजर भी बोलते हैं, चाहे तो मल्टीपल बोलो या डिवाइजर बोलो। और ऐसा क्यों, ये अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, अभी आगे देखते चलो पूरा समझ से, ठीक है। प्रियंका कुमारी जी, इसके पीछे का जितने भी क्लास है वो प्लेलिस्ट में है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखो, सारा क्लास है पीछे वाली। चलो आगे बढ़े, समझो। एचसीएफ को कहते हैं highest, H I G H E S T, highest common factor, highest common factor. आप समझो इधर साइड में देखो, बहुत ही प्यार से समझो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर।
आ, किरण मौर्य आपकी स्पेलिंग गलत है हाईएस्ट की, ठीक है। और इसको एक नाम और भी बोलते हैं जी सी एफ। देखो भैया यहाँ पे सी लगाना नहीं बोलना, नहीं तो बड़ा खतरनाक वर्ड बन जाएगा, ये जी एफ बन जाएगा। हाँ बस उसका मतलब तुम समझ जाओगे तुरंत, इसका तो चाहे ना ही समझो। देखो इसको बोलते हैं ग्रेटेस्ट, जी आर ई ए, ऐसे ही कुछ होता है ग्रेटेस्ट। मैंने सही लिखा है क्या? कॉमन फैक्टर। तो ये इनके हो गए हिंदी के फुल फॉर्म, क्योंकि हम पढ़ रहेंगे एकदम जीरो से, एकदम शुरू से पढ़ेंगे, इस वजह से ये मैंने आपके लिए लिख दिया। आप इसे देख लो, छाप लो प्यार से, उसके बाद फिर हम आगे की कुछ कहानी आपको बताते हैं। हो गया भैया? मालविया जी कुछ समझ में आया? नारायण दिव्यांग सेवा संस्थान इकदिल जीपू सांख्या इटावा से, ठीक है भैया, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। चलो आप सभी छात्र इस सेशन को शेयर जरूर करो, और जो लाइक नहीं किए ना वो लाइक जरूर करें। अगर लाइक नहीं करोगे ना तो इसी महीने ब्रेकअप होगा, याद रखना, समझ रहे हो ना। तो भाई अगर इस मुसीबत से बचना चाहते हो तो जल्दी से करो तुरंत, और यकीन ना हो तो देख लो फिर। चलो समझ गए ना, चलो चलो ठीक है। आज मुझे ये मिला था, कोई बोला था, इसलिए मैंने कहा कि आपको बता दूं, हो सकता है आप पे भी कुछ इफेक्ट पड़े। आ, तो इसको लिख लो, थोड़ा मैं छोटा कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा जूम लग रहा है, जगह मुझे कम मिल रही है लिखने की, इसलिए मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूँ। आ, वैसे ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हल्का सा। चलो ठीक है, ओके। अब देखो इतना हो गया ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, किसी को कोई समस्या नहीं ना। चलो ठीक है, आप समझते हैं। कहाँ से मिलेगा भाई, अगर तुम्हारे दिमाग में ही गोबर भरा है तो अब उसको साफ तो नहीं करेंगे हम। ये समझ गए आप? हाँ, अभी इसमें मैंने एक चीज़ नहीं बताया, वो क्या है, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं। देखो यार आ, इसकी हिंदी जो है नीचे दिख तो रहा है ना, इसको बोलते हैं महत्तम, महत्तम समापवर्तक। देखो आ, मतलब समझना दोनों में अंतर। देखो ये वर्तक है, ये वर्त है, समापवर्त, और ये समापवर्तक। यहाँ पे फैक्टर वर्ड यूज हुआ हर जगह, और यहाँ पे मल्टीपल या डिवाइजर, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं भाई? देखो ये सबको नहीं बोल रहे हैं, कुछ ऐसे गधे टाइप के आ जाते हैं, वो एकदम परेशान कर देते हैं, तो उनको बोलना भी पड़ता है, जरूरी भी है उनके लिए, नहीं तो वो समझते ही नहीं है। हिमांशु गुप्ता जी गुड नाइट बच्चा, ठीक हो ना? अमन कनौजिया, पीएक्स गेमर, डिविडेंड नहीं समझाएंगे क्या करें, डिविडेंड नहीं समझे बच्चा, तुम पानी पी के आ जाओ पहले, हाँ नहा भी लेना अगर टाइम रहेगा थोड़ा सा, और फिर आना। चलो।
आगे चलें, अब देखो समझो, ये चीज तो आप लोग समझ गए होंगे। देखिए अगर हमें किसी दो भी टॉपिक के बारे में शुद्ध भाषा में बोलें तो अगर हमें किसी दो टॉपिक का अध्ययन करना है तो हम उन दोनों में अंतर समझेंगे, मतलब डिफरेंस। और अगर डिफरेंस समझ में आ गया, डिफरेंस समझ में आ गया तो उसको समझना आसान हो जाता है। देखो कैसे समझो, इधर साइड में, इधर साइड में देखो, आ, यहाँ दिख रहा है ना, इसमें बीच में एक लाइन खींचो, एक लाइन खींचो, भले ही ये अलग अलग समुदाय के लोग हो गए ऐसे मान लो, क्योंकि आज के ज़माने में इतना विष फैलाया जा रहा है ये कि आप लोग को ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा। चलो देखो, एल सी एम एंड इधर साइड में एच सी एफ। तो सबसे पहले आप अपने दिमाग की जो ढक्कन है ना उसको खोल लो और खोल के उसमें ये भर दो कि एल सी एम और एच सी एफ सदैव दो या दो से अधिक संख्याओं का होता है, किसी एक गिनती का एल सी एम या एच सी एफ नहीं होता है। कुछ ऐसे भी लड़के हैं जो वीडियो में बहुत बार कमेंट करते हैं, सर अठहत्तर का एलसीएम बता दो, अरे दो सौ अड़तालीस का एलसीएम बता दो। अरे गधों खच्चरों, ये एक नंबर में नहीं होता है, दो या दो से अधिक नंबर का होता है, समझ रहे हो ना। चलो अब आगे देखो, समझो आगे साइड में समझो भाई, शंकर लाल को इनको हाइड कर दो एकदम से, हाँ चलो। और जो भी फालतू कमेंट करें उनका कमेंट ध्यान से देखो आप और जल्दी जल्दी से उनको किनारे लगाते जाओ, आपका यही काम है। अब देखिए इधर समझिए, आ, हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंस समझ रहे हैं। आज के बाद ये नहीं कहना कभी कि मुझे एलसीएम नहीं आता है, बिल्कुल एकदम हंड्रेड परसेंट आएगा, बस समझना प्यार से। इधर नंबर हम ले ले रहे हैं, कौन कौन सा नंबर है समझो। नंबर जैसे हमने ले लिया, एकदम छोटे छोटे नंबर हैं, प्यारे प्यारे, अभी एकदम छोटे छोटे से हैं ये, फोर और एट। अब देखो दोनों में अंतर समझो, यहाँ समझो, फोर और एट का एलसीएम। देखो बच्चा, एलसीएम करने की दो तरीके होते हैं, एक होता भाग विधि, एक होता है गुणनखंड विधि। तो पहले आप मुझे ये बताओ कि कौन सा विधि किया जाए, जल्दी बताओ कौन सा विधि किया जाए। भैया आपको समझ में नहीं आ रहा, शंकर लाल को हाइड क्यों नहीं कर रहे हो? हाँ मिल नहीं रहा का आपको? मतलब हम आठ बार बताएं तब करेंगे, आप ध्यान दीजिए ना इन लोगों को, इसीलिए तो बैठे हैं, खोए रहते हैं खुद ही आप, काफी देर से डंडा किया है। देखो इधर फोर एट, फोर एट का, हाँ मैंने आपसे कहा कौन सी विधि से करें, तो आप लोग मुझे पता है कि दोनों चाहते हो, हाँ कुछ कहेंगे देखो भाई तुम बोल दो डिवीजन और हम बोल दे मल्टीपल, और ये कंफ्यूजन में हो जाएंगे, दोनों करवाएंगे। चलो ठीक है, हम दोनों करवाएंगे, दोनों करवाएंगे, लेकिन पहले एक विधि, पहले हम भाग विधि से करवा दे रहे हैं। अच्छा गुणनखंड कर लो, चलो ये फोर है और ये एट है। तो पिछली क्लास में हमने फैक्टर पढ़ा है, पढ़े हो ना, गुणनखंड पढ़े हो ना बच्चा लोग, फैक्टर पढ़े हो ना। फैक्टर नहीं बताऊंगा इस क्लास में, पिछली क्लास में पढ़ाया हूं, अगर नहीं देखे हो तो उसको देख लेना। स्क्रीन पे नीचे नंबर जा रहा है, मैसेज में धीरे धीरे खिसक रहा है, सबसे नीचे देखो, उस नंबर को लिख लो, अगर आपने नहीं देखा तो संपर्क करना। तो इनके फैक्टर टू और टू होंगे और इनके फैक्टर में एक और दो हो जाएगा शामिल, बस ये हो गए फैक्टर। एलसीएम में क्या करते हैं बच्चा, देखो मुझे पता है तुमको मालूम है, आता है, अभी ज्यादा न छटपटाओ, अभी थोड़ा देर में ठंडे हो जाओगे जब कुछ क्वेश्चन आगे बढ़ेगा। छोटा छोटा चीजें अगर आती हैं तो लोग काफी फड़फड़ाते हैं और फिर गिर जाते हैं धड़ाम से नीचे। धैर्य बना के रखो, सब्र रखो बच्चा। आओ देखो इधर, अपच नहीं होगी, हजम करेगो। चलो देखो पहले, ये दो इसमें भी है, इसमें भी है, हाँ एक नंबर कॉमन है, मतलब दो दोनों में है ना। और देखो ये दो भी दोनों में क्या है, कॉमन है। तो जो एलसीएम क्या कहता है कि जो नंबर दोनों में कॉमन है उनमें से, मतलब जोड़ा बना लो एक प्रकार से पेयर, इसमें से एक यहाँ लिख दो, ये ठीक है, इसमें से भी एक यहाँ लिख दो, लेकिन ये कहता है भाई सबका साथ, और आगे वाला वर्ड नहीं बोलेंगे क्योंकि लोग इस नाम पे अब गाली दे रहे हैं। सबका साथ मतलब जो इसे बच रहा अकेला ना उसको भी लिख लेंगे, ये ठीक। हाँ पहले अच्छा लगता था ये कुछ दिन पहले। अब इस तरह से इसका मल्टीपल कर लेंगे तो दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा। ये हो गया आपका गुणनखंड विधि से एलसीएम, ठीक है, मतलब फैक्टर, फैक्टर ही तो बोलेंगे, हम्म मेथड से क्या है ये गुणनखंड हो गया। अब आगे देखो, ये तो आपका हो गया क्या, एलसीएम हो गया। दोनों में हम अंतर आपको समझा रहे हैं, एलसीएम और एचसीएफ में आखिर अंतर क्या होता है। पहले एक ही क्वेश्चन के बाद आप एकदम क्लियर से समझ जाओगे, लेकिन देखो तो पहले जो कमेंट के पीछे डंडा किए हैं उनसे निवेदन है बच्चा पढ़ाई पे भी ध्यान दे लो, जिंदगी में बहुत कुछ करना है। हाँ समझ रहे हो? आओ चलो, इसका भी वैसे ही करेंगे, सब कुछ वैसे ही करेंगे, बस थोड़ा सा प्रक्रिया बदलेगी। इसके भी फैक्टर वही आएंगे, ऐसा नहीं कि वहां वो दो दो था तो यहाँ दो और दस हो गया, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। समझो यहाँ पे दो दो और दो। एचसीएफ में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, वो क्या होता है कि पहले तो जिसका पेयर बन रहा है उनको बना लो, मतलब जिनके जिनके जोड़ी बन रही है उनको बना लो, और जो कुंवारे बचेंगे उनको भी बाइकाट कर देना, अंदर एंट्री नहीं है उनकी। देखो कैसे ये इनके पेयर बन गए, कितने बने, दो जोड़ी बन गई। अब यहाँ पे लिख लो एचसीएफ, ये तो मैं लिख रहा हूँ थोड़ा शार्ट करके, बाकी यहाँ लिखना चाहिए H C F of four comma eight, ठीक है, सही यही है शुद्ध भाषा में, H C F of four comma eight equal, इसमें दोनों पेयर से एक दो लिखोगे, दूसरे वाले दोनों पेयर से एक दो लिखोगे।
एलसीएम में क्या था, जो एक बेचारा अकेला बच रहा था, ये तनहा सा, इसको भी साथ लिख लेते थे, लेकिन ये सब बड़े खतरनाक हैं, ये कहने नहीं तुम दूर ही रहो, उसको नहीं लिखेंगे, बस छोड़ देंगे उसको। अब इसका फाइनल में हो जाएगा फोर। अब आप समझो पहले मतलब, क्या मैंने सही लिखा है? हाँ मैंने सही लिखा है गलत? अब रुको मैं बताता हूँ, सिद्ध करके दिखाता हूँ। मैथमेटिक्स इसीलिए तो आसान होती क्योंकि इसमें बहुत ही चीजें सिद्ध की जा सकती हैं। अब देखो इधर समझो, अनुष्का शुक्ला जी गुड इवनिंग, बहुत जल्दी आई हैं आप काफी। चलिए फोर और एट ये हो गया। अब अंतर समझो, मतलब समझो। देखिए नंबर तो सेम थे दोनों में, इसमें भी फोर एट था, इसमें भी फोर एट था, इसका आंसर एट आया, इसका फोर आया। अब तुम लोग के दिमाग में ये होगा कि एलसीएम जो है वो भैया छोटकी गिनती होती है, एचसीएफ बड़की गिनती होती है। कुछ लोग कहेंगे एचसीएफ बड़की गिनती है, एलसीएम छोटकी गिनती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। पहले मतलब समझो। देखो ये जो है ये डिवाइजर है या मल्टीपल है, ठीक है। एट जो है क्या है, डिवाइजर है या मल्टीपल है, जबकि ये फोर जो है वो फैक्टर है। क्या है ये? फैक्टर है। किसका फैक्टर है? ये फोर और एट का फैक्टर है। अब इसको मोटा मोटा ऐसे समझ लो, इधर साइड में देखो, यहाँ पे भाई अनिल को भी हटा दो थोड़ा देर के लिए, तो थोड़ा ठंडा जाए वो भी हल्का सा, फिर आ जाए। हाँ अनिल चलो अब इधर समझो। देखिए अगर आपको मैथ नहीं आती है तो आपको ईमानदारी से देखना होगा, और जो चीजें आपको आती हैं उनको भी देखना होगा, सब्र बना के रखना होगा। ये नहीं कि मुझे ये तो आता है मैं इसको काहे देख, तभी समझ में आएगा, ऐसा मजा नहीं आएगी, ठीक ना। जो चीजें आपको आती हैं उसको भी समझना होगा। हो सकता है कुछ चीजें इसमें से आपको आ रही हो, लेकिन फिर भी आपको देखना पड़ेगा। हमने नंबर चुना था फोर और एट, हमें आपको समझाना है फुल मतलब कंप्लीट बेसिक कंसेप्ट, कैसे क्यों कब समझो। इनका जो एलसीएम आया था वो कितना आया था भाई साहब, आठ आया था। और इनका जो एचसीएफ आया था वो कहाँ आया था, आप लोगों ने देखा था, मैंने छुपाया नहीं था, कैमरे के सामने ही आया था, फोर आया था। अब दोनों का मतलब समझो, समझो और प्यार से देखो, ठीक है। देखो इधर, ये एलसीएम कितना आया था, एट आया था ना। इसका मतलब ये हुआ कि एट को आप इसके अंदर लिखोगे, ठीक है, एट को इसके अंदर लिखोगे और दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे। ये देखो दोनों नंबर से बारी बारी भाग करोगे, फोर से भी और एट से भी, और कंप्लीटली डिवाइड होना चाहिए, तब एलसीएम सही माना जाता है। यही मतलब है एलसीएम का, ठीक है। और हाँ इधर साइड में देखो, एचसीएफ क्या का क्या मतलब है? एचसीएफ का क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि आप फोर से बार बार भाग करोगे। कुछ दिमाग में घुसा कि नहीं? इसमें एलसीएम इसके अंदर में रखा जा रहा है, इसमें एचसीएफ बाहर रखा जा रहा है, यानी एचसीएफ से भाग करके हमें उन दोनों नंबर को कंप्लीटली डिवाइड करना है, जबकि एलसीएम जो आएगा उसमें इन नंबरों से भाग करना होता है। यही अंतर होता है। जो सीरियसली समझ रहे हैं वो समझ गए होंगे, और जो ऐसे आए हैं धर्म निभाने के लिए वो निभा रहे हैं। चलो तो अब हम फोर से इसको भाग करेंगे तो आपको पता है कितनी बार जाएगा भैया ये, फोर टू जा एट। देखो ये पूरा पूरा कट गया, जीरो आ गया, यानी ये क्या है, सही है। लेकिन ये इसी तरह से एट से भी कटना चाहिए, तो भाग दे लो, एट वन जा एट, जीरो, ये भी हो गया, कट गया, खत्म हो गया। हाँ बात समझ में आया ना? LCM HCF product of number, जी बिल्कुल सही कहा आपने। इंग्लिश तो मुझे नहीं आती भाई, हिंदी में ही बताता हूँ। चलो ये हो गया, समझ गए। अगर ये एलसीएम गलत होता, अगर ये गलत होता तो ये ऐसे भाग जाता ही नहीं, नहीं फिर इसमें कोई ना कोई अड़चन आ जाती और वो कंप्लीट नहीं होता ढंग से। समझ गए ना? मैं कुछ ज्यादा बोल रहा हूँ तेज क्या आज, क्योंकि मुझे लग रहा है वॉइस कभी कभी रेड क्रॉस हो जा रही। चलो ठीक है, थोड़ा धीरे बोलेंगे, काहे चिल्लाएंगे। चलो अब इनमें विभाग कर लो, फोर वन जा फोर, आ, ये क्योंकि पहला नंबर क्या था, फोर था, ये जीरो हो गया, और एट, ये एट है ना, इसको भी फोर से ही भाग करोगे। देखो कुछ समझ में आया ना? जल्दी से सभी बता दो यस, आया ना समझ में? समझ में आया ना? हाँ चलो भाई, जितने भी नए साथी जुड़े हैं उनसे निवेदन है चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें बच्चा, जिससे कि पढ़ सकें, और जितने भी पुराने मित्र हैं वो सभी इस सेशन को लाइक अवश्य करें। भाई आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है बाबू, इस सेशन को लाइक जरूर करो, ऐसे मजा नहीं आता फिर मैं क्यों पढ़ाऊं बताओ। अगर आप लोग पूरी तरह से सपोर्ट करो तो हम सोच रहे हैं इसी हफ्ते एक ऐसी क्लास चलाएं एक दिन कम से कम छः घंटे की लाइव, मतलब सुबह दस बजे से चल जाए तो चार बजे तक, उठना नहीं, कोई भी खाना पानी लेके बैठना, राशन बांध के बैठना, ठीक रहेगा ना? अगर सभी रेडी हो तो बोलो यस। उस दिन पूरा मैथ कंप्लीट हो जाए, बेसिक वाला कंप्लीट हो जाए, बिल्कुल ये टेंशन ही खत्म हो जाए कि हाँ मुझे मैथ नहीं आती। लेकिन हाँ आप लोग अगर तैयार हो जाओ तब, मुझे पता है सब तैयार नहीं होंगे। रबिता कुमारी, प्रियंका, पीयूष, मृत्युंजय, हाँ मुझे पता है प्रियंका कुमारी को बड़ा काम है, मिस्टर प्रदीप। चलो तो ये तो था एकदम बेसिक बच्चों वाला जो मैंने आपको पढ़ाया और आपने देखा, कुछ लोगों ने प्यार से देखा, कुछ लोग अंदर अंदर गरिया रहे थे कितना छोटा काहे बता रहे हैं। तो चलो ठीक है, अपनी अपनी हाँ सोच है, कोई अच्छा सोच सकता है, कोई बुरा सोचता है। हाँ चलो आगे बढ़े फिर। सभी रेडी हो ना? पाँच घंटा के लिए, छह घंटा के लिए रेडी हो कि नहीं? प्रतिभा केसरवानी, नो सर, नाइट में चला दीजिए, डे में नहीं। मतलब हम शैतान वैतान दिख रहे हैं क्या? हमारे खोपड़ी पे शैतान लिखा है, हम रात में चला दें, पूरा रात लाइव पढ़ाएं? हाँ रात में तो ऐसे सब सोते रहते हैं। हाँ संडे वनडे को ही करेंगे, वैसे दिन में नहीं करेंगे, मुझे पता है। अरे मुझे भी तो काम रहता ना यार। चलो इधर आगे बढ़ते हैं, समझो इधर। अब हम आप लोगों को एक छोटा सा क्वेश्चन देंगे, प्यारा सा। आप लोग बताना, जब चलाएंगे बताएंगे पहले से, एक आध हफ्ता पहले से बता देंगे, तीन चार दिन पहले से। चलो कोशिश तो यही है कि एक दिन हो जाए छः घंटे की, ट्राई करते हैं, फिर बारह घंटे की चलाएंगे पूरा रात वाली। आप लोग लेकिन साथ देना भाई, क्योंकि आसान नहीं होता इतनी बड़ी क्लास। तो अब हम सबसे पहले केवल और केवल एलसीएम पढ़ेंगे। अंतर तो मैंने बता दिया। क्वेश्चन है एकदम छोटा सा है, प्यारा सा, ट्वेल्व और थर्टी टू का एलसीएम। जल्दी से आप सभी में से कोई बताए कितना आएगा। चलो जल्दी करो, कितना आएगा, एक बार कोशिश करके देख लो बच्चे, कितना आएगा भाई। क्या हुआ, जल्दी करो सभी। मैंने एक क्वेश्चन पूछा है, इधर साइड में हट जाता हूँ। चलो दिख रहा है ना सबको? हम्म अच्छे से दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं ना? आ, देखो यार, बोलते बोलते कभी कभी मतलब गला भी सूख जाता है, क्योंकि लोग तो लाइव देखते हो दिन में सिर्फ एक ही बार, और बाकी मैं चिल्लाता हूँ दिन में कई बार। हाँ भाई देखो, बेइज्जती ना करो, ठीक है, बात समझो, नहीं तो ज़्यादा बेइज्जती करोगे तो फिर अभी गड़बड़ हो जाएगा। चलो सभी जितने भी साथी जुड़े हैं वो क्लास को लाइक जरूर करें, जल्दी करें, देर ना करें। मैंने एक आंसर पूछा था, लेकिन ये गधे अभी तक उत्तर नहीं बताया भाई। हाँ कुछ तो नाराज हो रहे हैं बहुत तेज से, क्या ये गधे वधे बोल रहे हैं हमें। हम्म एसल्ट बेस्ट गेमिंग, बच्चा तुम्हारी सारी स्पेलिंग तो मुझे गलत लग रही है हमारी इंग्लिश के according. Deepak Kumar, Piyush Kumar, J P Y Yadav, Kishore power, power है भाई, पवार लिखा है यार, देखो मुझे यही तो कहा ना कि इंग्लिश नहीं आती। चलो देखो इधर साइड में समझो, हमें क्या करना है, इनका एलसीएम करना है। दोनों मेथड में बताऊंगा, एक गुणनखंड विधि, एक भाग विधि। समझना, देखना और प्यार से देखना। देखो गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिख करके इनके गुणनखंड करते हैं, मतलब फैक्टर निकालते हैं। मैं एक बार आवाज देख लूं कैसे आ रही, फिर आगे बढ़ते हैं। गुणनखंड विधि इधर साइड में, गुणनखंड विधि। गुणनखंड विधि में क्या करते हैं, दोनों नंबर को अलग अलग ऐसे लिखते हैं। अनुष्का शुक्ला जी, मैंने आपको गधा नहीं कहा, क्योंकि मैं सबसे बड़ा गधा तो खुद ही हूँ, तो मैं आप लोगों को काहे बोलूंगा। आप खुश हो ना, आप लोगों को नहीं कहा, मैं खुद गधा हूँ और तुम लोग गधे से पढ़ रहे हो। अब तुम लोग क्या हो खुद डिसाइड कर लो। चलो आगे चलो, देखो इधर ये इनके क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। अब समझो, ये दो दूना चार तिया बारह, इसके फैक्टर करोगे दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और दूना बत्तीस। अब क्या होगा, आप लोग अगले स्टेप में क्या करोगे, अभी अभी मैंने बताया था, बहुत सारी चीजें तो मैंने बता दिया था, इधर समझो। अब हम यहाँ नीचे लिखेंगे एलसीएम ऑफ ट्वेल्व कामा थर्टी टू, या फिर हिंदी में लिखोगे तो कुछ अलग नहीं लिखोगे, बारह कामा बत्तीस का लासा बराबर या एलसीएम बराबर ऐसे लिखोगे, ठीक है। चलो देखो आगे क्या करोगे, आ, नीचे दिख रहा है, मुझे लग रहा है नहीं दिख रहा है इसके नीचे, अब इसके नीचे लिखने का मतलब है गड़बड़ हो जाएगा, चलो जाने दो, इधर कर देता हूँ। समझो एलसीएम ऑफ ट्वेल्व कामा थर्टी टू। इसके बाद हम एक काम करते हैं, पता है क्या करते हैं, यहीं से समझो, नीचे से इनके पेयर बनाते हैं और मिलाते हैं कि ऊपर नीचे में कितने कितने नंबर एक में मिल रहे हैं, ठीक है। देखो ये वन पेयर बन गया ना, एक जोड़ा बन गया। अब आगे देखो इधर साइड में समझो, किरण मौर्य आपका कमेंट आ रहा है, आप काहे को परेशान है, हाँ ब्लॉक तो नहीं किया गया आपको। चलो दो पेयर बन रहा है। अच्छा एक बात बताओ, क्या इसमें कोई और भी पेयर बन रहा है? देखो दो इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था, इसमें भी था। कहने का मतलब दोनों के गुणनखंड में वो नंबर होना चाहिए, बस इतना ही करना है, ठीक है। अब तीन देखो है इसमें क्या, नीचे वाले में कहीं तीन है क्या? नहीं है ना, हाँ नहीं है ना, इसमें कहीं नहीं है। अब क्या करेंगे हम, जो पेयर आया है ना, दो पेयर बनाए, उसमें से एक एक नंबर लिखेंगे, दूसरे वाले से भी एक नंबर लिखेंगे। उसके बाद क्या करते हैं आप जानते हो, उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद अब देखो ये भैया इनकी तो जोड़ी बन गई, अब कुंवारे कितने बचे हैं उनको देखो कितने हैं, हाँ इनकी संख्या ज्यादा होगी है ना, वैसे भी नौकरी मिल नहीं रही इन लोग को भी, ये लोग भी परेशान है। चलो देखो इधर साइड में समझो, भाई परमानेंट किसी को ब्लॉक ना करो, किरण मौर्य को भी ब्लॉक कर दिया। देखिए ये लोग जो शिकायत कर रहे हैं, आ, केवल आप लोग हाइड किया करिए पाँच मिनट के लिए, ठीक है। किसी को एकदम से हाइड मत, मतलब ब्लॉक मत किया करिए, क्योंकि बच्चे हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। वो भले गड़बड़ कर रहे हैं लेकिन हाँ उनको एक बार वार्निंग दे दो हाइड करके फाइव मिनट के लिए। चलो अब आगे देखो समझो, आगे देखो समझो, ये बन गया। अब थ्री देखो अकेला बच रहा है, ये टू बच रहा है, टू बच रहा है, टू बच रहा है, जितने भी बच रहे हैं ये सब उसी में आ जाएंगे पीछे, समझ गए ना। जैसे ये थ्री और ये फिर तीन बार दो दो है ना, तो एक आ, नहीं दिख रहा है, उसके ऊपर ओवर जा रहा है मुझे लग रहा है, जाने दो ठीक है। एक बार दो दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा है, दो और तीन, बस हो गया। कितना आएगा कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? हाँ कोई फाइनल करके बताएगा कि नहीं? आप पाँच मिनट के लिए हाइड किया करिए, एकदम से मत किया करिए ना। ये अभी एटीट्यूड बॉय को क्या किए परमानेंटली। अब देखो समझो, दो दूना चार तिया बारह और बारह दूना चौबीस दूना अड़तालीस दूना छियानबे, नाइन्टी सिक्स आएगा ना। बिल्कुल सही कहा आपने, सबका मल्टीपल कर लेना भैया, गुणा कर लेना है, नाइन्टी सिक्स आएगा। समझ में आया ना सभी को? कैसे कैसे क्या क्या करना था आप सभी समझ गए मुझे लग रहा है। ब्रजेश राजपूत जी बहुत अच्छे, उमंग मिश्रा, प्रतिभा केसरवानी, अनुष्का शुक्ला, किरण मौर्य, अजय एपी, पीयूष, विनय कुमार। विनय कुमार जी आप मुझे ये बताइए, आप वही विनय कुमार हैं रीजनिंग वाले गुरुजी? अगर हाँ तो जल्दी से वाई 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 लिखो तीन बार, एक कोड है आपके लिए, ठीक। मिस्टर विनय कुमार आप रीजनिंग वाले गुरुजी हैं मुझे लग रहा है, जहां तक पूरा उम्मीद तो यही लग रही है। जल्दी बताइए, आगे बढ़ते हैं। आप लोग इसको लिख लो भैया और सेशन को लाइक जरूर करो। मैं मिटाने चल रहा हूँ, मैं इसको मिटाने चल रहा हूँ इधर साइड में। अब चलो अगले सवाल का जवाब देना, अगले सवाल का जवाब देना, एकदम छोटा सा है, नन्हा सा। नहीं है, चलो ठीक है, कुछ कंफ्यूजन थी मुझे। फोर्टी एट कामा नाइन्टी सिक्स, इसका एलसीएम करके बताओ कोई तो, जल्दी करो भाई, एनीवन कोई भी इसका एलसीएम करके बताओ। देखो जिनको मैथ नहीं आती ये सिर्फ उनके लिए क्लास है, जिनको आती है वो लोग आकर के थोड़ा उटक पटक करके चले जाते हैं। लेकिन याद रखें ना, जिनको नहीं आती ना उनका शराब तुम्हें बहुत तेज से लगेगा अगर उनकी क्लास में डिस्टर्ब करोगे, क्योंकि वो अंदर से खुद ही फ्रस्ट्रेटेड है पहले से, और उनकी बोली ना गोली जैसे लगेगी। याद रखना, इसलिए क्लास में डिस्टर्ब ना किया करो। अगर आती है तो ठीक है, कुछ और काम करो, काय डंडा कियो यहाँ आके, समझ रहे हो ना। चलो।
जितने भी साथी जुड़े हैं सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ये बिल्कुल फ्री क्लास होती है यूट्यूब पे, सब्सक्राइब करना ना भूलें। एवरीडे रात के नौ बजे से चलती क्लास, ठीक है। संध्या मिश्रा जी आपका नाम नहीं लेते हैं। संध्या जी देखिए, वैसे तो हम नाम किसी का नहीं लेते हैं, बात समझ में आई ना? हाँ, लेकिन जो उत्तर बताते हैं पहले उनका नाम मुझे मजबूरी में बुलाना पड़ता है, बस यही बात है। आप लोग जुड़े रहो, सबका नाम बोलेंगे, सभी खुश रहोगे। बस चलो कुछ काम भी कर लिया करो ना, नाम के पीछे काहे पड़े हो इतना। फातिमा जी कह रही हैं कि तरीका बहुत अच्छा है समझाने का, घर के सभी फोन से लाइक कर दी हूँ। फातिमा जी आपको ढेर सारा थैंक यू, इतना थैंक यू, इतना मतलब दोनों हाथ नहीं दिख रहा है क्या, ये इतना। चलो इधर अब देखो 48 और 96, इनके फैक्टर करो अलग अलग सभी के, हाँ अलग अलग सभी के फैक्टर कर लो, और फैक्टर करने के बाद फटाफट आगे बढ़ो। इसको मिटा दूं इधर साइड में, इसका आंसर कोई बताएगा क्या? जेपी भाई बोल रहे हैं 96, दिनेश इसका भी छियानवे आएगा का? मैंने एलसीएम पूछा है भाई साहब, एलसीएम, एलसीएम मैंने पूछा है, इसका कितना आएगा? अरे इसका कितना आएगा नए वाले का? चंदन कुमार बच्चा तुम हाथी काहे भेज रहे हो? हाँ हाथी मेरे साथी सुने हो कि नहीं? फिर सब छियानवे बता रहे हैं। हाँ देखो इधर two into two into two into two, ये काहे की लिख रहे हैं हम? अरे इसका फैक्टर कर रहे हैं गधो, फोर्टी एट का, दो दूना चार दूना आठ, आठ दूना सोलह और सोलह तीन अड़तालीस। देखो जो भी बोलते हैं ना आप लोगों को बड़े प्यार से बोलते हैं, और इसको दिल पे मत लिया करो यार, मुझे तो गधा बोल दिया मैं नहीं देखूंगा, इसलिए बोलते हैं कि तुम बोर ना हो, और सबको बोल रहे हैं, इसमें स्पेशली नाम भी ले लें का किसको बोले हैं। देखो इसलिए नाम नहीं लेते किसी का। चलो भाई आ, आगे बढ़े, सब कुछ ठीक चल रहा है ना? साहिल raj आगे बच्चा तुम, ठीक है चलो। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह तिया अड़तालीस, सही है ना? मैंने सही लिखा कि नहीं? इसमें कोई दिक्कत भाई नहीं ना? चलो फिर इसका कर लो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, हमें लग रहा है गड़बड़ा जाएगा इसके बाद। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और फिर निकाल दें क्या इसका एलसीएम, मतलब गुणनखंड कर दें क्या?
अड़तालीस दूना तो छियानबे होता है ना। हाँ ठीक है, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और सोलह तिया अड़तालीस, यही तो होता है ना, अड़तालीस दूना छियानबे होता है। इसका मतलब ये होगा सोलह दूना बत्तीस तिया ही, तीन दूना छह, तीन त्रिका नौ, ठीक है। ये क्या हो गया, इसका फैक्टर हो गया। अब देखो यहाँ पे समझो, समझो लेकिन प्यार से समझो भाई। सोनू कुमार बच्चा पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, पढ़ाई पे ध्यान दो राजा। हाँ देखो इधर समझो, ये हो गया कंप्लीट। हमें क्या करना था, हमें निकालना था L C M, least common multiple, लघुत्तम समापवर्त। सामने से हट जा रहा हूं, बोर्ड देख लो थोड़ा, हमारी शक्ल भी देख लिया करो बीच बीच में। हाँ चलो, तो अब क्या होगा, इनके पेयर बनाओ भाई, जोड़ी बनाओ इनकी, पंडित बुला लाओ और इनकी जोड़ी बनाओ, कितने लोगों की जोड़ी बन रही देखो यहाँ पे है कोई पंडित वंडित इसमें कि नहीं। चलो बन गई ना। अब देखो समझो, देखो इधर समझो, समझो समझो अच्छे से समझो। कितने पेयर बने हैं, एक दो तीन चार। अरे गधों एक ठी और बन रहा है ये पांचवा। इतने पेयर बन गए ना, सबसे एक एक पकड़ लो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो, इसमें से एक दो और इसमें से भी एक दो, यानी ये चार तो दो वाला आ गया, एक ठी इसका भी बना है, ये भी आ गया बेचारा। देखो सबकी तो जोड़ी बन गई इतने लोगों की, ये बेचारा मायूस अकेला इसी बीच में लटका है, ये कह रहा मेरी तो जोड़ी नहीं बन रही। तो एलसीएम में क्या करते हैं, जो बच जाता है लास्ट में उसको भी लिख लेते हैं, ठीक है, जो बच जाता है उसको भी लिख लेते हैं। ये बस हो गया, चार्ज में लगाइए। चल आगे बढ़े, आप समझो, आगे समझो, मतलब समझो, सबका मल्टीपल कर लो, कितना आएगा भाई साहब, सतबीर जी बताइए कितना आएगा। हाँ चलो आगे देखो, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, और बत्तीस दिया ही तो वही आ जाएगा यार, तीन दूना छह, तीन तीन का नौ, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स। इधर दिख रहा है ना, हाँ इधर दिख रहा है ना, बात समझ में आई ना। चलो ठीक है, किसी को कोई डाउट है तो बता दो, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना। छाप लिए भाई, जितने भी साथी हमारे नए जुड़े हैं चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, ये आपकी जिम्मेदारी है बाबू, जिससे कि बिल्कुल फ्री पढ़ सको घर बैठे। जल्दी करो, देर ना करो, ठीक है। देखो लाइट थोड़ा डिसमिस हो रही थी, आ, कुछ मुसीबतें आ गई थी उसमें, मतलब।
सब समझ रहे हो तुम, अब ना बताएंगे ज़्यादा मतलब। चलो भाई, जिनको भी डंडा ही करना है एकदम से, कसम खा के आए हैं कि पढ़ाने नहीं देंगे, उनका नाम हम कतई नहीं बोलेंगे, उनको देखेंगे ही नहीं। मान लो कि वो अपनी खोपड़ी पीट रहे हैं, पागल हैं, हंड्रेड परसेंट पागल घोषित हो गए वो। चलो नाइन्टी सिक्स आएगा, आप लोग लिख लिए। अच्छा एक काम करते हैं हम लोग, ये तो हो गया गुणनखंड विधि ना, कौन सी विधि है ये? गुणनखंड विधि। आज हम एचसीएफ के बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे, एलसीएम के बारे में ही बात करेंगे। अब हम इसकी भाग विधि भी बता दें क्या? क्या कह रहे हो, भाग विधि बताएं? हाँ भाग विधि बताएंगे, लेकिन दूसरा नंबर से, नया नंबर से। इधर साइड में समझो, देखो अलग तरीके से समझाएंगे अब भाग विधि, बस आप प्यार से देखना और ईमानदारी से देखना। एक बात समझ लो, अगर मैथ नहीं आती तो आएगी यार, बहुत कठिन नहीं, बहुत आसान है मैथ। इसलिए नहीं आती क्योंकि आपका ध्यान जो है सौ परसेंट इस पे नहीं केंद्रित हो पाता है और आपका दिमाग कहीं ना कहीं और भी घूमता रहता है साथ साथ में। कुछ लोग हैं वीडियो तो देख रहे हैं, पढ़ तो रहे हैं, ऊपर से मैसेज भी आ रहा है, क्लिंग क्लिंग चैटिंग भी करे जा रहे हैं। तुम्हारा आधा से ज्यादा सब दिमाग तो उधर है, क्या पढ़ोगे? हाँ कुछ लोग हैं पढ़ तो इधर रहे हैं, मोबाइल में देख भले रहे हैं, घर में टीवी भी चल रही, एक आध बार उधरों देख लेते हैं क्या हो रहा है। हाँ कुछ लोग हैं जहाँ पूरी फैमिली बैठी है, बातचीत हो रही, पंचायत हो रही, वहीं बैठे हैं, क्या पढ़ोगे? और भी ढेर सारी चीजें आपके ऊपर अलग से लागू हो सकती हैं। तो अगर आप भी ऐसी जगह पे हो तो आप जाओ बाहर कहीं बैठ जाओ, अकेले कोने में छुप जाओ, लेकिन एक जगह एकांत जगह पे बैठो जहाँ पे कोई प्रकार का डिस्टर्बेंस ना हो, तभी समझ में आएगा। समझ गए कि नहीं? अब चलो इधर साइड में देखो, हाँ अब ये नंबर है सिक्स जीरो सिक्सटी और ये है वन फोर्टी फोर। इसका हमें भाग विधि से क्या करना है, एलसीएम करना है, ठीक है, एलसीएम करना है। समझो इधर साइड में कौन सा विधि, भाग विधि। चलो भाग विधि में कैसे करते हैं आपको पता है। इसके लिए हम लोग एक बड़ा सा ऐसे बनाते हैं और उसी में सबको लाके भर देते हैं, ठीक है। देखो कैसे, ये ये भाग विधि है। अभी तक तो आप गुणनखंड विधि देख रहे थे, मैंने गुणनखंड विधि में कई करवा दिए। आ, भाई गड़बड़ हो गया ये ये देखो सिक्स जीरो सिक्सटी और वन फोर्टी फोर, इनके जो फैक्टर हैं वो थोड़े से और आपको अच्छे से आने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इसी में फैक्टर भी निकलता है, बाद में जोड़ा वोड़ा नहीं बनता है, सब एक के बार में हो जाता है। मैं कमेंट देखूंगा ना तो ये पागल कर देंगे। चलो दो से काटोगे तीस आएगा, आप सबको पता होना चाहिए कि वो कितना आएगा। अगर दो से भाग करोगे साठ में तो तीस आएगा, दो से भाग करोगे एक सौ चौवालीस में तो बहत्तर आएगा।
और दो से भाग करोगे तीस में तो पंद्रह आएगा, दो से भाग करोगे बहत्तर में तो छत्तीस आएगा। कुछ लोग कहेंगे दो से काहे कर रहे हैं, कोई बताया था का इनको दो से करने के लिए? देखो ऐसे ही कर रहे हैं। चलो मतलब सबसे पहले देखो, आ, अगर हमें कंपटीशन के लिए एलसीएम निकालना है तो इसका दूसरा तरीका है। उसका तरीका ये है कि कितनी भी बड़ी नंबर क्यों ना हो, अगर उससे रिलेटेड कोई नंबर उसमें नहीं है बीच में तो हम उसको फैक्टर नहीं करते, डायरेक्ट गुणा कर देते हैं। लेकिन हम सिखा रहे हैं बेसिक, इसलिए हम इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए। प्रतिभा केसरवानी बोल रही सात सौ बीस आएगा। रविशंकर भी बोल रहे हैं भाई, लखविंदर सिंह जी कमेंट आपका आ रहा है, अनीसा सिंह, नितेश सिंह और कौन, किरण मौर्य, ठीक है। अभी ये दो से और भी कटेगा तो ये पंद्रह नहीं कटेगा, तो इसको ऐसे लिख देंगे। देखो दो का भाग पंद्रह में पूरा पूरा नहीं जाएगा तो इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इसको ऐसे लिख देंगे। उसके बाद ऊपर जो छत्तीस है, दो से भाग करोगे छत्तीस में अठारह आएगा, आप सबको पता है। ये हमारा अठारह थोड़ा अच्छा नहीं बना है, ये गंदा लग रहा है, आपकी बात मुझे लग रहा है काफी मोटा तगड़ा बन गया। हाँ चलो ठीक है, समझ में आ रहा ना भाई, बुझा रहा है ना? देखो जिनके नींद ऊंद लग रही होगी ना, लाल लाल मिर्चा रखे रहा करो साथ में, समझ रहे हो ना, वो तीखा वाला। जब ज्यादा नींद आए ना तो गुस्से में उसको खूब तेज से एक बार गटक जाया करो कट के, अरे मतलब पूरा नहीं थोड़ा सा, और फिर देखो तुम्हें कुछ ना कुछ अंदर से होगा, फिर नींद भाग जाएगी कुछ देर के लिए। और अगर तब भी नहीं जा रही ना, उस पर हल्का सा जहाँ काट के ना हाथ में लगा के ऐसे आंख रगड़ लेना बस, फिर पाँच मिनट के लिए वैसे ही शांत हो जाओगे, और फिर जाके पानी से मुंह धुल लाना। समझ गए ना, नींद नहीं आएगी, सबसे अच्छा तरीका है। चलो देखो इधर, अब दो से इसको काटोगे पंद्रह और दो नवा अठारह। हाँ आंख में मत भर लेना कि फोड़ डालो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम आंख ही खत्म कर दो, नहीं मैं हल्का सा बोल रहा हूँ। तीन पचे पंद्रह और तीन त्रिका नौ। अब देखो नीचे जो नंबर बच रहे ना, इनका तो अब कोई फैक्टर होगा नहीं, ये कटे पिटेंगे नहीं। फिर क्या करोगे इनको भैया, ये तीन एक हो जाएगा और ये पाँच, नीचे इसके मुझे लग रहा है अब नहीं दिख रहा है ना, इसके नीचे नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो ये जो पाँच है ये भी इसी में आ जाएगा, बस इतना मान लो। यहाँ पे लिखेंगे, देखो यहाँ दिख रहा है ना, आप यहाँ लिखोगे एलसीएम बराबर, देखो एक दो तीन चार बार दो है, चार बार दो है, ठीक, और तीन कितनी बार है, दो बार है, और एक पाँच जो है ये भी इसी में उतर जाएगा, याद रखना, क्योंकि अकेले बच रहा लास्ट में, सबका मल्टीपल करना है। कोई कर पाएगा सबका गुणा कि नहीं? चंदन कुमार आ रहा समझ में? पाँच होगा सर पंद्रह की जगह, तो भैया पाँच ही तो लिखा हूँ बबुआ, ये दो से इसको किया, देखो दो से तो पाँच नहीं आएगा ना, तीन से काटेंगे तब पाँच आएगा। ये मैंने पाँच लिखा है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे तो मैंने पाँच लिखा है ना भाई। ब्रजेश जी आ रहा समझ में? वो चीज़ तो मैंने लिखा ही है ना, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना। अब देखो इधर साइड में समझो आगे, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, और सबका गुणा करो फटाफट, ये अड़तालीस हो गया और ये तीन का पांच में कर लो पंद्रह। मैंने दो पार्ट में इसलिए किया क्योंकि एक पार्ट में काफी बड़ा हो जा रहा था, एक बार में ये काफी बड़ा हो जा रहा था, इसलिए मैंने इसको क्या किया, दो पार्ट में कर लिया। हाँ समझ में आया ना? अब देखो इधर साइड में पंद्रह अट्ठे, हम सबको पता है कि पंद्रह का पहाड़ा कुछ लोगों को नहीं आता है भाई। पंद्रह अट्ठे कितना होगा? पंद्रह पच्चे पचहत्तर, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है ना। गुणा कर लो, आठ पंचे चालीस, आठ एक आठ चार बारह, एक सौ बीस का जीरो हासिल आया कितना, बारह, और पंद्रह चौका साठ, और साठ में बारह जोड़ दो बहत्तर, तो बच्चवा हो बाबू हो सात सौ बीस आएगा। कितना आएगा? सात सौ बीस आएगा। लिख लीजिए, छाप लीजिए फटाफट, ये हो गया। मैं सामने से हट जाता हूँ, इधर साइड में छुप जाता हूँ, आप लोग लिख लो। चलो जल्दी करो भाई। हरिओम जी आ रहा समझ में? राजशेखर, रविशंकर, पूजा, ईमान, अंशिका सिंह, चंदन कुमार, ब्रजेश, सभी को आ रहा समझ में? कोई समस्या तो नहीं हो रही ना? हम दिख रहे हैं ना अच्छे से? चलो काफी जगह हो गई अब दौड़ने घूमने के लिए। आ, पहले जब फोन से क्लास होता था ना तो ये खोपड़ी पे कैमरा लगा रहता था, दिमाग खराब हो जाता था, मतलब तुम हिल भी ना सको ऐसी जगह। हाँ, चलो फिर आगे बढ़े। हम्म किसी को कोई समस्या नहीं ना? चलो लिख लो फटाफट। जेपी भाई, अंकित सिंह, आता होगा, आता होगा मतलब क्या बोल रहे हो भाई? लिख ले, लिख ले, लिख ले मतलब लिख लिए। देखो कभी मैं बोलने वाला कुछ और होता हूँ, निकल कुछ और जाता है और फिर बात बनानी पड़ जाती है। समझ गए ना? चलो मिटाते हैं। कुछ लोग गरिया रहे हैं मन मन, अंदर अंदर गरिया रहे हैं कि इतना टाइम वेस्ट कर रहा है, आगे नहीं बढ़ रहा है, गधा कहीं का। चलो देखो इधर अगला क्वेश्चन अब ऐसे नहीं होगा हलवा हलवा, अब कुछ बड़े बड़े होंगे, ठीक है। कुछ लोग सोच रहे हैं कि ऐसे हम यही पढ़ाएंगे रात भर, नहीं। चलो लिखो तो 1920 और 1180, इसका जो बता देगा ना उसको तुरंत सरप्राइज मिलेगा, कैश मिलेगा, नगद मिलेगा, लेकिन सबसे पहले जो बताएगा। चलो जल्दी से रेडी हो जाओ फटाफट, अब थोड़ा सा कठिन हो जाएगा आपके लिए। ये लो, ये लो, अभी तक बहुत मजा लिए हो अठारह बीस का कर करके। चलो जल्दी करो, इसका कौन बताएगा सबसे पहले? बॉटल दिख रहा है का? ये लो, ठीक है।
यार जगह नहीं उधर साइड भाई, इसको और किनारे करने का नीचे गिर जाएगा, इसलिए मैं उससे किनारे नहीं कर सकता और ज़्यादा। और आपको पता है कि पानी गायब हो जाएगा तो मैं चिल्लाऊंगा कैसे, और मुझे आदेश भी मिला था ऊपर से ये पानी पीने के लिए, मतलब जान रहे हो ऊपर से कॉल आई थी। चलो अब तुम कुछ लोग तो समझ रहे होंगे, कुछ लोग कुछ और ही समझ रहे होंगे, जैसे भी समझ लो। चलो कितना आएगा इसका आंसर? अंकित गौतम बच्चा तुम जाग रहे हो का? हाँ अब बस करो भाई, बस करो अंकित जी, हो गया ना, आप लिए। चलो नीतू कुमारी, इसका 720 कहाँ आएगा गधों? हम्म इसका तो 720 नहीं आएगा। ये जितना भी 720 बता रहे हैं ना सब एकदम खच्चर टाइप के हैं। देखो इधर साइड समझो, इसका जो एलसीएम आएगा, अगर तुम कह रहे हो 720 आएगा ना, पहली बात तो ये अपने दिमाग में बसा लो, दोनों नंबर का एलसीएम निकालना है ना, किन्हीं भी दो संख्या का एलसीएम उन दोनों संख्याओं में से, उन दोनों संख्याओं में से किसी न किसी एक संख्या से बड़ा अवश्य होता है, उससे छोटा नहीं हो सकता है, कभी भी हो ही नहीं सकता है, उससे छोटा कभी नहीं हो सकता। शिवांश श्रीवास्तव बच्चा तुम जाग रहे हो कि सो रहे हो? चलो देखो मैं बताता हूँ, चलो देखो इधर साइड में, इधर साइड में दिख रहा है ऊपर तक ना, चलो समझो ठीक है। इधर साइड में देखो, हम जान लिए तुम कितनी पानी में हो, केवल चिल्ला रहे थे बस। ब्रजेश ब्रजेश राजपूत मतलब गुरु का आशीर्वाद, भाई गुरु का आशीर्वाद जी, जब आपको गुरु का आशीर्वाद मिल ही गया तो कहाँ से गलत होने वाला है, आपने काफी अच्छी कोशिश किया, ठीक है। डीडी फ्री डिश ये लिख रहे हैं कुछ समझ रानी, बेटा तुम पहले तो लिखना सीख लो, हाँ रानी राजा बोलोगे तो गड़बड़ है, यहाँ पे पढ़ाई हो रही है। चलो 1920 1180 इनके फैक्टर करेंगे एक एक नंबर के हम सीरियल बाय सीरियल। अब देखो इधर साइड समझो, बुक नहीं जाओ तुम लोग, अब फिर मैं क्या कहूँ। चलो दो से काटोगे दो नौ अठारह, और भाई ये काफी भारी यार, दर्द भी करने लगता है कान पे, इसको मैं कल से नहीं लगाऊंगा। ये लो, चलो ठीक है, नीचे से भी आवाज आएगी, जरूरी नहीं कि इसको कान पे रखे रहूं। दो नौ अठारह और ये दो छंग बारह जीरो, दो पंचे दस और दो नौ अठारह। ऐसे ऐसे इनके फैक्टर करने हैं लगातार सीरियल बाय सीरियल। सभी बच्चे फटाफट कर लो जल्दी से, हाँ चलो फटाफट। अब दो से काटोगे दो चौक आठ, दो अठे सोलह। यार देख रहे हो अच्छा नहीं बन रहा ये, ये आठ मुझसे नहीं बनता सही से, पता नहीं इसकी कौन सी दुश्मनी है हमसे।
दो चौक आठ, दो अठे सोलह, मतलब चार सौ अस्सी आएगा क्या? ठीक है, इसको भी काटोगे और छोटा करोगे, दो दूना चार और ये हो जाएगा दो नौ अठारह, दो पंचे दस। देखो भैया यहाँ तक तो सब ठीक ठाक था, इसके आगे जो आगे जा रहा है ना ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। आप समझते चलो फटाफट। संध्या मिश्रा जी सही है आपका, बिल्कुल सही है भाई। रविशंकर आपका भी सही है। और ये प्रतिभा केसरवानी जी आपका गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है केसरवानी जी आपका। दो दूना चार, दो चौक आठ, जीरो ना, दो सौ चालीस आया। इसके आगे बढ़ेंगे एक सौ बीस आएगा और ये नहीं कटेगा, अब ये नहीं कटेगा तो इसको ऐसे लिख देंगे बिना किसी चेंजिंग के, ये एक सौ बीस और ये दो सौ पंचानवे ऐसे उतारते जाएंगे। दिख तो रहा है ना, ये दो से कटेगा साठ। देखो इसको हम आपको बेसिक सिखा रहे हैं इसलिए बार बार उतार रहे हैं, नहीं तो हमें यहीं से नहीं काटना था। कहाँ से? ये जब दो से कटा था चार सौ अस्सी आ गया था ना, ये दो से फिर नहीं कट रहा था तो हमें इसको यहीं पे छोड़ देना था, मतलब डायरेक्ट गुणा कर लेना था, उत्तर आ जाता। लेकिन हमें बेसिक सिखाना आपको, इसलिए इसको हम तब तक काटेंगे जब तक कि फाइनल उत्तर ना आ जाए। वही जो आप सुनते आए हो ना कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, तो इसको तोड़ो जब तक टूटे। ये टू नाइन फाइव नीचे दिख रहा है, इसके नीचे नहीं दिखेगा। अब अब इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, वहां से जब नीचे नहीं दिख रहा है। ये साठ आया है और दो सौ पंचानवे, इसको यहाँ ले आओ। चल भाई आगे बढ़ जा। दो से काटा तो तीस आया और ये टू नाइन फाइव ऐसे लिख देंगे, थोड़ा छोटा लिखूंगा अब मैं। दो से काटूंगा तो पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये तीन से कटेगा, काफ़ी लंबा जा रहा है यार ये, तीन पचे पंद्रह और टू नाइन फाइव, फिर ये पाँच से कटेगा, पाँच एक कम पाँच। अब यहाँ पे ध्यान देना बच्चा, बहुत ही प्यार से देखना, ये फाइव से काटोगे तो ये भी कट जाएगा, पचम पच्चीस और पाँच नौ पैंतालीस, लेकिन ये फिफ्टी नाइन ना ये बड़ा खतरनाक आ जाएगा, फिफ्टी नाइन बड़ा ही खतरनाक आ जाएगा। कितना? फिफ्टी नाइन किसी से नहीं कटेगा, पहले ये बताओ कि कटेगा, तभी बोलो। फिफ्टी नाइन मतलब उनसठ, किसी संख्या से पूरी तरह से डिवाइड होगा या नहीं बताओ, हाँ या नहीं, होगा कि नहीं होगा? हम्म भाई कुछ तो कोशिश करो ना यार, तुम लोग कर क्या रहे हो इतना देर से। प्रीतम यादव कटेगा कि नहीं? नहीं कटेगा खच्चरों गधों, तुम लोग को मैं अब नहीं पूछूंगा, बताते ही नहीं हो आधा घंटा तक। फिफ्टी नाइन वन और ये वन, किसी से नहीं कटेगा। कोई दूसरा भी गुरु का आशीर्वाद आ गया का? भाई देखो डबल डबल हो तो हम क्या करें, चलो ठीक है। अब भाई गुरु आशीर्वाद तो सबको देते हैं ना, एक ही लोग को थोड़ी देते हैं।
अब देखो इसका आंसर हम कहाँ लिखें, इसको हमें छोटा करना पड़ेगा। आप लोग जरा नजरें गड़ा के रखना। अब मैं थोड़ा इसको जूम से हटाऊंगा, क्या बोलते हैं उसे, जूम आउट करूंगा, और फिर आपका बोर्ड बड़ा हो जाएगा, जगह बड़ी हो जाएगी। ये लो, एक बार में दिख रहा है ना सब? चलो और थोड़ा छोटा कर दें क्या? ठीक है, अब समझो जगह काफी हो गई ना। अब क्या करेंगे, हमें क्या करना, नीचे जगह एक लाइन दिख रही ना, इधर साइड में लिख सकता हूँ प्यार से, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम, सभी का मल्टीपल कर लेंगे, जितने भी नंबर है सबका गुणा कर लेंगे एक में, ठीक है, सबका गुणा कर लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार दो है तो सात बार दो लिखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अभी दिख रहा है ना? देखो अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, आप टेंशन मत लो, ठीक है, आप टेंशन मत लो, अभी फिर से मैं जूम कर दूंगा, जो छोटा दिख रहा है बड़ा दिखने लगेगा। अब देखो लास्ट में क्या बच रहा है, तीन पांच और उनसठ, उधर दिख रहा है ना, ठीक है, ये तीन, ये पांच और ये उनसठ दिख रहा है ना। सबका हमें क्या करना, मल्टीपल करना है। अब यही गुणा जो लोग, यही गुणा जो लोग नहीं कर पाएंगे वही गड़बड़ करेंगे। अब मल्टीपल करना यहाँ पे बड़ी बात है, आप लोग करके बताओ कितना आएगा। देखो मैं तुमको बताता हूँ एक आसान तरीका, इसको कई पार्ट में गुणा कर लो, मतलब एक ही पार्ट में मत करो, कई पार्ट में कर लो। जैसे देखो इधर साइड में कैसे समझो, मैंने सात बार दो लिखा है तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, कहीं गलत हो रहा है क्या भाई? देखो तीन बार यहाँ पे, दो ये पांच बार हो गया, दो सात बार, तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ दूना एक सौ अट्ठाईस। तो दो का सबका गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस आएगा, तीन का पांच में करोगे पंद्रह आएगा, और पंद्रह और ये उनसठ। अब तो गुणा आप लोग कर सकते हो कि नहीं? हाँ कर सकते हो कि नहीं? कर सकते हो ना? चलो फटाफट कर लो सबका। तो ये एक सौ तेरह दो सौ अस्सी आ जाएगा। अब ये मत कहना ये कैसे आ गया, ये इसका अपना आंसर हो जाएगा। कितना बोलेंगे इसको? एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी, एक लाख तेरह हजार दो सौ अस्सी। लिख लो, छाप लो भाई। अगर अलग अलग आईडी से कमेंट करना हो ना तो उसमें सबसे बड़ा पुरस्कार रविशंकर को मिलता है, क्योंकि ये ना आज तक जब से पढ़ रहे हैं कम से कम हजारों नाम बनाए होंगे, और इनकी आईडी भी कई उठी ब्लॉक है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इनको गूगल की तरफ से आशीर्वाद मिला है कि रोज नई आईडी बनाते हैं। लिख लिए। अब मैं इसको जूम करूंगा, जो इतना दूर गया है ना ये पास आ जाएगा। अभी इसको मैं जूम करूंगा, आप लोग लिख लिए हो तो मैं करता हूं इसको फिर। हाँ।
चलो ठीक है, गुड, वेरी गुड भाई, वेरी गुड। कोशिश करते रहो बच्चे, टाइम मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा हो गया है। कर लिए सभी? देखो जिनको कोई बात करना है वो लोग नंबर दिया गया उस पर संपर्क करो, ठीक है भाई। देखो आपके नाम से कमेंट नहीं करवा रहे हैं बबुआ, ये लोग गधे टाइप के हैं तो मैं इनको क्या करूं। अब अगला क्वेश्चन लिखो, फिर मैं इसको जूम कर देता हूं। चलो अब ये जूम कर दूंगा, थोड़ा बड़ा दिखने लगेगा, टेंशन मत लो। एक और करो, अब ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े करना पड़ेगा, क्योंकि आप सीख रहे हो एलसीएम। अब इसका ये मतलब नहीं कि कक्षा पांच वाला ही पढ़ो हरदम। हाँ, लड़का लड़कियों वाले हो गए हो, शादी ब्याह हो गई, हरदम यही पढ़ोगे छोटा छोटा। हाँ, जिन लोग की नहीं हो रही है बाय डिफॉल्ट कोई प्रॉब्लम है तो वो अलग बात है। चलो 128 और 120, इसका कितना होगा? छोटा सा है, बता दो। चलो बता दो, मैं जूम कर दे रहा हूँ, टेंशन मत लो, बड़ा दिखेगा। चलो कितना आएगा बता दो जल्दी से, और ये लो मैं बड़ा कर दिया। चलो कितना आएगा, ट्राई करके बताओ कितना आएगा, जल्दी बताओ फटाफट। मिटा दें। 128 और 120 का कोई बताएगा सबसे पहले? एनीवन? चलो जल्दी करो भाई, सबसे पहले फटाफट जवाब दो, इसको मैं मिटा देता हूँ। मैंने पूछा आंसर 128 एंड 120 का एलसीएम क्या होगा। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप पूरा कंप्लीट मैथ जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं तो आप PVR Study का ऐप डाउनलोड करके और प्रीमियम क्लास को जरूर ज्वाइन करें। प्रीमियम क्लास को ज्वाइन करें जिससे कि आप जल्दी से जल्दी पढ़ पाएँ और बहुत जल्दी ही मैथमेटिक्स सीख जाएं। बाकी यूट्यूब पे पढ़ना है तो रात के नौ बजे और सुबह के पाँच बजे जरूर आओ, देखो पढ़ो, ठीक है। सुबह आओ, देखो और पढ़ो। ब्रजेश जी ठीक है, बहुत अच्छे भाई, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी साथी PVR Study का ऐप जरूर इंस्टॉल करें और एक बार जा करके प्रीमियम कोर्स को ज्वाइन करें। गारंटी हमारी होती है मैथमेटिक्स सिखाने की। मैथ में एकदम कुछ नहीं जानते हो, एकदम इतना भी नहीं जानते हो, रच्ची भर तब भी आएगा, पूरा आएगा, अच्छे से आएगा, समझ में आएगा। चलो अब इधर साइड में देखो, इसके क्या करेंगे भैया, फैक्टर करेंगे। फैक्टर करना तुम लोग जानते हो, बचपन से ही मैं चिल्लाता आया हूँ और तुम पढ़े भी हो। 128 और 120, दो से काटो, दो छंग बारह, दो चौक आठ।
ठीक है, इसमें किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी, हैरानी नहीं ना? आवाज बस आ रही है बच्चा, मैं खुद देख रहा हूँ, तुम काहे परेशान हो। दो तिहाई छः, दो दूना चार, दो से काटो। ये फैक्टर करना आप सभी जानते हो, मैंने कई बार बताया ना। शशि सिंह, पूजा मिश्रा जी आ रहा समझ में? ये देखो दो से, फिर दो से, और फिर दो से, हाँ काटते जाओ, फटाफट काटते जाओ, इसको एकदम छोटा कर डालो, काट काट के एकदम छोटा कर डालो, मार डालो इसको काट काट के। देखो ये और ये पंद्रह, मतलब समझ गए ना, एकदम छोटा हो जाए ये, एकदम नन्ना नन्ना भर का। नीचे एकदम सबसे नीचे पंद्रह आया है, सबसे नीचे क्या आया, पंद्रह आया, नहीं दिख रहा जो ये पंद्रह है, फिफ्टीन है। आ, लेकिन मैं इसको यहाँ से मिटा देता हूँ, किसी को कंफ्यूजन ना हो। ये लो, इसके बाद मैं इसको अलग करूंगा, ये वाला दो भी यहाँ नहीं लिखेंगे भाई, फिर कोई मतलब नहीं। चलो ये फोर कामा फिफ्टीन यहाँ ले लो, साइड में दिख तो रहा है। दो दूना चार, पंद्रह, दो से काट दो, दो एक कम दो, ये पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँच। इसका आंसर आएगा उन्नीस सौ बीस। जो बच्चे बता रहे हैं उन्नीस सौ बीस उनका ठीक है, उन्नीस सौ बीस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, उन्नीस सौ बीस आएगा, ठीक है। काजल गौतम जी ठीक है, ठीक है भाई, बिल्कुल वेरी गुड काजल गौतम जी, सही आपका। आ, देखो दो दो चार एक पाँच छः सात, सात बार दो आया है, कितनी बार है, सात बार दो आया है। आ, देखो मैंने पांच बार लिख लिया, ये छः बार और ये सात बार। उसके बाद तीन है एक बार और एक बार पांच है, चलो लिख लो। ये फाइनल में गुणा कर लो, उन्नीस सौ बीस इसका आंसर आएगा। अब इसमें और ज्यादा तो बताना है नहीं, हाँ और ज्यादा नहीं बताना है। अब समझिए, इसका जो चिन्ह होता है, हिंदी में बोले या इंग्लिश में, वो ऐसे ही होता है, मतलब ऐसे तिरछा कटिया की तरह, याद रखना, ठीक है। ये क्या है, इसका चिन्ह है। अच्छा, कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं, वर्गमूल और घनमूल के जो चिन्ह होता है उसमें काफी कंफ्यूजन होती है। तो यहाँ से समझ लो बच्चा, दोनों का चिन्ह वैसे ही बनता है और यहाँ पे तीन लिखा होता है। अगर घनमूल होता है तो ये जरूरी है यहाँ पे तीन लिखा होना, आप समझ गए ना। अगर घनमूल है तो यहाँ पे तीन लिखा होना जरूरी है, और अगर वर्गमूल है तो जरूरी नहीं है। ओके, अंडरस्टैंड, ऐसे तो बोलता ना इंग्लिश में। चलो, तो ये तो हो गया चिन्ह। अब हम आगे बात करते हैं, आगे क्या क्या है। आ, ध्यान से देखना भाई, सब कुछ डिस्टर्ब है, कई दिन से लाइव नहीं हुआ था। हाँ ये लाइव है, क्या दिख रहा है आपको? लाइव नहीं है क्या? हाँ ए के जी लाइव नहीं दिख रहा है, मतलब यार क्यों दिल तोड़ने वाली बात करते हो तुम लोग। चलो देखो समझो, आगे समझो मतलब की बात।
हम बात करेंगे वर्गमूल की। आपने इसके पहले पढ़ा है क्या? वर्ग और गुणनखंड। फैक्टर आप सभी ने पढ़ा है। तो इधर साइड में समझो, पहले फैक्टर करना सब कोई जानता है ना। देखो छोटी छोटी नंबर से हम लोग शुरू करेंगे। देखो यहाँ पे पहला जैसे एक हमने क्वेश्चन दिया आपको, एकदम छोटा सा बच्चों वाला छुटकौआ वाला सवाल है ये फोर। इसको तो हर कोई कर लेगा, कहोगे यार काहे को मजाक कर रहे हो इतना छोटा छोटा देके। बिल्कुल ये क्लास मजाक ही वाली क्लास है, जिससे कि आपको समझ में आ जाए खेल खेल में। हमेशा बच्चे बने रहना जिंदगी में, क्योंकि बच्चे हमेशा कुछ ना कुछ सीखते हैं और उन्हें कोई घमंड नहीं होता, मुझे ये आता हुआ आता है, वो सबसे पूछते रहते हैं। लेकिन हम लोग जब बड़े हो जाते हैं ना तो बड़ी शर्म लगने लगती कुछ भी पूछने में अगले से। हाँ, और यही वजह है मुसीबत की। चलो सबसे पहले इस नंबर के हम फैक्टर करते हैं, लेकिन इसके ऊपर जो ये टोपा लगा है वो ऐसे ही लगा रहेगा, मतलब चिन्ह आपको नहीं हटाना है। तो इसके फैक्टर ऐसे होते हैं दो गुणे दो। इसको करने के बाद क्या करते हैं, दूसरे स्टेप में इनका जोड़ा बनाते हैं, मीन्स इनका पेयर बनाते हैं। यहाँ जोड़ा नहीं कहोगे, वो जोड़ा दूसरा है, यहाँ पेयर बनता है, इसको बोलोगे इंग्लिश में तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, और वो भी एक ही जैसे समान नंबर के। तो ये बन गया इनका एक जोड़ा, और इसमें से जितने का जोड़ा बना है, एक जोड़े से सिर्फ एक ही डिजिट बाहर निकलता है, एक ही अंक बाहर आता है, तो ये दो इसमें से बाहर आ जाएगा। बस ये हो गया आंसर। एकदम छोटा सा क्वेश्चन था ये। सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो है वो चार है, और मैंने उसका वर्गमूल आपको दिखा दिया। याद रखना, इसको अपने दिमाग में घुसा लो कि सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या अगर कहीं पूछा जाए तो चार है। सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या, समझ गए ना। और सबसे छोटी भाज्य संख्या भी चार ही है। दो चीज याद रखना, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या बच्चा और सबसे छोटी भाज्य संख्या, ये दोनों का आंसर फोर है। क्योंकि जो संख्या दो है इसके पीछे छुटकी इसकी जो है वो ना तो भाज्य है, ये ना तो भाज्य है ना पूर्ण वर्ग है, ये कुछ नहीं है। ये एक प्रकार से क्या है, बड़ी नालायक टाइप की है, बस ऐसे आगे क्या बात करें, चलो जाने दो, छोड़ दो इसको यहीं पे। हाँ, संतोष यादव, महेंद्र सैनी, मृतंजय, कुछ बुझा उझा रहा है कि नहीं बच्चा? हम्म, देखो इधर आगे, ये तो एकदम छोटा सा हो गया, आप इसे कर लोगे, अब हर कोई कर लेगा। स्क्वायर रूट में टू का पेयर, क्यूब रूट में तीन का पेयर बनता है जी। किरण मौर्य जी बिल्कुल सही कहा आपने, आ, ठीक है। आप समझिए इधर साइड में भाई रवि शंकरवा कहाँ गया, आज नहीं आया का? कमेंट वमेंट देख रहा है कोई कि नहीं? हाँ, अभी वो आ, जो आपके साथी हैं जो कमेंट देखते हैं वो होली मना के नहीं है अभी अपनी वाइफ के साथ, वाइफ रहने पे ही मुसीबत है, इसलिए देखो हम नहीं गए, है ना, अभी आए ही नहीं वो तो तीन दिन हो गया। चलो देखो अगला।
अब थोड़ा अगर हम और ऊपर बढ़ते हैं तो ये क्या है, सिक्सटीन। इसको आप लोग कर लोगे ना? हाँ, हर कोई कर लेगा इसको। अब देखो समझो, हाँ, चूंकि हम बिल्कुल जीरो से सीखते हैं, हमारी क्लास का ये मतलब है कि हमें कुछ नहीं आता है, आपको भी कुछ नहीं आता, हम लोग कुछ नया सीखते हैं और सिखाते हैं। अगर आपको भी मैथ नहीं आती है, बिल्कुल नहीं आती, आप ये समझ के मत बैठो कि यहाँ पे सब बड़े बड़े गणितज्ञ बैठे हैं, यहाँ पे कोई आर्यभट्ट नहीं है, सब हम लोग के जैसे ही हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, एकदम जीरो से सीखेंगे, एकदम शुरू से, जहां से तुम सोचते हो कि कहाँ से सीखे वहीं से सिखाते हैं। लेकिन क्लास को पूरा देखो, बीच में नहीं जाना कोई भी, ठीक है। चलो देखो आगे, इसके क्या करेंगे, अब पेयर बनाएंगे। पेयर बनाना आप सभी जानते हो। अरे ये पिछली की क्लास में बताए थे ना बच्चा, जब तुम लोग नहीं आए थे, होली मना रहे थे तब, हाँ उसके पहले बताए थे होली के। कुछ लोग ये मत बोलना कि क्या ऐसा बोल रहे हो, मैंने तेईस मार्च को क्लास बंद कर दिया था लाइव। देखो यहाँ पे समझो, सिक्सटीन का क्या करोगे, इसका बनाओगे पेयर, ऐसे ही वो क्या बोलते हैं इसे, फैक्टर, ये आप सभी जानते हो ना, ऐसे ना, कितनी बार कट रहा है ये दो से। यहाँ पे देखो समझो आप, बिल्कुल बेसिक से समझो, स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले पेयर बनाते हैं। अब पेयर कितने कितने का बन रहा है देखो यहाँ पे भाई, थोड़ा सा एक स्टेप और पीछे चलो। पेयर से पहले गुणनखंड करते हैं, फैक्टर। तो फैक्टर में हमें ये मिल रहा है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, ठीक है। दो दो के क्या करोगे, पेयर बनाओगे। दो दो का क्या करोगे, पेयर बनाओगे ये। अब एक एक पेयर से एक गिनती बाहर निकलेगा और फाइनल में इसका आंसर क्या आएगा, फोर। बात समझ में आया ना, लिख लीजिए इसको भी, नोट कर लीजिए आप लोग, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ज्योति सेन बोल रही कि इनके आ, जी हम ना पापा जी का सपना है हमको पुलिस की वर्दी में देखना, बट हमको मैथ नहीं आती है, प्लीज हमारी हेल्प करिए। ज्योति जी देखिए, सपने सच होते हैं लेकिन उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। और वैसे अगर एक बात बोलें आपको बुरा ना लगे तो सपने अपने पूरे करने चाहिए। पापा मम्मी जो आप अपने सपने बनाएंगे उसी को स्वीकार करेंगे। लेकिन अगर आपसे लगता है कि ये आपका फेवरेट मतलब नहीं है तो फिर उसको मत करिए मम्मी पापा के कहने पर, क्योंकि हम भी नहीं करते उसको। हाँ, लेकिन किसी ना किसी क्षेत्र में आपको कुछ बड़ा करके दिखाना मम्मी पापा को, ये नहीं कि नालायक टाइप के बन जाओ कि हाँ कुछ ना करो, जो मम्मी पापा बोले उसको भी ना करो। हाँ, लेकिन अगर आपको लगता है कि ठीक है, आपको भी अच्छा लग रहा है, तो आप बिल्कुल जुड़ जाइए। मैथ सिखाने की हमारी गारंटी होगी। अगर आप अच्छे से जल्दी से सीखना चाहती हैं तो प्रीमियम कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, PVR Study के ऐप्स में उपलब्ध है। बाकी तो रोज नौ बजे से हम पढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। चलिए ज़्यादा बात नहीं करिए, सभी बच्चे पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। हो गया, नोट कर लिए, छाप लिए ना बच्चा लोग?
अपने में तो तेजी हो। चलो, तो ये तो बिल्कुल छोटे छोटे नंबर थे जिनको हर कोई कर लिया, लल्लू लाल भी कर लिए इसको ना। अब लेकिन जो देंगे ना उसमें थोड़ा सा तुमको सोचना पड़ेगा। एक दे देते हैं उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ एक छोटा सा है, लिखो। अब मतलब बहुत बड़ा नहीं है क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप ही करेंगे। ये इसका कोई बता दे एनीवन वर्गमूल फोर नाइन डबल जीरो, कोई भी बता सकता है एनीवन। विशाल कुमार साहनी, नौ बजे से होता बाबुआ, नौ बजे से क्लास होती डेली, एवरी डे नौ बजे से। चलो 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 फटाफट रेडी। कुछ तो ऐसे बैठे हैं गधा टाइप के, एक को नहीं बोल रहे हैं, वो सनक ही नहीं रहे हैं, जैसे लग रहा है पता नहीं है कि नहीं है। अरे कमेंट कर दो, कमेंट एक बार कर दो, कम से कम अपनी शक्ल तो दिखा दो। हाँ मतलब शक्ल नहीं देख रहे हैं, डरना मत कि जाके छुप जाओ, नहीं दिख नहीं रहे हो कोई भी, मैं ही दिख रहा हूँ सबको बस। संगम सिंह यादव, मैथ में गोल्ड मेडल मिलना चाहिए। अच्छा भैया ऐसा कौन सा मैंने आसमान में तीर मार लिया। चलो ठीक है, अब देखो इधर साइड में देखो सारे मेडल मिल जाते हैं, सब कुछ मिल जाता है अगर बस प्यार और विश्वास मिलता है आप लोगों का तो। बस उसी को बना के रखो और इसी क्लास को लाइक कर दो, बस मुझे मेडल मिल गया, बाकी तो और सब बाद में मिलेगा, जहाँ से मिल रहा है वो मिल ही रहा है। चलो अब देखो यहाँ पे सात आएगा, कोई बता रहा है बच्चा गलत है, बिल्कुल गलत है बबुआ तुम्हारा तो। हाँ इनके क्या करोगे आप, फैक्टर करोगे। फैक्टर करना आप सबको पता है, पहले ये दो से ही कटेगा, अभी तो सत्तर आएगा, कोई बता रहा है, ठीक है आप ट्राई कर लो। चलो हम भी ट्राई करते हैं। हाँ इधर साइड में देख लो आप लोग, देखो यहाँ पे समझो ये क्या है, फोर्टी नाइन डबल जीरो। इसका पहले छोटे छोटे टुकड़ों में पार्ट पार्ट में करोगे, फैक्टर करोगे, फैक्टर सभी कर लोगे मुझे पता है, हाँ सभी कर लोगे। देखो ये दो दूना चार, दो चौक आठ, और ये दो पंचे दस, साढ़े चौबीस हजार होता है ना। ये गलत हो रहा है का, ये चार हजार नौ सौ है तो ये चौबीस हजार पाँच सौ कहाँ से हो गया गधों, गड़बड़ है। ये दो दूना चार, दो चौक आठ, दो पंचे दस, ठीक है। हाँ चौबीस सौ पचास होगा, क्योंकि चौबीस सौ दूना अड़तालीस सौ होता है। उधर साइड में जो कट रहा है उसको मैं थोड़ा इधर कर देता हूँ, आप लोग बिल्कुल बता दिया करो एक बार, बस टेंशन मत लिया करो, ठीक है। आ, थोड़ा सा भैया रुक जाना, हल्का सा, अरे थोड़ा सा जा यार, यही तो इसकी दिक्कत है, ये थोड़ा सा खिसकता नहीं है, ये ट्राइपॉड गड़बड़ है।
झटके में घूम जाता है। चलो अब देखो इधर साइड में समझो, केवल पढ़ाई पे ध्यान दो। फिर दो से इसको छोटा करोगे तो दो एक कम दो, और ये दो दूना चार और दो दूना चार, दो पंचे दस। देखो एक्चुअली होता कैसे है, जिनको नहीं आता उन्हें काफी कंफ्यूजन होगा कि यहाँ पे दो लिखा तो यहाँ पे चौबीस पचास कैसे आया। देखो बचवा इसे भाग करते हैं इसको, ऐसे ये ऐसे करते हैं तो ये दो दूना चार। अब कहो कि मुझे भागियो नहीं आती है, तो तुमको कुछ नहीं आता है ना, तो पहली क्लास से देखो, मैंने पहली क्लास में ये भी बताया है, भाग भी मैंने बताया कैसे होता, सब बताया है। तो ये दो दूना कितना हो गया चार, ये घट गया जीरो, ऊपर से नौ उतार लिया और दो चौका ये आठ, और घटाने पर एक आ गया, ऊपर से एक शून्य उतारते हैं, दो पंचे दस, और फिर ये खत्म हो गया, एक जीरो बचा, एक हो गया, बस ऐसे होता भाग। तो इस तरह से जिससे भाग दिए हैं उसको यहाँ सामने लिखते हैं, और जो इसके खोपड़ी पे आता है ना चुरकी पे, उसको पकड़ के इसके नीचे लाके पटक देते हैं, बस इतने करते हैं। समझ में आया ना? उसी तरह से फिर से चौबीस पचास में भाग करोगे दो से तो ये आएगा बारह सौ पच्चीस, क्योंकि बारह दूना चौबीस होता है इसलिए चौबीस सौ हो गया, और पच्चीस का आधा पचास का आधा पच्चीस, ठीक ना? समझ में आया ना? चलो इधर साइड समझो। अब ये बताओ बच्चा, ये किससे कटेगा जो बचा है? क्या ये दो से कटेगा? अरे यस या नो बोलो, फेंक के मारेंगे नहीं बोलोगे तो। कटेगा कि नहीं? दीपक कुमार, सुष्पेंद्र, भाई ऐसा सा नाम रखा लेते हैं ना कि कोई बोल ना पाए। ये तीन से नहीं कटेगा, आ, पांच से कटेगा। अब मुझे पता है पांच से कटेगा, फिर सात से कटेगा। क्यों गधों, सही बोल रहा हूं ना? अरे भाई अच्छे हो आप लोग, मैं खुद को बोल रहा हूँ। चलो पांच दूना दस, और ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा कितना बाईस, और पांच चौक बीस, और फिर पचम पच्चीस। फिर से ये पांच से कटेगा, पांच चौक बीस, पांच नौ पैंतालीस। देखो ये मिल गए साथी हमारे, साथी हमारे मिल गए, हम समझ गए कि क्या क्या होगा, सब काम खत्म हो गया। देखो इसका फैक्टर करना थोड़ा सा बुद्धि घुमाना था, जैसे मैंने सोलह का दिया था, नौ का दिया था, चार का दिया था, तब तुम तुम एकदम जैसे हलवा कर लिए। हाँ हलवा जान रहे हो ना, जो खाते हो वही, मतलब मेहनत ना लगे। देखो इधर, मतलब खाने में बनाने में तो लगती है। देखो दो गुणा दो, पांच दो बार है, सात भी दो बार है, ये ये हो गया इसका क्या फैक्टर। उसके बाद इनकी जोड़ी बनाते हैं सबकी, रब ने बना दी जोड़ी वाली कहानी सुने हो ना, वैसे बनाते हैं। कैसे भाई, दो दो की तो बनती ना जोड़ी, तीन की बनती तो गड़बड़ हो जाती, दो दो की। ये एक एक जोड़ा से एक एक गिनती नीचे लिखोगे, इसमें से एक दो, इसमें से एक पांच, इसमें से एक सात, और सबका गुणा करते हैं। दो का गुणा पांच में किया तो दस हो गया, दस का सात में किया तो कितना हो गया, सत्तर हो गया। इस तरह से बच्चा इसका आंसर कितना आ गया, सत्तर आ गया। ठीक है, बात समझ में आया ना दीपक कुमार जी? आता है ना बच्चा? देखो हजम कर लो, नुकसान नहीं करेगा। जिनको आता है ना उनको अपच नहीं करेगा। चलो चलो जल्दी करो फटाफट। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, सभी बताओ सही है ना, समझ में आया ना? चलिए बैराराम चौधरी, भाई बैराराम ये नाम तुम कहीं मंगाए थे या फिर वैसे मिल गया था? हाँ, आज बड़े अजीब अजीब से नाम वाले आ रहे हैं, क्या बात है, आज कुछ अलग दिन है का, या फिर ये बेवकूफ बनाने के लिए ऐसा सा नाम बना के आए हैं? हाँ चलो देखो इधर हम बोलेंगे ही नहीं, इतना कठिन नाम रख के आओगे तो। हाँ देखो विशाल जी का नाम कितना अच्छा है, सुंदर सा है, छोटा सा। भारती लहरी भी ठीक है, अजय का भी नाम ठीक है। एक लोग सिपाक कुमार आए हैं, इनका भी मुझे बड़ा गड़बड़ लग रहा है, टेढ़ा मेढ़ा। चलो देखो फिलहाल जिसका नाम जो भी है बहुत अच्छा है, सुंदर सा है, आगे चलो बढ़ो। हाँ तो बच्चा हम आपको कुछ और भी बताएंगे, लेकिन पहले वर्गमूल बता दें तब, ठीक है? पहले वर्गमूल सीख जाओ तब हम आपको बताएंगे पूर्ण वर्ग संख्या, ठीक है? पूर्ण वर्ग संख्या देखो इधर साइड में। अच्छा नाम बनवाए थे ऑर्डर देके, हाँ हाँ लग तो रहा है वैसे ही वीआईपी नाम है ना इसलिए, आजकल तो सब कुछ वीआईपी होता है। चार ठी होएगा पांच। अच्छा इसका जो उत्तर बताएगा ना उसको तुरंत इनाम मिलेगा, और तुरंत मिलेगा, बिल्कुल देर नहीं, बिना किसी भ्रष्टाचार के तुरंत मिलेगा, डायरेक्ट मिलेगा, मतलब पूरी पारदर्शिता रहेगी। चलो कोई बताएगा? अरे तुम ही लोगों से पूछ रहा हूं जो मोबाइल लेके बैठे हो। चलो बताओ, अस्सी लोग बैठे हैं, नब्बे लोग। खुशबू मौर्य, रबीना बिजन, लग रहा तुम भी नाम बनवा के आई हो। मृत्युंजय भारद्वाज जी, देखो इनका नाम सिंपल सा है, बिल्कुल साधु है जैसे नाम से तो भाई, अब वैसे पता नहीं कितने खतरनाक है। एस के राजपूत, हाँ हमारा नाम भी अच्छा है, टाइम बचेगा, ठीक है। सबसे पहला जवाब आया है किरण मौर्य का, उसके बाद है भैया रविशंकर। रविशंकर बहुत ही जिम्मेदार नागरिक हैं, ये पूरी तरह से बड़े फैन है PVR Study के, इनको सबसे बड़ा स्टूडेंट वाला सरप्राइज मिलेगा, क्योंकि अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ के, अपनी ज़िंदगी का सारा काम छोड़ के PVR Study की ये सारी क्लास देखते हैं, कुछ भी पढ़ाया जाए। क्यों मैं सही बोल रहा हूँ ना? कुछ भी पढ़ाया जाए ये सारी क्लास देखते हैं। ज्योति विश्वकर्मा, ठीक है, आपने भी कोशिश किया, रोहित विश्वकर्मा जी आपने भी किया है, इसका मतलब सब लोग कर लिए ना, आप ना बताएंगे, जाने दो ना बताए ना, कर लोगे। चलो एक और बता दो फिर, उनसठ उनतीस, चलो बचवा एक और बता दो फिर, इसी में लगे हाथ हम काहे मेहनत करें। एक और बता दो, मैं मार्कर में स्याही डाल लूं क्योंकि मैं वैसे घिस पिट के जुगाड़ लगा के चला रहा हूं। चलो भर लेता हूं।
सोहेल खान, रामचंद्र जी, ठीक है भैया, प्रभु जी बहुत अच्छा। और कोई एनीवन? अरे ये स्याही डाल रहा हूँ, देखो तुम लोग भी, नहीं तो कहोगे कैमरा के पीछे क्या कर रहे हैं। दिख रहा है ना, ये मार्कर है, ये उसकी गुंडी है और वो स्याही। वो एक वीडियो देखे थे ना, वायरल हुआ था, ये मैं हूँ, ये मेरी कार है, ये मेरी, ऐसे ऐसे लोग पड़े हैं कि जितनी भी गंदी चीज़ होती वायरल कर देते हैं, अच्छी चीज़ कोई नहीं करेगा। चलो आगे, ठीक है। संगम सिंह, लक्ष्मी रावत, पवन सिंह, पवन सिंह आ गए भाई, खेसारी लाल नहीं आए का यार? हम्म, अच्छा बिजी होंगे वो। चलो देखो इधर, ये आप लोग कर लोगे, इसका कितना आएगा? सतहत्तर आएगा। जयपाल बता रहे हैं सेवेंटी सेवन, अजीत भी बता रहे हैं, और बैरा राम परदुम, ठीक है। चलो एक और बता दो फिर, इसी में लगे हाथ। वन सेवन सिक्स फोर, चलो बचवा ये भी बता दो फिर। वन सेवन सिक्स फोर, इसका कितना आएगा? हाँ कितना आएगा? अरे तुम ही लोगों से पूछ रहा हूँ, दादा लोगों से, और जो दादी लोग हैं वो भी बताएं। चलो सभी बताओ। रणविजय सिंह, अजीत, शिव गोविंद मौर्य, बहुत सुंदर सा नाम है तुम्हारा तो, एकदम प्यारा है। चलो शिव और गोविंद, भाई देखो दो दो नाम है इसमें, बड़े ही सम्मानित। चलो आगे बढ़े, हो गया ना। देखो अब मैं बताता हूँ। अच्छा ठीक है, आ, हम अपने हिसाब से पढ़ाएंगे क्योंकि तुम लोग ना जो कहोगे वो अच्छा है नहीं। चलो देखो इधर, ये आप सभी कर लिए, लगभग बच्चों के उत्तर भी आ गए हैं, लेकिन अब मैं बताऊंगा क्योंकि मुझे पता है उन बच्चों का क्या दर्द है जो बच्चे नहीं रह गए बल्कि बच्चे वाले हो गए हैं और उन्हें आता ही आता है नहीं, मतलब आ, आ नहीं रहा है उनको, लेकिन वो ऐसे अफसोस में पड़े हैं कि पूछ भी नहीं सकते हैं। सोच रहे हैं देखो मुझसे छोटे छोटे बता रहे हैं, आ रहा है आ रहा है, अब मैं इतना बड़ा हो गया बुढ़ा टाइप का, मैं पूछूं तो ये भी बुरी बात है, लेकिन पूछना कोई शर्म की बात नहीं है। हाँ शर्म जहाँ करनी चाहिए वहां करनी चाहिए, हर जगह नहीं। देखो चलो यहाँ दिख रहा है, यहाँ तक दिख रहा है, इधर साइड कर लो, का है उतना दूर। देखिए सबसे पहले मैं इसको बता रहा हूँ वर्गमूल कैसे करते हैं। जिनको आता है वो ध्यान से देखेंगे, प्यार से देखेंगे, जाएंगे नहीं। अभी मैं बात करूंगा। अच्छा जिनको आ रहा है वो लोग थोड़ा एक क्वेश्चन और करें, जिनको नहीं आ रहा इसको देखें। दो तरह के लोग हैं, मैं दोनों लोग को अर्झाए रहूंगा। चलो ये बताओ बच्चा कि ग्यारह जीरो तिरालीस, हाँ इसको यहीं लिख लो कहीं, ग्यारह जीरो तिरालीस, इसमें कौन सी संख्या को घटा दिया जाए कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए? जो बहुत बड़े महात्मा है वो बताएं।
इसमें से कौन सी संख्या को घटा दिया जाए कि पूर्ण वर्ग बन जाए? मनीषा कुमार, देखो ये भी लग रहा है बहुत दूर से नाम बनवाए हैं, इनका नाम मनीषा है लेकिन कुमार भी है। अब पता नहीं मनीषा गलत है या कुमार में कुमार ही लगेगा, भगवान जाने। चलो आ, मैं कपड़ा भिगो लेता हूँ भाई, मिटाने वाला, थोड़ा सा रुक जाओ। ये देखो इसको भिगोना है और मैं भिगो के आता हूँ थोड़ा सा दो सेकंड में, क्योंकि गरीबी बहुत बड़ी है इसलिए कपड़े से मिटाते हैं, समझ रहे हो ना। हाँ बट एक्चुअली ये है ना कि वो ख़राब हो जाता है, क्या डस्टर रोज रोज ख़राब हो जाता है, कौन लाए फालतू हो गया ना। मैं देख रहा हूँ, ये मत सोचो कि गया, नहीं नहीं गया नहीं। चलो चलो चलो, अरे मैं माइक अपने खोपड़ी में ही लगाया हूँ, भले दूर चलाया हूँ। तो पानी की याद आ गई तो पी भी लेता हूँ, क्योंकि आर्डर भी मिला था पानी पीने का। भाई आदेश से ही सब कुछ हो रहा है आजकल। चलो इधर साइड जाऊँ, नहीं इधर। कोई बताएगा? राजेंद्र सिंह, के एम, काव्या, जल्दी बताओ। आ रहा ना सभी को? हाँ तो कुछ नहीं, आसान है, रुक जा भाई। चलो इसका ढक्कन कहाँ गया? हो गया ना, सभी बता लिए। तिरपन आ रहा है, ये गलत है, बिल्कुल गलत है, पूरा गलत है। महेंद्र सैनी, देखो बच्चा मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, सीरियसली बोल रहा हूं। चलो ठीक है, इधर साइड में देखो, समझो ये अठारह दो सौ पच्चीस है ना, इसका पहले वर्गमूल कर लो। और इसमें जो लोग बता रहे हैं ना, मैंने कहा था इसमें से क्या घटाएं, इसका मैं वर्गमूल नहीं बोला था गधों, ये सब वर्गमूल बता दे रहे हैं। मैंने ये कहा था इसमें से मैं क्या घटा दूं कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए। अब कुछ लोगों को पता ही नहीं कि पूर्ण वर्ग क्या है, व्हाट इज परफेक्ट रूट, नहीं पता ना, तो देखते रहो फिर, ये मत कहो कि मुझे सब आ रहा है, देखते रहो, अभी बताएंगे क्या है। चलो थोड़ा इंतजार कर लो, अभी बताएंगे। देखो यहाँ पे समझो, ये अठारह दो दो पाँच, सबसे पहले इसके वर्गमूल कर लो। अरे दादा वर्गमूल ही तो करने के लिए आए हैं, मतलब इसके गुणनखंड कर लो, फैक्टर कर लो इंग्लिश में। तो आप मुझे ये बताओ, यहां से इसको देखो प्यार से, देखो मगर प्यार से, हाँ चलो दीपक की तरह सुने हो ना, ये सब लाइनें अच्छी लगती सुनने में। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ऐसा इसलिए कि इसको देखो फिर से। ये बताओ ये सम संख्या है।
क्या ये विषम संख्या है, क्या यह भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है? पहले इसको पहचानते हैं, समझते हैं कैसे। देखो इधर साइड में इसका थोबड़ा देखो अगर, तो इसमें लास्ट में फाइव है, ये मैं आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया हूं। और वो संख्या जिसका लास्ट का डिजिट वन फाइव सेवन नाइन है वो विषम होती है, और जिसका लास्ट का डिजिट जीरो टू फोर अरे वही सब सिक्स एट होता है वो सम होती है। तो पहली बात तो ये विषम है, क्या है ये? विषम है। अब ये भाज्य है कि नहीं है ये तो मुझे नहीं पता है, लेकिन एक अच्छी बात हमें ये पता चल जा रही है यहाँ से कि जितनी भी विषम संख्याएं होती हैं वो कभी भी दो से पूरी तरह से विभाज्य नहीं होती है। ये सभी जानते हो ना, जानते हो ना कि जितनी भी विषम संख्या है वो दो से कंप्लीटली डिवाइड नहीं होती है। यानी अब हमें इसको सम संख्या से काटना नहीं है, तो हम किससे काटेंगे? विषम संख्या में आ जाते हैं। तो बच्चा इनको वन से तो काटने से कोई मतलब है नहीं, हाँ मुर्दा को क्या मारा जाए ना, वही हाल है। तो दो से काटेंगे नहीं क्योंकि सम है नहीं, वो विषम है, तो तीन से काटेंगे। देखो तीन छंग अठारह, हाँ तीन से कटेगा, तीन छंग अठारह, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। अब कुछ लोग ऐसे कोक्का जैसे मुंह फैलाए देख रहे हैं, ये कैसे आ गया। हम्म कुछ लोग कहीं नहीं समझ में आ रहा है छह सौ पचहत्तर कैसे आ गया, ये कहाँ से लिख दिया भाई, लग रहा बहुत बड़ा इंटेलिजेंट हूं मैं। हाँ इनको ये नहीं पता कि मुझे कुछ नहीं आता है। देखो समझो इधर साइड में, इधर साइड समझो। हाँ बस हमारी ये कोशिश है कि हर किसी को आए, सीट पे सबसे पीछे बैठा व्यक्ति को भी समझ में आना चाहिए। ये भाग ले जाते हैं, तीन छंग अठारह, जीरो आ गया, ऊपर से दो उतारते हैं। हमें लग रहा है वो गलत भी आया था। देखो भाग करना आसान मतलब फायदेमंद हुआ ना। क्यों फायदेमंद हुआ? क्योंकि ये अठारह हजार दो सौ पच्चीस था और इसका जो तीन गुना किया तो छह सौ पचहत्तर आया, पूरी तरह गलत, क्योंकि क्षेत्रिक अठारह होता है ना, तो बचवा यहाँ पे बीचवा में ना एक सुनना भी जाएगा। ये देखो भाग करना फायदेमंद हुआ ना। हाँ देखो कैसे ऊपर से दो उतारा, अब दो में तो भाग जाएगा नहीं कि जाएगा, दो में भाग नहीं जाएगा ना, फिर क्या करोगे, फिर क्या करोगे, दो में भाग नहीं जाएगा, ऊपर से एक साथी और उतारेंगे नीचे। तो भैया जब ये डबल डबल उतरेंगे ना तो यहाँ पे जीरो बढ़ाना पड़ेगा। ये तो एक पहला तरीका हो गया। दूसरी तरह से इसको ऐसे जानते हैं कि जब दो का उतार लेते हैं यहाँ पे भाग नहीं जाता है तो जीरो बढ़ा लेते हैं, मतलब जीरो बार ले जाते हैं। चलो तो तीन सते इक्कीस। अब भाग करना तो सबको आता है, नहीं आता तो बताना, ये भी बताएंगे कभी फुर्सत में। तो जो ऊपर आता है मतलब भागफल, जिसे इंग्लिश में क्वोशिएंट बोलते हैं, उसको यहाँ नीचे लिखते हैं, क्योंकि जिंदगी का रूल है एक बार जो ऊपर जाता फिर नीचे आता है, फिर नीचे आता फिर ऊपर जाता है, लेकिन जो बहुत ऊपर चला जाता है वो नहीं आता, उतना ऊपर ना जाने पाए, याद रखना। चलो तो ये कितना हो गया, छह हजार पचहत्तर। इतना समझ में आया? अब ये किससे कटेगा, जल्दी बताओ भाई। एक बार तीन से ट्राई किए हैं, चूंकि हमें वर्गमूल बनाना है तो हम सबके जोड़े जरूर बनाएंगे तभी वर्गमूल बनेगा। इसका मतलब ये तीन से फिर कटेगा। अब ऐसा नहीं कि वर्गमूल निकालना इसीलिए दो बार कटेगा, लेकिन वो कटेगा मुझे पता है क्योंकि मैंने इसको पहले किया था, कभी किया था किसी क्लास में। अब देखो यहाँ पे समझो, तीन दूना छः और ये जीरो ऐसे उतार लेंगे। अब तीन दूना छः और तीन पचे पंद्रह। अब मैं बार बार थोड़ी भाग करूंगा, इतना तो आप सभी को आना चाहिए ना। अब देखो इधर साइड में कुमारी काव्या, ध्यान से देखिए, आएगा आएगा। अब ये तीन से फिर से कटेगा क्या, सोचो बताओ। देखो तीन छंग अठारह, दिमाग में घुमा लो बस, भाग मत करो। ये हो जाएगा दो, हो जाएगा कितना बाईस, तीन सते इक्कीस, अभी कटेगा, अभी ये कटेगा। तीन छंग अठारह, ये बाईस हो गया, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। देखो अगर तुम्हें कंफ्यूजन हो रहा है कि मैंने गलत किया है तो एक काम करो, तीन का इसमें गुणा कर दो छह सौ पचहत्तर में, और वो अगर आ गया तो सही है, नहीं आया तो गलत है। तीन पचे पंद्रह हासिल आया एक, तीन सते इक्कीस एक बाईस हासिल आया दुई, तीन छंग अठारह दुई बीस। इसका मतलब हमने सही किया है। बात समझ में आई ना? भाग में यही तो आसान है। आकांक्षा जैन कुछ समझ में आ रहा है? रबीना बिजन सिंगिंग समझ में आ रहा है कि बस सिंगिंग में ही लगे हो? हाँ बिहारी भाई बुझा रहा है कि नहीं? कहो यूपी वालों, आवत होता है कि नहीं? देखो इधर, आप क्या करेंगे, अभी फिर से तीन से कटेगा ना, ये कटेगा, तीन दूने छः, तीन दूने छः, अरे यार ये तीने से पूरा कट जाएगा का? तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, अभी भी तीन से कटेगा, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। कुछ लोग मुझे गरिया रहे होंगे तो मैं भी यूपी से ही हूँ भाई, चलो वैसे बोला मजाक में। सब ठीक है ना, यहाँ तक मस्त है ना? अब देखो इधर समझो, अजीत रायल को ब्लॉक कर दो भैया, तो ये दूसरे उपाय में आए हैं, इनको पढ़ना नहीं है, नंबर वंबर दे रहे हैं, कुछ सिस्टम सेट करने वाले हैं, इनको नहीं पता कितने लोग बर्बाद हो गए इसमें। चलो इनको ब्लॉक कर दो थोड़ा देर के लिए, मतलब होल्ड कर दो बस। अब क्या करेंगे, वर्गमूल निकालेंगे ना। बेबी देवी जी आ रहा समझ में? आर के यादव कहाँ से हो? अभी रुक जाओ मैं तुमको फोन करके बताऊंगा। अभी देखो यहाँ पहले, एक दो तीन चार पाँच छः, कितनी बार कटा है? तीन तीन कितनी बार है? तीन तीन कितनी बार है? देखो बच्चा छह बार है, तो ये छह बार लिख लो। ये तीन बार हो गया, चार बार हो गया, पांच बार हो गया, ये छह बार हो गया, तीन हो गया। इसको थोड़ा सुंदर सा लिख लो भाई, सुंदर बनने का जमाना आया है। चलो पांच कितनी बार है? दो बार है। अब क्या करोगे जरा समझो, इधर साइड में, इधर साइड में समझो। वैसे तो तुम सब जानते हो, समझदार बहुत हो, लेकिन मतलब की बात नहीं जानते हो बस। छह बार ना।
देखो भाई बेबी, मुझे इंग्लिश तो आती नहीं है, इसलिए अंडरस्टैंड ना बोलो, मुझे समझ में कम आता है ये सब। हाँ हिंदी में बोलो, देसी भाषा में। चलो ये तीन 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 कितने जोड़ा बना है? एक, इसमें से भी एक तीन बाहर आएगा, इसमें से भी एक बाहर आएगा, और ये पांच पांच का जो जोड़ा बना इसमें से एक पांच बाहर आएगा। सब का गुणा करेंगे, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस का पांच में गुणा कर लो, सत्ताईस का पांच में कर लो, मुझे भी नहीं आ रहा है, ये लो यहाँ कर लेते चुप्पे से ना, ये ऐसे, ये पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दूना दस तीन तेरह, इस तरह से आ जाता है एक सौ पैंतीस। हाँ समझ में आया ना बचवा लोग? छाप लो फटाफट, जल्दी जल्दी छाप लो, देर मत करो। चलो अरे मैं इधर हट जाता हूँ, कौन मेरा थोबड़ा देखना जरूरी थोड़ी है। चलो और जो देखने वाले हैं वैसे भी देख लेते हैं दूसरे उपाय से। चलो चलो जल्दी करो फटाफट। कुछ समझ में आ रहा है? संतोष कुमार, कौन से चैनल पर क्लास का वीडियो? बच्चा तुम कौन सी दुनिया में हो ये बता दो। हाँ ऐसे ऐसे गधे हैं इस दुनिया में कि चैनल पे वीडियो देख रहा है, क्लास में है, लाइव भी देख रहा है, फिर भी चैनल का नाम पूछ रहा है। हाँ जैसे कहे ना, नदी में नाव पे बैठा है और नाविक से पूछ रहा है ये बताओ हम रोड पे हैं कि खेत में बैठे हैं। हाँ अगर उलट दिया उसी में, पानी वानी घुसा न कुना में, पता चला नहीं नहीं पानी में हो गया ना। सभी कर लोगे। देखो अब हम बात करेंगे कुछ अलग, क्योंकि हमारी आदत है एक ही चीज में मजा नहीं आती है। अगर हर दिन कोई बहुत अच्छा पकवान भी मिले तो अच्छा नहीं लगता ना, मतलब मजा नहीं आती है। लेकिन हाँ दो चार दिन गैप हो जाए बीच में फिर मिले ना, मतलब बहुत मजा आती है। चलो देखो फिर गैप करते हैं इसमें। अब हम थोड़ी मतलब की बात करते हैं। वर्गमूल जो बेसिक कॉन्सेप्ट था मैंने लगभग बता दिया, और अगर सब मैं यही बता दूंगा तो भैया प्रीमियम क्लास वालों का क्या होगा, वो तो लोग मुझे बहुत गरियाएंगे पानी पी पी के। चलो ठीक है, अब इसके आगे इसमें नहीं बताना है, अब इसके आगे कुछ यहाँ अलग बताना है। वो क्या है देखो समझो, हर एक क्लास अलग होनी चाहिए, जिससे जो लोग नहीं देख रहे हैं ना वो भी देखें, उन्हें भी लगे कि हाँ ठीक है। लेकिन मैं बताऊंगा तभी, आपको सभी के पास टाइम है तीन मिनट का। तीन मिनट जानते हो ना बच्चा लोग, एक सौ अस्सी सेकेंड। इस क्लास को सभी लाइक करेंगे और अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में और जहां पे अपनी भावनाओं को प्रदर्शित करते हो स्टेटस में ना, वहां भी लगा के आओगे। चलो जल्दी करो सभी छात्र इस सेशन को लाइक करके और क्लास को फटाफट शेयर करके आइए।
जल्दी करो, पाँच मिनट का टाइम है सभी के पास, तीन मिनट था, दो मिनट एक्स्ट्रा मिल जाएगा, उसके पहले मैं एक क्वेश्चन नहीं लिखूंगा। चलो जल्दी करो सभी, सभी बच्चे शेयर करके आओ फटाफट। अमिता शर्मा जी बिल्कुल रोज चलती है, हर दिन चलती है, संडे को हम लोग बकैती करते हैं, बाकी पढ़ाते हैं रोज। कैमरा जूम वूम कर रहा है क्या यार? जल्दी से सभी शेयर करके आओ फटाफट। और जो ऐसे दांत निकाल रहे हैं ना, हाँ वो अभी उनका दांत हम बंद करते हैं, रुको। ये शेयर तो नहीं कर रहे हैं, बस दांत निकाल रहे हैं खड़ा होके। सारी भावनाएं यहीं पे दिखा देंगे का। हाँ मैंने एक क्वेश्चन बोला था सबसे पहले, उसको मैं बाद में बताऊंगा, इधर समझो। अब मैं ये बताऊंगा, लेकिन मैं तभी बताऊंगा जब बच्चे हंड्रेड के ऊपर हो जाएंगे। पूर्ण वर्ग यानी परफेक्ट रूट, हंड्रेड के ऊपर स्टूडेंट होंगे तभी बताऊंगा, नहीं तो नहीं बताऊंगा, मैं बंद कर दूंगा, यहीं खड़ा रहूंगा रात भर। हाँ चलो, आवाज आ रही ना? शेयर करके आओ, तब तक हम पानी वानी पीते हैं आंख बंद करके। आ जाना तो बताना। रिंकू राजपूत होल्लू लिख रहे हैं, बच्चा क्या कहना चाहते हो? हेलो बोल रहे हो कि उल्लू बोल रहे हो? निशांत नाग भी नाम लग रहा बनवाए हो कहीं से। झूठ मत बोलो, झूठ बोले कौआ काटे। मुझे मालूम है कौन कौन नहीं किया है, मुझे सब पता है। ये कुछ लोग सोच रहे हैं ना कि बोल देंगे हमने तो कर दिया है। हम अभी सबका व्हाट्सअप स्टेटस देख के आ रहे हैं, कौनों नहीं किया है, जो जो नहीं किया ना उसका मुझे मालूम है। हाँ बहुत से बच्चे किए, हमारे बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, हाँ बच्चियां भी हैं, ऐसी बात नहीं है, वो सब किए हैं, लेकिन कुछ गधे टाइप के हैं जो नहीं करें, झूठा ही बोल रहे हैं कि मैंने कर दिया। मतलब इनको पता है कि हम कुछ जानते तो है नहीं। गोविंद पांडे, हम बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं और आपकी पहली क्लास है। आकृति विश्वकर्मा, ऐसे करने से काम नहीं चलेगा, शेयर करके आइए। हाँ शेयर करके आइए फटाफट जल्दी से। राजेंद्र सिंह, अभी बच्चे हंड्रेड के ऊपर नहीं हुए, मैं कह रहा हूँ कतई नहीं पढ़ाऊंगा इसके आगे, सौ के ऊपर अगर नहीं गए तो। मैं भी फ्री हूँ, तुम भी फ्री हो, इसमें मेरा कैसे है वो सुने हो कि नहीं? इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। सभी फटाफट शेयर करके आओ जल्दी से यार, क्या शर्मिंदा कर रहे हो भाई। हम्म ओनली एक मिनट बचा है, सिर्फ एक मिनट बचा है। अरे जो बच्चे शेयर किए उनकी तो लाज रखो।
फटाफट जल्दी से करके आओ और लाइक करने को भैया का दादा करेंगे। हाँ अरे पचास लाइक तो क्लास शुरू होने के पहले ही था, कुछ लोग गरियाएंगे, देखो बीच बीच में कौन सा नौटंकी कर रहा है। लाइक शेयर करवा रुक करके। भैया तुम लोग मुझसे बड़े बेशरम हो, नहीं करते हो तो मैं क्या करूं, करवाना पड़ता है। हाँ मजबूरी में करवाना पड़ता है। अमिता शर्मा आपने कर दिया, नरपत सिंह बोल रहे हैं मैंने कर दिया। भाई नरपत जी बस आप ही का इंतजार था, चलो चलो ठीक है, अब आपने कर दिया तो मान लिया मैंने दुनिया कर दी होगी। चलो इधर देखो, पूर्ण वर्ग संख्या क्या होती है? पूर्ण और वर्ग, कुछ बुझाया? देखो देखो यहाँ समझो, अगर इसको हम हिंदी में चलें, वैसे तो मुझे हिंदी नहीं आती है, संधि विच्छेद वगैरह पढ़ा था मैंने कक्षा नौ में, हमारे गुरुजी आते थे ना, मुर्गा बनाते थे क्लास में, जिससे संधि सुनते थे, तो उसमें पढ़ा था मैंने ये पूर्ण वर्ग दो, अगर इसको हम अलग अलग लिखें ये, तो क्या हमारे दिमाग में कुछ फीलिंग आ रही कि नहीं इसके संबंध में आ रही ना? पूर्ण वर्ग, पूर्ण का मतलब संख्या जो है क्या है, पूर्ण भी है और वर्ग भी है, मतलब संख्या पूरी है, मतलब पूर्ण संख्या है और उसका वर्ग भी है। कुछ बुझाया कि नहीं? संख्या पूर्ण है यानी पूर्ण संख्या है, मतलब होल नंबर है और उसका स्क्वायर भी हो रहा है, वर्ग भी हो रहा है, इसका बस इतना सा ही मतलब है। आया समझ में? परफेक्ट स्क्वायर बोलते हैं, कंप्लीट स्क्वायर नहीं, मैंने तो यही सुना है। देखो समझो, अब कुछ लोग को ना समझ में आएगा, जब एग्जाम्पल देखेंगे तब आएगा। जैसे देखो बचवा इधर समझो, हाँ, मैंने लिखा सोलह ना, तो मुझे एक बात बताओ, सोलह को हम चार का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं? बोलो बोलो, ईमानदारी से बोलो, किसी के पक्ष विपक्ष में नहीं बोलना। चलो लिख सकते हैं ना? अच्छा ठीक है, अगर मैंने लिखा इक्यासी तो तुम कहोगे इसमें कौन बहुत अच्छा कर दियो, इसको भी तो ऐसे लिख सकते हो। रुको रहो भैया रुको, मैं जो बताना चाहता हूँ वही बता दूं। ये लो, आ, ऐसे कर सकते हैं ना, और इसको फाइनल में हम फोर का स्क्वायर कर सकते हैं और इसको हम नाइन का स्क्वायर कर सकते हैं। क्यों भाई साहब, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं ना? यानी ये संख्या क्या है, ये संख्या क्या है, पूर्ण वर्ग है, क्योंकि इसका जो वर्गमूल है वो कंप्लीटली क्या आ रहा है, ये वर्गमूलों कर लो ना, रोका किसने, ये लो फाइनल में चार आ जाएगा ऐसे बोलें तो। हम्म समझ रहे हो ना, ये हो जा रहा है ना। अब हम आपको जो समझाने वाले हैं वो चीज समझो, यहाँ से जो समझाने वाले वो समझो। इसका क्या आया, चार वर्गमूल आ गए।
लेकिन मुझे एक बात बताओ, सभी लोग बताएंगे ईमानदारी से, और हाँ बेईमानी नहीं करना कोई भी, प्यार से बताना। चलो देखो, जैसे अगर मान लो मैंने एक नंबर दिया, छोटा सा है वो भी नन्हा सा ही है, इसी सोलह जो है ना इसका पड़ोसी है सत्रह, तो ये बताओ क्या इसका भी कोई जोड़ीदार है? जैसे इसका था ना सिक्सटीन का दो फोर फोर कर दिया तो भैया हाँ, चार चौक सोलह, इसका वर्गमूल चार आ गया। क्या इसका भी है कोई? बोलो यस या नो। क्या ये भी ऐसे पॉसिबल है? हाँ या नहीं? हाँ या नहीं, बस सिर्फ इतना बोलो, बस इससे आगे एक शब्द नहीं बोलना। चलो, क्या इसका है ऐसा कुछ उपाय? महेंद्र सैनी, बच्चा नंबर नीचे चल रहा है ना, नीचे देखो चल रहा है ना बबुआ, हाँ चल रहा है ना भाई। राजेंद्र सिंह बता रहे नहीं है। राजेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको, दिल से धन्यवाद, बड़ा वाला धन्यवाद। आ, लाइट वाइट सब जल रही तो काहे कम दिख रहा है मुझे, आंख वाँख जा रही का? ये लो मैंने लगा लिया डबल बैटरी। चलो देखो यार बहुत सारी लाइट जलती है सामने, बहुत नुकसान होता है, हाँ इसलिए लगाते हैं। मुझे पता है बहुत से लोग गरियाते हैं, चश्मा लगा लेते हैं तो, लेकिन फिर भी मैं लगाना मतलब सोचता हूँ लगा लूँ। Sunny Kumar, B S Verma, Kavya, baby, Rana, Manisha, और कोई? नरपत सिंह, अखिलेश, अखिलेश कुमार यादव। भाई डिम्पल भाभी को नहीं लाए का तुम? हाँ अकेले आए हो भाई? अपना तो आया करो, अपना सोना बाबू को भी लेके आया करो, थोड़ा इधर भी टाइम दिया करो, हाँ इधर भी टाइम दिया करो, मजा आएगा, अच्छा वाला मजा आएगा। चलो देखो तो भैया देखो ये भी संख्या है, ये भी संख्या है। हाँ कुछ लोगों के दिमाग में ये घुस रहा होगा कि ये तो सम संख्या थी इसलिए इसको ऐसा कर दिया, और सत्रह जो है विषम संख्या इसलिए ऐसा नहीं हो रहा है। हाँ ऐसा होगा फीलिंग ना आपके दिमाग में, कुछ लोगों के मन में होगा ये क्या विषम संख्या है इसलिए ऐसा हो रहा है, इसका वर्गमूल देखो ये हो जा रहा है नौ, ये सम संख्या इसलिए ऐसा नहीं हो रहा है। तो बच्चा देखो वो उसका भी उपाय समझो। प्रत्येक संख्या जो है वो क्या होती है, पूर्ण वर्ग नहीं होती है, कैसे नहीं होती वो चीज समझो। इसका जैसे सत्रह था ना वैसे चौदह भी है, और इक्यासी की जगह पे आप बयासी लिख लो या फिर तिरासी लिख लो। तो यहां से हमने ये सीखा कि वो संख्या, वो संख्या जो, वो संख्या जो मतलब एक प्रकार से बोले ऐसे ही समझ लो, जिसके दो दो के पेयर बन सके वो पूर्ण वर्ग होती है, और जिसके दो दो के पेयर ना बन सके वो पूर्ण वर्ग नहीं होती है। तो भैया अगर इसके हम वर्गमूल की बात करें, कोशिश करें वर्गमूल निकालने की, तो आप देखो क्या बनेगा, दो गुणे सात, इसमें किसी का जोड़ा ही नहीं बनेगा, इक्यासी ये तिरासी में तो यही रहेगा बस। हाँ बोलो, कौनों का जोड़ा बनेगा क्या? नहीं बनेगा ना। तो यही होता है पूर्ण वर्ग संख्या, और ये पूर्ण वर्ग संख्या जो नहीं होती है उसमें अंतर, इसे बोलते हैं परफेक्ट रूट नंबर, इसे बोलते हैं नॉन परफेक्ट रूट नंबर। क्या बोलते हैं? नॉन परफेक्ट रूट नंबर, मतलब P R N, N O N P R N. समझ में आया ना? ये है नॉन परफेक्ट रूट नंबर, ये क्या है? परफेक्ट रूट नंबर। सभी को समझ में आया ना? इधर छोटा सा ध्यान से देखो, तीस में से कौन सी संख्या घटाएं, संख्या घटाएं, सभी बच्चे बताओ, घटाएं कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो। आज ये पढ़ाना है। देखो टाइटल थंबनेल अपडेट नहीं हुआ है आ, क्योंकि काफी डिस्टर्ब था इस वजह से, बाकी अभी वो चलेगा वर्गमूल वाला आ, क्योंकि ये खत्म नहीं हुआ था। निशा यादव, काफी न्यू बच्चे ऐड हो गए हैं। चलिए ठीक है, हर दिन हमारे यहाँ न्यू बच्चे ऐड होते हैं। सभी बच्चे जवाब दीजिए, कोशिश करिए, बताइए ऋषभ भाई, सभी बच्चे बताओ, जल्दी करो भाई। चलो मनीष त्रिवेदी, बिल्कुल भैया देखो क्लास देखोगे रेगुलर बाबू तो आएगा आपको, सब कुछ समझ में आएगा, मजा भी आएगी। बस क्लास को रेगुलर देखो, जाना नहीं कहीं, बिल्कुल कहीं भी नहीं जाना है, प्यार से पढ़ना है। मैं काफ़ी तेज बोल रहा हूँ। देखो यहाँ पे समझो हल। अब आवाज़ आवाज़ ठीक है, इसको मैं रख देता हूँ उधर, फालतू कान में घुसेड़ने से अच्छा नहीं है। चलो ठीक है, अब सभी ध्यान देंगे, पढ़ाई पे बात नहीं होगी, कोई कोई प्रकार की बातचीत नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई होगी, ओनली वन पढ़ाई होगी। हाँ चलो ठीक है, देखो इधर साइड में समझो। मैंने कहा कि तीस में से क्या घटाएं कि पूर्ण वर्ग हो जाए। देखो भैया पूर्ण वर्ग क्या होता है आप सबको पता है। अब मनीष त्रिवेदी को पाँच मिनट के लिए ब्लॉक कर दो भाई, ये थोड़ा दिमाग का भी ढील लग रहा है मुझे। देखो तो पूर्ण वर्ग संख्या क्या होती है, कल मैंने बताया था कि जिसका वर्गमूल, जिस संख्या का वर्गमूल निकालने पर एक पूर्ण संख्या आती है वो पूर्ण वर्ग संख्या कहलाती है। जैसे अगर हम बात करें, कुछ नंबर मैंने लेके यहाँ पर रखे हुए हैं आप सभी के लिए, आप उन्हें जरा ध्यान से देखो। कहाँ गया भाई ये सब, देखो यहाँ पे समझो, जैसे अगर हम वर्गमूल निकालें सोलह का, तो हमें भी पता है, आपको भी पता है कि प्लस माइनस फोर होता है, ये सबको पता है। सिक्सटीन का क्या आता है, फोर आता है वर्गमूल, सबको मालूम है। लेकिन यहाँ पे ध्यान दो, अगर हम वर्गमूल कहें बीस का, किसका, बीस का, तो ये कितना आता है बच्चा, आप लोग निकाल लेना भाग विधि से, फोर पॉइंट फोर सेवन टू लगभग आता है, बोलो आता है ना। तो इसका जो वर्गमूल आया है पूरा पूरा, ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है, ओ सॉरी पूर्ण वर्ग संख्या नहीं, पूर्ण संख्या है। क्या है बच्चा ये ये पूर्ण संख्या है। लेकिन ये क्या है, इसमें पूर्ण संख्या भी है और अपूर्ण संख्या भी है, दोनों प्रकार की संख्या शामिल है ना। हाँ शामिल है ना बाबू। दोनों जी देखो नीचे नंबर चल रहा है, आप इस नंबर पे संपर्क करना बाबुआ, ठीक है। आपको बता दिया जाएगा, जो भी आप चाहते हो ना वो मिल जाएगा आपकी क्लासें, आप इस नंबर पे संपर्क करना, ठीक है, समझ रहे हो ना। चलो ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। आ, ये लो, ठीक है। अब देखो ये क्या है, ये पूर्ण वर्ग नहीं है, वो सॉरी पूर्ण संख्या नहीं है। तो मैंने कहा था कि जो संख्याएं का वर्गमूल करने पर एक पूर्ण संख्या आएगी वो पूर्ण वर्ग होती है, अन्यथा जिसका एक मतलब पूर्ण संख्या वर्गमूल नहीं होगा वो पूर्ण वर्ग नहीं होती है। तो तीस क्या पूर्ण वर्ग संख्या है? सभी बोल बच्चे बोलो यस या नो, जल्दी बताओ। निशा यादव आपको भी पाँच मिनट के लिए ब्लॉक किया जाता है, ठीक है। जो फालतू इमोजी लगा के इधर उधर का कूड़ा कचरा मिला के कमेंट करेंगे उनको ब्लॉक कर दिया जाता है, क्योंकि कमेंट में सिर्फ और सिर्फ बातें लिखी जाती हैं। जो सोचते हैं कि हम ढेर सारा उसमें कूड़ा कचरा मिला देंगे इतना बड़ा दिखेगा तो हमारा पढ़ेंगे, तो उनको हम ब्लॉक कर देते हैं सीधा सा बस। जो सीधी सीधी अपनी बात लिखते हैं उन्हीं का कमेंट देखा जाता है बस। चलो फिलहाल पहले तो हम पढ़ाई पे ध्यान देंगे, पढ़ाई के अलावा कमेंट पे ध्यान नहीं देना है। देखो इधर साइड में जिनको भी रोका गया पाँच पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट बाद फिर से कमेंट आएगा, सुधर जाना। चलो ध्यान से देखो भैया, जो तीस है ये क्या है, ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, ये पूर्ण वर्ग नहीं है, लेकिन हमें क्या करना है, इसे पूर्ण वर्ग बनाना है। जरा इसमें से कौन सी संख्या को घटा दिया जाए कि जो संख्या प्राप्त हो वो पूर्ण वर्ग हो जाए। तो जरा ध्यान से देखो कौन कौन सी संख्याएं पूर्ण वर्ग हैं। जैसे अगर हम शुरू से बात करें तो सबसे पहली पूर्ण वर्ग संख्या चार है, चार के बाद आती है कौन सी भैया, दो का आता है ना, ये दो का स्क्वायर ना। दूसरी पूर्ण वर्ग संख्या नौ है जिसको तीन का स्क्वायर करते हैं। तीसरी पूर्ण वर्ग संख्या क्या है बच्चा, सोलह है, जिसको हम चार का स्क्वायर करते हैं। चौथी पूर्ण वर्ग संख्या पच्चीस है बच्चा, जिसको पांच का स्क्वायर करते हैं हम लोग। आप सबको ये पता है। अगर इस तरह से हम आगे बढ़ें तो हमें पता है कि अगली पूर्ण वर्ग संख्या क्या है, छत्तीस है, ये हम सबको पता है। और हमारी संख्या जिसको हमें लेके चलना है वो तीस है। अब यहाँ पे आप सभी ध्यान से देखो, बड़े ही प्यार से देखो, समझने की कोशिश करो। किरण मौर्य जी कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है, सभी के कमेंट आ रहे हैं बच्चे, आ, समझो आप लोग। आशुतोष शुक्ला जी बिल्कुल कमेंट आ रहा है, बस सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो। भाई इधर उधर हो जा, काहे डिस्टर्ब किया आज तो पहले से भी दिमाग चटा है। हाँ देखो इधर साइड में समझो, तीस किसके किसके बीच आता है जरा ये सोचो। ये पच्चीस और ये छत्तीस के बीच आता है ना, बोलो हाँ या नहीं सभी बच्चे जल्दी से। पच्चीस और तीस के बीच, पच्चीस और छत्तीस के बीच तीस आता है ना। कह रहा है कि क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो जाए, यानी हमें पच्चीस लाना है कुल मिला के। क्या लाना है, पच्चीस लाना है। तो भैया सीधी सी बात है कि तीस में से हम क्या घटाएं कि पच्चीस आ जाए। हमें पता है, मान लो हम यक्स घटाएं, चलो हमने मान लिया कि तीस में से यक्स घटा लो, तीस में से यक्स घटा लो पच्चीस आ जाएगा। ये लो आगे मैंने मान लिया, यक्स का मान निकाल लो बच्चा, तो ये पच्चीस माइनस कितना आएगा तीस, तो माइनस का यक्स बराबर माइनस का पाँच, यक्स बराबर पाँच, यानी उत्तर मिल गया। अगर हम तीस में से पाँच को घटाएंगे तो प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग होगी। दिल से इंडियन जी आया समझ में, लाभ्या खान, सोनू यादव, रवि कुमार सिंह, सभी को आ गया ना समझ में? तो भैया लिख लो बाबू जल्दी से और इस सेशन को लाइक जरूर करो। चलो मैंने प्रश्न किया था कि तीस में से कौन सी संख्या घटाएं कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो जाए, तो आप सभी समझ गए हो। तो फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब सभी बच्चे जवाब देना, फटाफट जल्दी से जवाब देना। मैंने एक सवाल ये पूछा कि तीस में कौन सी संख्या जोड़ दिया जाए, तीस में कौन सी संख्या जोड़ दिया जाए कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो जाए। चलो सभी बच्चे बताओ। संतोष जी बताइए, संख्या तीस में कौन सी संख्या को जोड़ दिया जाए कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो जाए। देखो अब यहाँ समझो, अब घटाने की बात नहीं आ रही, जोड़ने की आ रही। सबसे पहला जवाब आया है किरण मौर्य का। किरण मौर्य जी बिल्कुल, प्रतिभा केसरवानी, निर्मला श्रीवास्तव जी बिल्कुल कमेंट आ रहा है आपका। तीस में कौन सी संख्या जोड़ें कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो। ऑप्शन है पच्चीस, छः, नौ और तीन। देखो समझो, जो सीरियसली पढ़ने वाले हैं वो समझेंगे, जो सिर्फ दूसरे उद्देश्य से आए हैं, किसी से बातचीत हो जाए, थोड़ा चैट वैट हो जाए, गपशप हो जाए, टाइम बीत जाए, तो उनके भगवान मालिक हैं। देखो संख्या क्या है तीस।
कह रहा कि इसमें कौन सी संख्या को जोड़ दें कि जो संख्या मिले जोड़ने के बाद वो पूर्ण वर्ग हो जाए। तो हमें पता है कि पूर्ण वर्ग संख्याएं कौन कौन सी हैं, अभी अभी मैंने निकाला था। अब भैया देखो पूर्ण वर्ग संख्या चार है, सोलह है, हाँ आ, इसके बीच में नौ भी आती है, नौ भी है, सोलह भी है, पच्चीस भी है, छत्तीस भी है और उनचास है। क्यों? ये सभी शुरू से पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं सीरियल से, इनके बीच में कोई भी ऐसी संख्या नहीं है कि जो पूर्ण वर्ग हो। समझ रहे हो ना? ध्यान से समझो, अच्छे से समझो और प्यार से समझो, कोशिश करो समझने की, आ, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ ठीक है। देखो अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये तीस है, ये किसके बीच में होगी? अरे बच्चा पच्चीस और छत्तीस के बीच में होगी। यानी कुल मिला के सीधी सी बात है, हमें तीस को छत्तीस बनाना है, क्योंकि पच्चीस क्या है पूर्ण वर्ग संख्या, इसके पहले है छत्तीस के, तीस के पहले पच्चीस आता है पूर्ण वर्ग है, तीस तो पूर्ण वर्ग है नहीं, तीस के बाद अगली छत्तीस आती है, छत्तीस क्या है पूर्ण वर्ग है, अगली क्या है उनचास है, उनचास भी क्या है पूर्ण वर्ग है। तो इसमें अगर हम उन्नीस जोड़ दें, उन्नीस जोड़ दें तब भी ये पूर्ण वर्ग संख्या हो जाएगी, यानी कि उन्नीस भी इसका क्या है एक आंसर है, इसका उन्नीस भी एक आंसर है। और इसमें अगर हम छः जोड़ दें तब भी एक पूर्ण वर्ग संख्या बन जाएगी, क्योंकि छत देखो हमने छः जोड़ा तो ये छत्तीस हुआ, छत्तीस क्या है एक पूर्ण वर्ग संख्या है। अगर हमने इसमें उन्नीस जोड़ा, देखो जिनको ना समझ में आएगा थोड़ा सा रुकेंगे आएगा, मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगा लेकिन थोड़ा टाइम देना, ये नहीं कि बस तुम जुड़े कि नहीं भाग गए, जुड़े कि भाग गए तो फिर ऐसे नहीं आएगा। देखो तीस में उन्नीस जोड़ोगे तो उनचास आएगा, उनचास भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है क्योंकि इसका वर्गमूल सात आता है, छत्तीस भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है क्योंकि इसका वर्गमूल छः आता है। बात समझ में आई ना? लेकिन हमारा उत्तर क्या होगा? आप कहोगे कि गुरुजी उन्नीस होगा कि छह होगा? हम अपना ऑप्शन देखेंगे। ये बताओ ऑप्शन में उन्नीस है कहीं? अगर ऑप्शन दिया है तब, नहीं दिया तो आप दोनों में से कुछ भी बता सकते हो, ठीक है। बोलो ऑप्शन में क्या दिया है, छह दिया है कि उन्नीस दिया है? हम्म? राजेंद्र सिंह आठ नहीं होगा, नहीं बचवा आठ नहीं होगा। तीस में जब तुम आठ जोड़ोगे ना तो तीस आठ अड़तीस हो जाएगा, नहीं होगा, नहीं। क्या दिया ऑप्शन में? अरे गधो तुम ही से पूछ रहा हूँ, सीधे तो बोलते ही नहीं हो। हाँ, जब तक कुछ ना कुछ बोलो तब तक नहीं बोलते हो। ज्योति विश्वकर्मा जी बिल्कुल सही है। कोमल परवीन समझ आ रहा है। ऋषभ भाई, नीतू जी आप बहुत जल्दी उत्तर दे रही हैं, तो तुम क्या करो ना बच्चा, नीतू जी के पीछे पड़े रहो। हाँ हाँ उत्तर दे रही तो तुम तो कर सकते नहीं कुछ, क्या कहूँ यार, बड़ी शर्म आती है बोलते टाइम। अपना कमेंट तो नहीं देखेंगे कि अपना कमेंट करते हैं, बोलेंगे मेरा नाम ले लो, मेरा नाम ले लो। अरे नालायक तुम्हारा नाम काहे ले लूं, उत्तर तो तुम एक भी नहीं बताते हो। नीतू क्या कर रही हो, हाँ पायल तुम क्या कर रही हो, प्रिया तुम क्या कर रही हो, तुम इसी के पीछे पड़े रहो। देखो इधर समझो, क्वेश्चन नंबर तीसरा।
अब अगला सवाल सुनो ध्यान से। 600 में कौन सी संख्या जोड़ें कि प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो जाए? बताइए, जवाब दीजिए। सुधा जसबीर, निर्मला श्रीवास्तव जी बताइए। हाँ बहुत इजी है क्योंकि हम इजी ही पढ़ाते हैं। पहला ऑप्शन है तीस, दूसरा ऑप्शन है पच्चीस और तीसरा ऑप्शन है अड़तीस और चौथा ऑप्शन है पचास। चलो जल्दी करो। सोनू यादव जी बताइए। चंदन कुमार, हाँ जी चंदन जी उत्तर आपका नहीं आ रहा, सिर्फ कमेंट आ रहा है। आशुतोष कुमार बताइए, जवाब दीजिए। धीरज कुमार आप भी बताइए। ऋषभ भाई देखो बच्चा मुंह ना बनाओ, उत्तर बताओ, कोशिश करो सब कुछ होगा यार। एक बात ध्यान से सुन लो, अपने दिमाग में रख लो, अगर आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता है, गारंटी हम लेते हैं मैथ में आपको मास्टर बना देंगे, एकदम हीरो बना देंगे, सुपरस्टार। लेकिन टाइम देना पड़ेगा, क्लास को प्यार से देखना है। अरे वैसे जैसे प्यार से तुम किसी को देखते हो, बस उतनी ही भाव श्रद्धा से देखो इधर भी। चलो मतलब हमें नहीं क्लास पच्चीस, बहुत अच्छे, वेरी गुड, पच्चीस आएगा और इसी पर हंड्रेड स्टूडेंट हो गए सभी। जल्दी से लाइक कर दो फटाफट, विनम्र निवेदन है, जल्दी से लाइक कर दो, देर ना करो। चलो इधर, हाँ इसका करेक्ट आंसर है पच्चीस। देखिए प्रश्न ये था कि 600 में कौन सी संख्या जोड़ दें कि प्राप्त जो संख्या है वो पूर्ण वर्ग हो जाए। हाँ पूर्ण वर्ग हो जाए। अब पूर्ण वर्ग संख्या क्या है इसके बारे में मैं कल बात कर चुका हूँ। आप सभी अगर कल की क्लास को नहीं देखे हो बच्चा तो कल की क्लास को देख लो, क्लियर हो जाएगा। देखो तो हम मानते हैं कि इसमें क्या करें, एक्स जोड़ दें। हमने माना कि इसमें क्या करें, यक्स जोड़ दें, तो जो आएगा वो पूर्ण वर्ग आएगा। लेकिन हमें ये तो पता होना चाहिए कि पूर्ण वर्ग संख्या 600 के आसपास है क्या। हाँ कोई संख्या है? देखो बच्चा इधर समझो, हमें पता है कि 625 क्या है, एक पूर्ण वर्ग संख्या है, क्योंकि जो 25 का स्क्वायर होता है वो 625 होता है, और 576 ये 24 का स्क्वायर होता है कि नहीं, पहले मुझे ये बताओ, मुझे नहीं कंफर्म। चलो सभी बच्चे जल्दी से बता दो फटाफट। हाँ कितना आएगा भाई, तेईस का वर्ग कितना होता है? चलो तेईस का बताओ। अरे तुम ही लोग से पूछ रहा हूँ भाई। हाँ निशा श्रीवास्तव भाई देखो ध्यान दो क्लास पे। निशा यादव आप भी ध्यान दीजिए सभी। आकृति वर्मा ठीक है, सही है। देखिए तो हमें पता है कि 600 में हमें जोड़ के लाना है, तो इसके नीचे जितनी भी संख्या आएंगी 600 से कम ही आएंगी, मतलब 600 के ऊपर तो जाएंगे नहीं। ये 576 आया, वो 400 कुछ आएगा और नीचे जाएगा, धीरे धीरे कमी होगा। तो हमें ऊपर अगर जाएंगे, अगर हम 26 के वर्ग की बात करें तो काफी लंबा हो जाएगा। हाँ छब्बीस के वर्ग की बात करें तो काफी लंबा हो जाएगा। कुल मिला के सीधी सी बात है, हमें यही लाना 625। हाँ क्योंकि 600 के बाद पहली संख्या 625 है जो पूर्ण वर्ग है, समझ रहे हो ना। तो क्या करोगे, यानी हमें क्या लाना है 625। अब क्या जोड़ दें इसमें, 25 जोड़ दें, उत्तर आ गया आप सभी का। देखो सीधा सीधा मिल गया।
जिनको नहीं समझ में आया कि कैसे हुआ, भैया देखो पिछली क्लास देखो, आज तक नौ क्लास हो चुकी है, इसमें नौ क्लास हो चुकी हैं। अगर आप उन्हें प्लेलिस्ट से जाके देख लेते हो पीछे की सारी क्लास तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से, और फिर आप इसको समझ पाओगे। क्योंकि जो क्लास कल वाली नहीं देखे हैं बच्चे उनको ये कम समझ में आ रहा होगा। एक्स का मान कितना आ गया, पच्चीस। लिख लो आप सभी, लिख लो। इंद्र प्रताप जी धन्यवाद पानी पिलाने के लिए। चलो पानी लाए हो कि दूध लाए हो? सालू कुमार ठीक है, गलत है बच्चा तुम्हारा, लेकिन संतोष वर्मा ठीक है, कोशिश करते रहिए, बिल्कुल बहुत अच्छे से कोशिश करते रहिए। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। चलो फटाफट छाप लो, आगे बढ़ते हैं फिर। अब बस करो, बहुत मत पिलाओ खिलाओ, चलो। लेकिन अब इतनी आसानी से सवाल नहीं आने वाला है। अब मैं जो सवाल देने वाला हूँ वो थोड़ा सा अलग रहेगा, आ, क्योंकि मैंने उसको मेहनत करके बनाया है। हाँ अभी तक तो तुम लोग बड़े मजे से कर लेते थे। चलो मुझे ये बताओ जल्दी से फटाफट, मुझे ये बताओ, आ, कल मैंने बहुत सारे सवाल आपको करवाए थे ना, हुँ? करवाए थे ना, तो बच्चा ये बताओ, ये बताओ बबुआ, वो क्या है ना, अड़तालीस और क्या है नब्बे, इसमें कौन सी संख्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए। ध्यान से सुनो, अड़तालीस नब्बे में कौन सी संख्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए, मतलब उसका वर्गमूल निकालें तो एक पूर्ण संख्या है। आज ये क्लास कम लोगों को समझ में आएगी, मुझे पता है कम लोगों को समझ में आएगी, क्योंकि आज ये बहुत आसान नहीं है। आज की क्लास बहुत आसान नहीं है, दिमाग जो लगाएंगे सिर्फ उन्हीं को आएगी बस। मैंने सवाल किया अड़तालीस नब्बे में कौन सी संख्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए। अब देखो ये उस तरह से लगाना इसको संभव नहीं है, जैसे अभी तक मैंने बताया उस तरह से करना इसको संभव है ही नहीं। हम्म समझ रहे हो ना? देखो यहाँ समझो, क्वेश्चन था कि अड़तालीस नब्बे में क्या जोड़ें, ये कंपटीशन में भी आता है, ये सवाल कंपटीशन में भी इस तरह का आता है, याद रखना। ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन आ जाते हैं एसएससी वगैरह में, उसी में लटक जाते हैं लोग, क्योंकि उनको पता ही नहीं होता है छोटी चीजें और वो गड़बड़ा जाते हैं। समझो क्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए। देखो इसको करने का तरीका है कि जिन छात्रों को वर्गमूल निकालना आता है वो भी भाग विधि से, वो इसको आराम से कर सकते हैं, प्यार से कर सकते हैं, जिनको भाग विधि से वर्गमूल आता है।
समझ रहे हो ना? निशा यादव जी बिल्कुल आएगा समझ में। देखो उजमा ने सही जवाब दिया है, इसमें दस जोड़े, कितना जोड़े? दस, क्योंकि उनचास सौ जो है आगे चल के वो एक पूर्ण वर्ग, पूर्ण वर्ग संख्या है। क्या है? पूर्ण वर्ग संख्या है। हाँ, गुणनखंड विधि से भी कर सकते हो, भाग विधि से भी कर सकते हो, दोनों विधि से कर सकते हो इसका वर्गमूल। चलो देखो करते हैं, ध्यान दो। अब इसमें क्या जोड़ें हमें नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे भाई, पूर्ण वर्ग बनाने के लिए पहले एक छोटी सी संख्या ले लो, नन्ही भर की ले लो, एकदम प्यारी वाली। देखो समझो, जैसे अगर मैं तुमसे पूछूं कि पंद्रह में क्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए, एक मिनट के लिए बच्चा बन जाओ छोटा वाला, और ये सोचो कि आपको नहीं पता है, आपको नहीं पता कि पंद्रह में क्या जोड़ें पूर्ण वर्ग हो जाए। वैसे तो लोगों को पता है, लेकिन हम मानते हैं कि आपको नहीं पता है। अब देखो समझो, समझो पंद्रह में क्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए। हम क्या करेंगे बच्चा, हाँ ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कठिन हो जाएगा ना, नहीं चलो कर ही लेते हैं। देखो इधर साइड समझो, अगर हम पंद्रह का वर्गमूल ये ऐसे गुणनखंड करें तो क्या होगा, जरा आप सोचो। तीन पाँचे पंद्रह, पाँच एक कम पाँच ना, कुछ बात बनेगी क्या यहाँ से? वैसे मुझे लग रहा है यहाँ से कम समझ में आएगा। हाँ क्या आएगा समझ में? एक जोड़े ना, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। आ, निर्मला श्रीवास्तव जी सही है, बबीता जी आपका भी सही है, ऋषभ भाई नींद आ रही है, अच्छी बात है, सो जाओ जाओ जल्दी सो जाओ जाओ। चलो देखो पंद्रह में क्या जोड़े पूर्ण वर्ग हो जाए, तो इसका अगर हम वर्गमूल करते हैं, वैसे मुझे लग रहा है इस विधि से नहीं जाएगा, ये समझ में नहीं आएगा, ये सब छोड़ो, ऐसे होगा नहीं, ये ऐसे होगा, भाग विधि से होगा। ये नालायक कोनो बताया था, मैं वैसे कोशिश किया लेकिन ऐसे होगा नहीं। ये देखो यहाँ पे समझो, ऐसे जोड़ा बनाते हैं ना, यहीं पे समझ लो बस तुम। अब बताओ कौन सी संख्या का वर्ग करें कि पंद्रह के आसपास आ जाए। तो चार का वर्ग करें सोलह हो जाएगा, तीन का वर्ग करें तो होगा ना, चार का करें तो सोलह ज़्यादा हो जाएगा। तो इस तरह से वर्गमूल कैसे करते हैं, ये वर्गमूल कर रहे हो गुणन भाग विधि से, देखो ऐसे होता है, ऊपर तीन बार जाएगा, ये तीन तरीका नौ, इसमें से घटाओगे कितना आएगा छः, ये कितना हो जाएगा छः। अब यहाँ पे समझो, अब यहाँ पे समझो, अब ये बताओ क्या छः का भाग छः में जाएगा, इसमें जाएगा? हाँ इसमें जाएगा? नहीं जाएगा ना, आप करके देख लो जाएगा नहीं। चलो इसका वर्गमूल निकाल के आपको पूरा दिखाते हैं। अगर हम वन टाइम ले जाएंगे तो ऐसे इतना बनेगा, यहाँ पे समझो, अगर वन टाइम ले जाएंगे तो ये सिक्सटी बनाएगा, अगर दो बार ले जाएंगे तो ऐसे बनता है ये भाग विधि में। यहाँ पे समझो हम लोग थोड़ा अलग हो जा रहे हैं ना उससे, आपको लग रहा है ना थोड़ा क्वेश्चन से अलग जा रहे हैं, लेकिन पहले समझो, छोटी छोटी चीजें समझना जरूरी है।
अगर दो बार ले जाते हैं तो ऐसे बनता है, ये दो दूना चार, यहाँ पे चार आएगा और दो छंग ये बारह। तो भैया कहाँ ये छः है और कहाँ इतना लंबा जा रहा है ये, इसका मतलब ऐसे ही आसानी से जाएगा नहीं। थ्री पॉइंट एट सेवन आएगा। बहुत अच्छे, देखो समझो, अब मतलब समझो, मैं जो बताना चाहता हूँ वो समझो। हमने यहाँ पर देखो एक जोड़ा बनाया एक्स्ट्रा अलग से जीरो लगा के, तो अब घटाएंगे, यहाँ पे तो छः आएगा, ऊपर से एक जोड़ा उतार लेंगे। अब कितना हो गया छः सौ, इसको तो हम उतार ही लेंगे, यहाँ पे इसको जोड़ते हैं, ये छः हो गया, इतना ठीक है ना, आप समझो यहाँ पर। अब ऊपर हम दशमलव बढ़ाएंगे, क्यों बढ़ाएंगे? क्योंकि हमने जो जोड़ा उतारा है वो दशमलव के बाद था, बोलो था कि नहीं? यहाँ पे जो पेयर लिया दशमलव के बाद था, इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ऊपर दशमलव बढ़ा के जीरो उतार लेंगे जोड़ा। अब ये बताओ कि छः का भाग छः सौ में कितनी बार जाएगा? अंदाज के ट्राई कर लो, छः का भाग छः सौ में कितनी बार जाएगा? हम सबको पता है कि छः दहामा साठ होता है। हाँ भाई मुझे लग रहा बहुत बार जाएगा, हंड्रेड बार लगभग जाएगा। क्यों जाएगा ना? लेकिन ऐसा है नहीं, ऐसा है नहीं। आप देखो नौ बार ट्राई कर लो, नौ बार अगर हम ले जाएंगे तो ये ऐसे जाता है, जो लोग जानते हैं इसको उन्हें पता होगा। अगर हम नौ बार ले जाएंगे तो ऐसे तिरछा लिखते हैं, ये नौ नौ इक्यासी, एक हासिल आया आठ, और नौ छंग चौवन, और चौवन में आठ जोड़ो, ये देखो आठ चार बारह हासिल एक, यानी बासठ हो गया, बासठ। यहाँ पर अगर आप देखो तो ज़्यादा हो रहा है, बोलो ज़्यादा हो रहा है कि नहीं भैया? ये छः सौ है, छः सौ इक्कीस हो गया, ज़्यादा हो गया ना। हाँ ये नौ बार नहीं जाएगा, इसका मतलब ये आठ बार जाएगा पक्का है। कितनी बार जाएगा? आठ बार। अब ध्यान दो, आठ बार ले जाओगे तो ये ऐसे बनेगा, ऐसे देखो, ये गुणनखंड विधि नहीं, भाग विधि से वर्गमूल बता रहा हूं, वो संख्याएं जिनका आसानी से वर्गमूल नहीं निकलता है। क्यों, मैं वर्गमूल ही तो कर रहा हूं ना, हाँ ये कुछ और हो रहा है यहाँ पे, समझ में आ रहा ना सभी को? देखो यहाँ पे समझो, जैसे अगर मैं बोलूं इसका पंद्रह का वर्गमूल तो इसी का मैं कर रहा हूँ। अगर तुमसे मैं सोलह का पूछता तो बड़े प्यार से चार बता दोगे, पंद्रह का पूछूंगा लटक जाओगे। हाँ तो आठ बार जाएगा बच्चा, आठ अठाई चौसठ का चार हासिल आया छः, और आठ छंग अड़तालीस, दो पचास, चार चौवन, ये ऊपर आठ बढ़ा लो, भूलना मत। इनको जोड़ लो तो ये आठ आठ सोलह हासिल आया एक, छः एक सात। एक बात ध्यान रहे, जोड़ते टाइम इनको थोड़ा इधर ही लिखोगे, इसके सटा के नहीं लिखना, जिससे इसमें बीच में जगह रहे, ठीक है। राजेंद्र सिंह पढ़ाई पे ध्यान दो बाबू, पढ़ाई पे ध्यान दो, मजा आएगी। चलो।
इनको घटाओ, दस में से चार गया छः, नौ नौ में से चार गया पाँच, छप्पन आया। अब बताओ कितनी बार जाएगा? देखो अब अगर फिर से हमें भाग ले जाना है तो यहाँ पे हमें और जोड़ी अभी बनानी पड़ेगी। ये चाहे जितनी बना लो, ये फ्री होती है, ये फ्री होता भाई। जैसे जाते हो ना किसी दुकान पे कुछ खाते हो चटपटा तो साथ में पानी फ्री मिलता है भाई। हमारे यहाँ यूपी वगैरह में तो मिलता है, कुछ जगह पानी भी खरीदना पड़ता है, अलग बात है। हाँ, तो पानी साथ में दुकान वाले रखे रहते हैं, वही हाल है। यहाँ पे हमें भाग करना है, साथ में जीरो वाला ये जोड़ा चाहे जितनी बार उतार लो। तो अगर कोई कहे कि हमें दो अंक में ले जाओ, दो अंक में बताओ, तो आप एक जोड़ा ऊपर से और उतार लोगे यहाँ पे ये। अब फिर से ट्राई करोगे, लगभग सेवन बार जाएगा। अब कहोगे कैसे जान गए, क्योंकि मैं अभी खोपड़ी पटका हूँ दो बार, इसलिए मालूम चल गया। हाँ, सात बार ले जाओ, सात सत्ता उनचास, हासिल आया कितना चार, और सात छंग बयालीस, बयालीस चार छियालीस, हासिल चार, सात सत्ता उनचास चार, उनचास एक पचास, छः छप्पन। हाँ, सात सत्ता उनचास और चार तिरपन, ठीक है सही है। एक बार फिर से देख लो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर आया, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू में फोर ऐड करोगे फोर्टी सिक्स, और सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, और ये हो जाएगा बच्चा फिफ्टी थ्री। बस ठीक है, हो गया, ये सेवन आया। यानी हम कह सकते हैं कि जो पंद्रह का वर्गमूल है वो कितना आया, कितना आया भाई? देखो बच्चा ये आया थ्री पॉइंट एट सेवन, यही आया ना, बात समझ में आई ना? तो ये आपका हो गया पंद्रह का वर्गमूल। हम बात क्या कर रहे थे उस बात को तो खत्म ही कर दिए। हम ये बात कर रहे थे कि अड़तालीस नब्बे में क्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए, क्या जोड़ें कि पूर्ण वर्ग हो जाए। तेजपाल जी आ रहा समझ में? हाँ, अब देखो यहाँ पे समझो, अच्छे से समझो भाई। निशा जी आप केवल पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, और जो भी फालतू के कमेंट कर रहे हैं उन सभी लोगों को बोलना चाहता हूँ, मंजीत शाह ठीक है, आप भी पढ़ाई पे ध्यान दो। सभी को समझ में आया कि नहीं? इस तरह से वर्गमूल कर लोगे आप लोग। देखो मैं बताने वाला कुछ और था आज, लेकिन आप लोग कहीं और ले गए। हम्म, कल मैंने आप लोगों को गुणनखंड विधि से वर्गमूल बताया था, चलो आज भाग विधि से बता देता हूँ, फिर इसको बाद में बताऊंगा उस टाइप वाला। जाने दो, भाग विधि से वर्गमूल सीख लो आज, अच्छी बात है, चलो यही कर लो। आज काफी दिमाग डिस्टर्ब शुरू से ही था, काफी चीजें बदल गई। चलो अच्छा एक बात बताओ, पच्चीस का वर्गमूल अगर मैं बोलूं तब तो हर कोई कर लेगा बड़े प्यार से, लेकिन बच्चा तुम एक काम करो, इसका भी बता दो बाईस का वर्गमूल। चलो कोई बताएगा? ऋषभ भाई चलो जल्दी करो, ऋषभ भाई बताइए, जवाब दीजिए। प्रतिभा केसरवानी दस जोड़ेंगे, बिल्कुल सही है। अब मैं ये नहीं करने वाला हूँ इस तरह का सवाल, अब पहले भाग विधि से वर्गमूल ही बता देता हूँ, क्योंकि अभी बिना उसको आए ही आएगा नहीं, और फिर तुम लोग कहोगे मुझे समझ में आ नहीं रहा है, तो फिर मजा नहीं आएगी।
मंजीत जी बिल्कुल सही बता रहे हो, पच्चीस का तो पाँच आएगा, सबको पता है। हाँ चलो बाईस का बताओ कोई, बाईस का बताओ कोई भी, जल्दी करो फटाफट। ट्वेंटी टू का कितना आएगा? देखो आप सभी अगर ट्राई करोगे ना तो मुश्किल है नहीं, लेकिन ट्राई करोगे तब ना, नहीं ट्राई करोगे तो फिर बहुत मुश्किल है, काफ़ी मुश्किल है। ये ऐसा कैसे हुआ आज? इन लोगों ने कुछ ना कुछ किया था गड़बड़। चलो देखो यहाँ पे समझो, आप लोग समझने की कोशिश करो, ये कुछ ज़्यादा तेज है इस वजह से ऐसा हो रहा है। आ, अब मुझे आइडिया आया, चलो ठीक है, अब ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? हाँ आवाज़ मस्त आ रही ना एकदम? चलो अब ठीक है। अब अगर मैं तेज भी बोलूँगा तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। रुक जा भाई, अरे रुक जा यार। चलो अब ठीक है, आगे बढ़े फिर चलें हम लोग। हाँ कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को? अगर कोई समस्या है तो बता देना, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। चलो आवाज़ मस्त आ रही ना एकदम? ठीक है, आप समझिए, यहाँ पे नोट करिए आप लोग। बाईस का कोई बताया? बाईस का कोई बताया वर्गमूल? अच्छा आप लोग ये बताओ अड़तालीस का कितना आएगा? देखो सभी अगर इसको भाग विधि से करोगे तभी आएगा, क्योंकि गुणनखंड विधि से ये सब होने वाले हैं नहीं, गुणनखंड विधि से सब नहीं होंगे। देखो पच्चीस का वर्गमूल अगर हम करें, यही विधि लगा लो बच्चा, पच्चीस का ये लो, दशमलव बढ़ा के इनका जोड़ा बना लो, पच्चीस का भी वर्गमूल कर लो, गुणनखंड विधि से नहीं भाग विधि से कर लो पच्चीस का, देखो इसका कैसे होता है, और उसी अकॉर्डिंग अपना समझ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। चलो देखो हमें पता है कि हम ऐसे करेंगे, ये किसी भी नंबर को यहाँ पे लिखेंगे जिसका वर्ग करने पर इसके आसपास आए, ऊपर पाँच गया, ये घटाओगे जीरो आ गया, ये सब खत्म हो गया, तो इससे कोई मतलब ही नहीं है, यानी इसको जोड़ो या ना जोड़ो, ये चाहे भाड़ में जाए कोई मतलब नहीं, इसका आंसर आ गया पाँच। ये हो गया पच्चीस का भाग विधि से, कितना आसान है ना, बहुत आसान है, वेरी सिंपल सा है, इसमें कोई मुसीबत ही नहीं है। हाँ चलो अब देखो इधर साइड में फोर्टी एट का आ रहा है six point four, six point nine two. Kiran Maurya ji आप बताइए, आपने चीटिंग किया कि नहीं? ईमानदारी से बताना, झूठ नहीं बोलना। हाँ आपने कैलकुलेटर से किया कि नहीं? हाँ मुझे पता है कि बहुत से बच्चे मेहनत करते हैं, ऐसी बात नहीं है, तो बुरा मानने की बात नहीं, बस मैंने ऐसे पूछा है क्योंकि बहुत से गधे हैं जो तुरंत जैसे क्वेश्चन दो ना कैलकुलेटर से करके बता देते हैं पटाख। ज्योति विश्वकर्मा आ रहा समझ में? कुछ थोड़ा बहुत आ रहा है कि नहीं? दो चार अक्षर आ रहा है कुछ? अखिलेश जी एक सौ नौ का बताइए। बिल्कुल बताएंगे अखिलेश जी, एक सौ नौ का बताएंगे, लेकिन आप ध्यान से देखो। चलो।
तो पहले हम ट्वेंटी टू का करेंगे। ट्वेंटी टू का वर्गमूल मान लो कि हमें दो अंकों तक करना है। कितने तक करना है? दो अंकों तक, मतलब दशमलव के दो अंकों तक करना है। तो यहाँ पे हम दशमलव बढ़ा के और दो जोड़ा बनाएंगे। ये एक जोड़ा तो ये खुद ही है। अब देखो 25 का वर्गमूल आसान है, 16 का वर्गमूल आसान है, इसका चार बता दोगे, इसका पांच, लेकिन 22 का नहीं बता पाओगे इतना आसानी से। 22 का नहीं, 22 का जो आएगा दशमलव में आएगा, इतनी आसानी से नहीं आएगा। हाँ, अब कोई ऐसा नंबर बताओ जिसका वर्ग यानी स्क्वायर 22 आ जाए या 22 के आसपास आए, जरा सोच के बताओ। कोई भी ऐसा नंबर जरा सोच के बताओ क्या हो सकता है वो नंबर। हाँ, कोई भी, देखो समझो, सिंपल सा है बच्चा। इसमें अगर हम, हाँ भाई रुक जा, नंबर की बात करें तो पाँच का करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, वो हो जाएगा चार। चार का वर्ग अगर हम करें तो क्या आएगा, सोलह आएगा। अगर पाँच का करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, लेकिन पाँच नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे पाँच? क्योंकि पच्चीस ज़्यादा हो जा रहा है। अभी दस बजे क्लास है डीएलएड वाली ना, तो टाइम बीत गया, डिस्टर्ब हो गया था आज काफ़ी। चलो फटाफट कर लो, ये जोड़ लो, आठ हो गया, ऊपर चार बार गया। अब ऊपर दशमलव बढ़ाओ, इनको घटाओ, छः आएगा, ऊपर से एक जोड़ा उतार लो। अब देखो लगभग कितनी बार जाएगा, छः आठ का, सोचो आठ का भाग साठ में कितनी बार जाएगा भाई, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, लगभग सात बार जाता है ना। सात बार ट्राई कर लो, चलो आ, सात बार ट्राई करो। आज डीएलएड वालों का लेट होगा थोड़ा सा, पाँच मिनट, और वो गरियाएंगे भी। हाँ चलो देखो, सात बार ले जाएंगे तो ऐसे जाएगा ये, सात सत्ता उनचास, हासिल आया कितना चार, और सात अठे छप्पन, छप्पन चार साठ, ज़्यादा हो जाएगा। ज़्यादा हो जा रहा है कि नहीं हो रहा है भाई? सात सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर आया, और सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में फोर एट करो सिक्स हो जाएगा, सिक्स बार जाएगा। कितनी बार जाएगा? सिक्स बार जाएगा। नीतू कुमारी ज़्यादा हो रहा है, सचिन यादव जी ठीक है। देखो बच्चा सिक्स बार जाएगा बाबू, तो सिक्स सिक्स जा कितना होगा, थर्टी सिक्स। भाई गुणा करना तो तुम सब जानते हो, छियासी का गुणा छः में कर लो ना, रोका किसने है, इसको तो बचपन में सीखे हो ना, सभी सीखे हो ना। देखो यहाँ पे समझो, छः छक छत्तीस के छः हासिल आया तीन, और छः अठे अड़तालीस, तीन अड़तालीस दो पचास, एक इक्यावन, ये छः बार गया। हाँ इसको जोड़ लो, छः छः बारह और ये आठ एक नौ। अब हम इसका केवल दो ही अंक तक नहीं करेंगे, वन अंक तक लिख देते हैं, क्योंकि टाटा कुमारी बता रही, ठीक है। राम सहाय जी, ये ऊपर जो आता हुआ आंसर होता है याद रखना, फोर पॉइंट सिक्स आया, मैंने सिर्फ एक अंक तक किया है, दो अंक तक करोगे तो एक आध बार और जाएगा, नाइन वाइन लगभग आएगा समथिंग लोग बता रहे हैं। चलो क्या पढ़ेंगे, घनमूल।
देखो घनमूल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं आप जानते हो? क्यूब रूट। तो इसका बेसिक क्या होता है वो चीज पहले हम बात करते हैं। इधर साइड में आप ध्यान से देखो, जैसे अगर चिन्ह की बात करें तो चिन्ह में थोड़ा सा अंतर रहता है वर्गमूल से। जैसे अगर हमें इसका घनमूल निकालना है तो यहाँ पर तीन लिखा होना जरूरी है उसकी चुरकी पर, समझ रहे हो ना? समझ में आ रहा ना? पूनम कुमारी कमेंट आ रहा आपका, नेहा वर्मा आपका भी आ रहा है, और भैरा राम तुम्हारा भी कमेंट आ रहा बचवा। चलो समझो, चलो ठीक है, ये चिन्ह समझ गए ना कैसे होता है। अब साथियों घनमूल पढ़ने के लिए सबसे पहले हम लोगों को घन याद होना चाहिए, घन याद होना चाहिए। देखो बहुत आसान हो जाती हैं चीजें अगर याद होता है। जैसे इधर साइड में समझो, अगर हम आपसे बात करें, एकदम छोटी सी संख्या ले लें, मान लो मैंने ले लिया सत्ताईस, और हम इससे आपका इसका घनमूल पूछे सत्ताईस का, तो आप सभी बता लोगे क्योंकि ये बहुत ही छोटी सी गिनती है, सभी बता लोगे ना, क्योंकि बहुत आसान है ये, आसान हो जाती है अगर याद होता है। जैसे इधर साइड में समझो, अगर हम आपसे बात, आवाज वगैरह सब मस्त आ रही, कोई दिक्कत नहीं, मैं चेक कर रहा था। चलो तो ये हो जाएगा तीन। हम सबको पता है तीन कैसे हो गया, क्योंकि हमें याद है। क्या याद है? हमें ये याद है कि तीन का जो घन होता है भाई साहब वो सत्ताईस होता है। तो बाबू हो भैया हो, अगर इसका घन सत्ताईस होता है तो सत्ताईस का घनमूल तीन होगा, मतलब रिवर्स होता है। ऐसे जैसे आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जो लोग पढ़े हैं रिएक्शन वगैरह पढ़े हो कि नहीं, आ, ये होता नहीं इसमें ऐसे, और ये इसमें क्या होता है ऐसे, देखे हो कि नहीं, मतलब बराबर। तो उसी तरह से हमें क्या करना है, याद करके चलना है। आज हम आपको लिखवाएंगे घन पचास तक का, जिनको याद है उनके अपच नहीं होने वाली है, जिनको याद है वो सबसे पहले कमेंट करके बताएंगे हाँ मुझे आता है। हम देखते हैं कि पचास सौ लोग में आप सबसे पहले बता पाते हो कि नहीं, और अगर आप बता लेते हो तो हम मान लेंगे कि आपको याद है। चलो ठीक है, देखते हैं। चलो चलो स्टार्ट करें फिर। रेडी, सभी तैयार हो ना भाई साहब? चलो आ, इसको मैं इधर रख देता हूँ, ये दिख रहा है का? अबे भाई ना दिखो यार, तुम इधर हो जाओ, दिखना भी गड़बड़ है ना, दिखना भी गड़बड़। थोड़ा सा रुक जाओ दो सेकंड। चलो ठीक है, अब एकदम शुरू से आ जाओ फटाफट। वन, वन नंबर आप सभी जानते हो, वन का तो कोई बताने वाली बात ही नहीं है।
दो से शुरू करते हैं। दो का घन कितना होगा? जो सबसे पहले कमेंट करेंगे उनका नाम बोला जाएगा, इसलिए आप कोशिश करो सबसे पहले कमेंट करो और पहली नजर में बने रहो। चलो तो प्रिय साथियों, ये क्या है? संख्या है, और ये क्या है? उनका घन है, जिन्हें बोलते हैं क्यूब। ये याद कर लोगे तो आसानी हो जाएगी। चलो जैसे मैंने लिखा टू, संख्या क्या है? टू। अब टू का घन बताओ। चलो ये घन का मतलब तीन घात, कितना आएगा? हम सभी कर सकते हैं, बहुत आसान है, सिंपल है। देखो ये तीन घात का मतलब है कि इसको तीन बार गुणा करना है। क्यों भाई साहब, यही तो करना है ना बाबू, यही तो करना है ना। रविता कुमारी, नीतेश पटेल, श्रेयांश पटेल, चंद्रधर, अनुराधा, हर्षित पांडे, मनोज, संस्कृति जायसवाल। चलो ठीक है, तो दो दूना चार, चार दूना आठ। ये मैं सब नहीं करवाऊंगा कि सोचो कि हम सब यही करेंगे, दिन भर गुणा करेंगे, नहीं। इसकी हम आपको ट्रिक भी बता देंगे, लेकिन ट्रिक भी ऐसे आसान नहीं है घन की, उसमें भी बहुत बुझाना पड़ता है। देखो समझो। अच्छा दूसरी संख्या पे अगर हम चलें तीन, तीन का क्यूब कोई बताएगा सबसे पहले? जब मैं पूछूं तभी, पहले नहीं। देखो तीन का भी वैसे ही हो जाएगा, सेम टू सेम वैसे ही तीन का भी हो जाएगा। देखो यहाँ समझो, तीन का क्यूब का मतलब है तीन गुणा तीन और ये तीन, तीन त्रिका नौ और नौ का तीन में गुणा करो सत्ताईस। कुछ ऐसे गधे हैं ना, उनको ये लगता है कि तीन का घात तीन का मतलब होता है तीन त्रिका नौ, और वो क्या करते हैं, इसका मान नौ बता देते हैं। लेकिन ऐसे नहीं होता बच्चा। देखो ये तीन घात का मतलब है कि ये तीन बार गुणा होगा। तीन बार गुणा होने का मतलब ये है कि ये दोनों गुणा करके नौ आ रहा है, तो बगलिया वाला जो तीन है उसका भी करोगे तो सत्ताईस हो जाएगा। समझ गए ना आप हमारी बात को, समझ रहे हो ना? बस यही है सिंपल सा, इसमें कुछ नया थोड़ी है। आगे चलें। विशाल राठौड़, विशाल जी देखो उसी ऐप में है बाबू, ठीक है, एप्लीकेशन में है। और ये बात वाली क्लास तो है नहीं कि मैं आपको बताऊं यहाँ पे समझाऊं। नंबर पे इंक्वायरी करो दिन में, जिनको कोई इंक्वायरी करना है नीचे नंबर चल रहे हैं उन पे संपर्क करो। चलो तो आगे बढ़ते हैं। आ, दो का मैंने मिटा दिया मिस्टेक से, ये तीन का, चलो आ, ये लो मैंने लिख भी दिया, इसमें देर नहीं लगनी है। अच्छा चार का चलो फटाफट, क्यों थोड़ा जूम वूम कर रहा है का ये लाइट तो सारी चल रही है यार। चलो चार का।
चार का भी ऐसा ही कर लोगे, बहुत ही सिंपल सा है भाई। छोटू यादव बताइए कितना आएगा चार का? चौसठ। अभी ये गुड़ा उड़ा करने का क्या मतलब है भाई, ये लफड़ा मैं नहीं करने वाला हूं, मैं डायरेक्ट लिख दूंगा। चार का क्या हो जाएगा? चौसठ। लिख लो इसको, याद करना, जैसे बोलूंगा आपके जुबान पे रहना चाहिए, फट से उगल देना, समझ रहे हो ना। चलो पांच का याद रहना चाहिए, पांच का एक सौ पच्चीस। जैसे तुमको अपना नाम याद रहता है ना, कोई पूछे क्या नाम है बताते हो फट से, हमारा नाम विशाल पाल है, हमारा नाम हर्षित पांडे है, हमारा नाम श्रेयांशी है, गोलू है, मुकेश है, नंदनी है, प्रिया है। आपका सबका नाम याद रहता है ना भाई? हाँ, आज एक नया नाम आया है, बड़ा खतरनाक है, इनका नाम है लौन, पता नहीं क्या लिखा भाई, गैंग लगा के, चलो जाने दो, नहीं पढ़ेंगे। छठवां, इसका क्या होगा भाई? छह का कोई बताएगा? भारती लहरी जी बताइए, आप ही बताइए, बहुत देर में आए फुर्सत से। छह छक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होगा ना, तो इतना तो हो गया। हाँ इतना तो हो गया क्लियर कंप्लीट। छाप लो सभी, फटाफट छाप लो। परवेज आलम, संस्कृति जायसवाल, सभी को याद है? अच्छा एक बात बताओ, ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के, कितने तक याद है आपको? दस तक, बीस तक, पंद्रह तक, पचास तक, या एक को नहीं याद है? कुछ नहीं याद है। शर्माना नहीं, बिल्कुल दिल से बताना, कोई देख नहीं रहा तुमको, बिल्कुल जहां भी बैठे हो, जैसी स्थिति में बैठे हो, कोई नहीं देख रहा है। चलो बता दो कितने तक याद है? मनोज बघेल जी आप ही बता दीजिए, हरिओम सिलावत, हर्षित पांडे, सभी बच्चे बताइए कितने तक याद है? तो भाई कमेंट करने में इतना काहे शर्माते हो? हाँ इतना शर्माया ना करो, नहीं कुछ नहीं होने वाला है। फटाफट बताओ, जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी, फटाफट फटाफट, कितने तक याद है? रणविजय बता रहे दस तक याद है, ज्योति मिश्रा को दस तक याद है, रामफाल को भी याद है भाई, हाँ अनुराध अनुराधा को बीस तक याद है। अच्छा अनुराधा आप उन्नीस का बता दो जल्दी से, उन्नीस का बता दो जल्दी से, बता दिए, चलो ठीक है। तो ये मैं मिटाता हूं, इतना हो गया। अब चलो आगे बढ़ते हैं फिर। देखो कम से कम अगर आपको कंपटीशन का एग्जाम देना है तो ये मान लो कम से कम तीस तक तो याद ही करे रहो यार, कंपटीशन में जाना है तो तीस तक, और बाकी अगर पचास तक याद कर लो तब तो और अच्छी बात है। हाँ पचास तक अगर याद कर लो तब तो और सुंदर बात है। चलो देखो इसको याद करने से होगा क्या, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होता है, आप एग्जाम में बैठोगे, कहीं आपको मान लो घनमूल ही निकालने को आ गया, जैसे कि मान लो आपको याद है, क्या याद है कि 25 का जो होता है वो कितना होता है, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। क्यों भाई मैं सही लिख रहा हूं ना?
पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस होता है ना पच्चीस का। तो अगर आपको कहीं कोई इसका घनमूल करने को बोले तो तुम बिना करे फट से बता सकते हो पच्चीस होगा। क्यों? क्योंकि तुम्हें घन याद है। और अगर नहीं याद है तो फिर ऐसे हराई फंदाओगे, इसे ऐसे करोगे, हाँ काटो पीटोगे, गुणनखंड करोगे, अरे बहुत कुछ करोगे, टाइम जाएगा ना, टाइम वेस्ट होगा ना। और आजकल समय का जो है बहुत बड़ी कीमत है। समझ में आ रहा ना भाई सभी को? विनय कुमार आ रहा समझ में? चलो इधर आगे बढ़ते हैं फिर। अब अगला, ये तो हो गया आपका कितने तक, कितने तक हुआ? अभी तो मैंने शायद छह तक लिखा ना। चलो सात का बता दो सबसे पहले, देखते हैं कौन बताता है। संख्या सात, सात का घन कोई बताएगा? उसके बाद आठ में आ जाना, शर्माना नहीं बिल्कुल। हाँ चलो चलो, रेडी रेडी रेडी। बहुत अच्छे रणविजय जी, धन्यवाद। अब्दुल कलाम जी आ गए भाई, चलो बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। सैड स्टेटस, काहे को सैड हो बचवा तुम? हाँ भाग गई का? चलो देखो इधर, सात सत्ता उनचास सत्ते कितना, तीन सौ तिरालीस। क्यों सही है ना? देखो कैसे आया इधर साइड में समझ लो। हाँ ये सात गुणा सात गुणा सात, तीन बार गुणा कर लो, आएगा ना? बिल्कुल भाई बहुत अच्छे, वेरी गुड। नीतीश जी का आ गया, वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे पिंटू कुमार। चलो देखो उसी तरह से आठ का करोगे, आठ अठाई चौसठ अट्ठे पाँच सौ बारह होगा। फिर नौ में बढ़ चलो, ये याद करने के लिए लिखवा रहा हूँ, बाकी यहाँ पे मैं तमाशा नहीं कर रहा हूँ। जिनको नहीं याद है, नहीं पता, वो लिख लें। एक तरफ से स्क्रीनशॉट लेते चले, मैं सामने से हट जाता हूँ। ये लो, चलो मैं सामने से हट गया हूँ, लिख लो। याद होना चाहिए, रट लो इनको, तभी आएगा, नहीं आगे कुछ नहीं आएगा, फिर बहुत समस्या होगी, जान लो। इसलिए इन चीजों को याद कर लो आप। याद करने का ये मतलब नहीं कि बैठ के रटो काखा गागा की तरह, नहीं भाई, दो चार बार लिखोगे, एक्सरसाइज करोगे, आ जाएगा आराम से। इसका वर्गमूल करोगे, घनमूल करोगे। कुछ लोग सोच रहे होंगे इसका वर्गमूल तो होगा ही नहीं, होगा, दशमलव में आएगा, होगा, ठीक ना। रामफाल सरोज जी समझ में आ रहा है? अच्छा एक बात बताओ, आप लोग क्लास को लाइक क्यों नहीं किए भाई? क्योंकि मैंने कहा नहीं ना। हाँ मैंने कहा नहीं, आपने किया नहीं। देखो यार समझो, हम सारी कोशिशें कर रहे हैं जो भी हमसे हो रहा है आपके लिए। आप लोग की जिम्मेदारी है क्लास को लाइक करिए बिना बोले, और शेयर करिए अपने व्हाट्सएप के स्टेटस में। ये सैड स्टेटस प्यार वाला, रोमांटिक वाला, दिल तोड़ने वाला लगाने से कुछ नहीं होने वाला है, समझ रहे हो ना। मेहनत करोगे तभी कुछ होगा। इसको ले जाके लगाओ मैथ, आपके बाबू सोना भी पढ़ेंगे ना तो वो भी आगे बढ़ेंगे, उनकी बुद्धि खुलेगी, फिर आपको याद करेंगे, समझ रहे हो ना। चलो तो इसलिए क्या करो, सभी जल्दी से लाइक करके फटाफट शेयर करो।
जल्दी तर, तुरंत तुरंत तुरंत, तत्काल, फटाफट, देर नहीं। देखो यार, अगर आप लोग नहीं थोड़ा सपोर्ट करोगे ना, मजा नहीं आता, फिर अंदर से दिल नहीं करता। और बाकी तो आपको हम सारी क्लासें पढ़ा रहे हैं, यूट्यूब पे फ्री पढ़ा रहे हैं, पेड वाली क्लासें भी यूट्यूब पे चल रही फ्री। जल्दी से बस हो जाना चाहिए यार एक मिनट में। भाई बातें तो सुननी चाहिए ना यार, हम आपकी सुन रहे हैं, आपको पढ़ा रहे हैं, आप हमारी सुनो। ऐसा तो कोई बहुत बड़ा चीज मांग नहीं लिया कि हाँ अंगूठा दे दो मुझे द्रोणाचार्य की तरह, नहीं मांगा ना। चलो इसका कितना होगा? सात सौ उनतीस। कितना होगा? सात सौ उनतीस। क्यों, सही है कि नहीं? देखो कैसे होगा, ये तीन बार गुणा होगा, नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस। उसी तरह से बच्चा अगर दस का करोगे तो दस का क्यूब हो जाएगा दस दहम्मा सौ दहम्मा एक हजार। अच्छा एक बात बताओ, ये दस तक कितने लोग को याद है? सभी बोलो यस। दस तक कितने लोगों को याद है? बोलो yes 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 yes. झूठ नहीं बोलना, लेकिन झूठ बोले कौआ काटे, जान लो, याद रखा ना। देखो कुछ ऐसे नालायक हैं जो लाइक को बोलो तो डिसलाइक कर दिए, उनको ये नहीं पता है। देखो <coughs> देखो बच्चा, जो ऐसे अंगूठा नीचे को है उस पर क्लिक नहीं करना है, हाँ ये डिसलाइक है, जो ऐसे है उसको करना है। अब जो हमसे जलन या जीलियस रखने वाले लोग हैं वो इसको ही करेंगे, तभी कुछ नहीं होने वाला है, समझ रहे हो ना। लेकिन हाँ, अगर आप भूल चूक से कर रहे हो तो जो ऊपर को है उस पर क्लिक करना, अंगूठा ऊपर को, नीचे वाला पे नहीं, समझ गए ना। तो जो लोग ये गलती किए वो जाके सही कर लें फटाफट। और मुझे पता है कौन किया है, ये मत सोचना कि मैंने कर दिया इनको मालूम नहीं है, मुझे पता है वो कौन किया है। चलो तो जो किए उसको जाके सुधार लें फटाफट तुरंत। दस तक सभी को याद है ना? हाँ दस तक सभी को याद है? याद है ना? चंदन कुमार याद है ना भैया? विजेंद्र, किरण मौर्य। चलो अब आ जाओ ग्यारह पे। ग्यारह, ग्यारह का घन कितना होगा? देखो अब थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, याद रखना। कितना होगा? देखो समझो, ऐसे होगा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह, मतलब फाइनल में हम एक एक हल कर देते हैं। ग्यारह का स्क्वायर तो तुम जानते हो, जानते हो कि नहीं? ग्यारह का स्क्वायर जानते हो ना? एक सौ इक्कीस होता है, एक सौ इक्कीस ये कितना होता है बच्चा? एक सौ इक्कीस। इसमें ग्यारह से गुणा करोगे जब बच्चा बना तो ये हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। कितना हो जाएगा? तेरह सौ इकतीस। भारती लहरी जी बहुत अच्छे, ठीक है। रामा देवी, चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। लेकिन जो मैंने कहा वो लोगों ने सुना नहीं, जाने दो, ठीक है, रहो तुम जैसे वैसे हम भी। चलो बारह का कितना होगा?
इसको भी क्या करोगे, ऐसे लगा दोगे, हाँ, ये twelve into twelve into twelve, तो इसका तो कर ही लोगे। अच्छा मुझे एक बात बताओ जल्दी से फटाफट, हर कोई बताएगा वो क्या है, ये एक छोटकी संख्या का वर्ग कितना होगा। देखो मैं घन की बात नहीं कर रहा हूं, वर्ग की बात कर रहा हूं। कोई बताएगा एनीवन? खुशबू राजपूत जी, नाम तो आपका इतना बड़ा सा है, अब काम पता नहीं कितना बड़ा है भगवान जाने। दो चार बार और लिख लो, तीन बार तो लिखी हो, दो बार और लगा लो, यूट्यूब में तुम्हारा नाम ही दिखे। चलो देखो, इसका जो वर्ग है वो क्या होता है, 144 होता है। अब कुछ गधे 1728 बता रहे हैं, वो सब इकट्ठे बता दे रहे हैं। देखो समझो, 144 होता है, यानी ये दोनों का गुणा करोगे तो 144 आएगा, और इसका 12 से गुणा कर दो अलग से। हाँ भाई मैं तुमको निकालना बता रहा हूँ, कैसे आता है ये चीज बता रहा हूँ। तो ये कितना हो जाएगा, 1728। ये बात समझ में आई? एक चीज यहाँ से और ले लो, लगे हाथ फ्री में मिल रहा है, वो क्या है कि ये जो 1728 आ रहा ना बचवा, ये 1728 दिख रहा है, छुप तो नहीं रहा ना। इसका अगर तुम घनमूल करोगे, इसका घनमूल करोगे तो 12 आएगा, समझ गए ना। अगर 1331 का तुम घनमूल करोगे तो 11 आएगा। इसीलिए याद करवा रहा हूं कि तुमको याद हो जाए, ये सब करना ही ना पड़े, समझ रहे हो ना। संगीता नायक, मुझे मैथ में डायरेक्ट वकी गुना भाग नहीं आता है। देखिए जिनको भी नहीं आता है कोर्स ज्वाइन करिए, रेगुलर देखिए। अगर यूट्यूब पे पढ़ना है तो PVR study सब्सक्राइब करिए और डेली रात 9 बजे से लाइव आइए, फटाफट आइए लाइव, देर ना करिए। टाइम से जुड़ेंगे सब मिलेगा, पूरा मिलेगा, उम्मीद से ज्यादा मिलेगा। लेकिन हाँ रेगुलर देखोगे तब, ये नहीं कि भंडारे के जैसे प्रसाद लेने एक दिन आ गए, अगले दिन पता नहीं कहाँ चले गए। हम्म? और डेली तब मिलेगी क्लास जब चैनल सब्सक्राइब करोगे, नंबर नोट कर लोगे, नीचे चल रहा है स्क्रीन पर तब, ठीक है। चलो चंदन कुमार काहे परेशान हो बच्चा तुम? हाँ मिस्टर चंदन कुमार, तुमको कौन सा दर्द हो रहा है बता दो। तेरह का इसी तरह से करोगे थर्टीन, तो ये thirteen into thirteen into thirteen हो जाएगा। इसको भी सिंपल है, कर लोगे। चलो फटाफट बताओ, जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी। कितना आएगा? कमेंट वमेंट शो कर दिया करो भाई जिनका होल्ड होता है। आप श्रेयांश पटेल डेली आते हो? चलो ठीक है, कोई नहीं लाइव आएगा तो तुम चले जाना अपने मौसी के यहाँ, का यहाँ आए हो, जाओ। चलो देखो इधर इसको कर लोगे ना भाई, तेरह का क्या करना है, हमें पता है कि तेरह का जो ये स्क्वायर होता है वन सिक्स नाइन होता है, और फिर से इसमें क्या करेंगे, मल्टीपल कर देंगे। हाँ कर लेंगे ना, इक्कीस सौ सत्तानवे आ रहा है एक ए, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। कितना आएगा, इक्कीस सौ सत्तानवे, बिल्कुल बिना मेहनत के लिख लो। कैसे हुआ पता है? अरे बचवा तेरह का तुमको पहाड़ा आता है, तेरह नवैया कितना होता है? अरे तेरह दामा एक सौ तीस होता है, तेरह नवैया कितना होता है, एक सौ सत्रह, सही बता रहा हूँ ना? हाँ सत्रह का सात हासिल आया कितना, ग्यारह, और तेरह का छह में गुणा कर लो, मल्टीपल तो कर ही लोगे, इसमें बताना नहीं है। चलो देखो इधर फोर्टीन में आ जाओ, फोर्टीन काहे को भाई, देखो इधर साइड में समझो, फोर्टीन का करो, जल्दी करो फटाफट। अभी ट्रिक बाद में बताएंगे, ये बेसिक है, ये उनके लिए है जिनको मैथ नहीं आती है, जो सारी उम्मीदें छोड़ चुके हैं कि मुझे अभी कभी मैथ आएगी, ये उनके लिए है। जिनको आती है वो जाएं कुछ और करें। चलो तो फोर्टीन का इसी तरह से आप लोग कर लोगे, इसमें भी ऐसे ही है। इसका मतलब है कि fourteen into fourteen into fourteen आपको थ्री टाइम मल्टीपल करना है। लिख लो, याद किए रहना, ठीक है। हर्षित पांडे जी बहुत अच्छे, हरिओम सिलावत, कंचन मौर्य गलत है आपका, गलत है कंचन जी। चंदन कुमार बच्चा देखो अभी नहीं हो रहा ये, हाँ ठीक है। श्रेयांश पटेल जी आपने गेमर का नाम हटा के नाम लिख लिया, अच्छी बात है। देखो अगर आपका कोई बड़ा चैनल है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आप मत बदलो, लेकिन अगर चैनल वैनल नहीं है, फालतू का नाम बदले हो, कूड़ा करकट रखे हो, तो क्या मतलब। हाँ अगर आपके चैनल पे लाखों लोग हैं, दस बीस हजार लोग भी हैं, पाँच हजार लोग हैं, तो ठीक है मत बदलो, लेकिन फालतू का नहीं। चलो कितना आएगा, इक्कीस सत्तानबे के बाद सत्ताईस चौवालीस वालों का सही है, ठीक है। ब्रिजेंद्र जी ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है। चंदन कुमार को होल्ड कर दो तो कितना आएगा, सत्ताईस चौवालीस। इनको मजा आना चाहिए। अभी अक्षरा सिंह को लाके डांस करवाएंगे तब ये देखेंगे, हाँ तब मजा आएगा, है ना। इनको मजा नहीं आ रही बोल रहे हैं, मतलब कुछ अलग होना चाहिए, है ना, मजा आए जहां से। तो यहाँ पे मजा नहीं आएगी बच्चा, जिंदगी तुम्हारी ना मजे के चक्कर में सजा हो जाएगी, इसलिए देख लो जो हो रहा है। चलो ये क्या हो जाएगा, फिफ्टीन, फिफ्टीन का करोगे कितना आएगा, इसका कर लोगे ना सभी, कर लोगे ना। सत्ताईस चौवालीस वालों का ठीक है, प्रदीप जी आपका भी ठीक है, जूली प्रजापति जी बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे। भारती लहरी, छोटू, रंजन कुमार भाई, ये तैंतीस पचहत्तर वालों का सही है। इसमें सबसे पहले कौन बताया है, भारती, भारती लहरी एक दूसरी है भाई, भारती भट्ट दूसरी, मतलब इनका नाम है भारती भाटी। चलिए ठीक है।
इसका आएगा पंद्रह को पंद्रह में गुणा करोगे, फिर पंद्रह से करोगे, पंद्रह पंद्रह में कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है का, करके देख लेना जो भी होता है। फिर से पंद्रह से करोगे तो बच्चा ये तैंतीस पचहत्तर आएगा। कितना आएगा, थर्टी थ्री सेवेंटी फाइव आएगा। एक बात इसी पे लगे हाथ और ले लो, वो ये है कि अगर तैंतीस पचहत्तर का तुम घन मूल करोगे तो घन मूल करोगे बच्चा तो पंद्रह आएगा। ठीक है, समझ गए ना? हाँ समझ गए ना? रामा देवी ठीक है। रंजन कुमार, एके ने बताया था भाई, तो क्या करूं मैं, एके का नाम तो बोला था, एके तो बड़े पुराने स्टूडेंट हैं। चलो हो गया इतना, आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग फटाफट। चलो अब देखिए आप लोग ये बताओ मुझे, इतना याद कर लिया कि नहीं? चलो जल्दी से फट से बता दो, बारह का घन अभी अभी लिखा था, अभी अभी बारह का घन। मैं बहुत तेज बोल रहा हूँ क्या? हाँ थोड़ा मुझे लग रहा है तेज बोल रहा हूँ क्योंकि आवाज रेड के क्रॉस चली जा रही है। बारह का घन कितना आया था? ये चार हजार छियानवे कौन बता रहा है? अरे गधो मैंने नहीं लिखा अभी, अभी तो मैंने कुछ लिखा ही नहीं। चलो बारह का घन मैंने पूछा है तुम लोगों से, बारह का घन, अब चेंज कर दिया मैंने सिस्टम। रंजय कुमार ठीक है, मैंने घन पूछा, नितेश पटेल गलत है, गलत है। भारती लहरी ठीक है, रविता कुमारी तुम्हारा भी गलत है, किसी का भी नहीं सही है इसमें। ये जो तुम लिख रही हो ना, ये किसी संख्या का होता ही नहीं घन। हरिओम ठीक है भैया, ठीक है। श्रेयांश पटेल ठीक है। देखो इसका ये मतलब नहीं कि मैं लिखवा रहा हूं तो आगे का ही पूछूंगा, पीछे का भी तुमको याद रहना चाहिए। मैंने ग्यारह का मिटा दिया, नौ का मिटा दिया, इसका मतलब थोड़ी कि तुम भुला जाओ, नहीं, याद होना चाहिए। मतलब जैसे पूछा जाए तुरंत फट से बता दो। चलो सोलह का कितना होगा फिर भाई, सोलह का घन कितना होगा, याद कर लेना सभी। फोर जीरो नाइन सिक्स कितना, फोर जीरो नाइन सिक्स। देखो आता कैसे है, सिक्सटीन को सिक्सटीन में और फिर सिक्सटीन में गुणा करते हैं, हाँ जानते हो ना। सोलह छक्का छियानबे, हासिल आया नौ, सोलह एकम सोलह, सोलह नौ कितना होता है पच्चीस, दो सौ छप्पन होता है ना सोलह का वर्ग। तो इसमें क्या करोगे, सोलह से गुणा कर लो, ये बस हो गया फटाफट। समझ में आ रहा ना सभी को? आंसू जी आ रहा समझ में, कंचन मौर्य समझ में आ रहा है, ललिता कुमारी, संतोष वर्मा, सभी को समझ में आ रहा है ना? लिख लो फटाफट। तो सत्रह का लिख लो बच्चा, सत्रह का भी ऐसा ही कर लोगे, फोर नाइन वन समथिंग आएगा।
सभी छात्र चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आप लिख के कमेंट करिए क्या कर रहे हैं भाई, कुछ तो करिए ना। लाइक और सब्सक्राइब करें सभी फटाफट। सब्सक्राइब इसलिए कर लें जिससे अगली क्लास में भी जुड़ पाएँ और बिल्कुल फ्री मैथ सीख पाएँ। एक बात अपने दिमाग में रख लो जो नए छात्र हैं, अगर आपको मैथ नहीं आती, आपने सारी उम्मीदें छोड़ दिया कि मुझे मैथ कभी आएगी, तो आज से ये बात भुला जाओ, भूल जाओ, हाँ भूल जाओ मुझे मैथ नहीं आती। याद कर लो कि मुझे मैथ आएगी, पक्का आएगी, अच्छे से आएगी, समझ रहे हो ना? तो आएगा, पक्का आएगा, सभी को आएगा, लेकिन रेगुलर क्लास देखना, बिल्कुल जाना नहीं कहीं, ठीक है? यादव सरकार, भाई देखो यार, यादव की सरकार तो अभी आई नहीं है, तुम नाम पहले से काहे रख के घूम रहे हो? हाँ चलो कमेंट करोगे नहीं करोगे तो फिर इकट्ठे कमेंट कमेंट दिखेगा। चलो ठीक है भाई, इसको एकदम से ब्लॉक करो। ये हार्ड वीडियो वाला आ गया जो वही है चंदन, इसको आप परमानेंट हाइड कर दो एकदम से। चलो देखो सत्रह का क्या करोगे, इसका भी उसी तरह से होगा, फोर नाइन वन थ्री होगा। आप सबको पता है ना, पता है ना बच्चा? देखो चाहे जितनी आईडी तुम बना लो, मतलब गूगल तुम्हें ब्लॉक कर देगा, इतनी अधिक आईडी बना लोगे, लेकिन यहाँ तुम्हारा कमेंट नहीं दिखेगा अगर तुम सोचो कि हम कुछ गड़बड़ करें यहाँ पे, क्योंकि हम ऐसे नहीं तीन लाख लोग को मैनेज करते हैं, उतना सिस्टम है, समझ रहे हो ना? इसलिए अगर चुपचाप पढ़ो, अच्छे से पढ़ना है तो, नहीं पढ़ना जाओ कुछ काम धाम करो, समझ रहे हो ना? तुम्हारे जैसे रोज आते हैं कुछ ना कुछ, रोज आते हैं, रोज जाते हैं। चलो तो ये हो गया। एटीन का कैसे करोगे? देखो इधर साइड में एटीन का, एटीन का क्यूब, इसका भी कर लोगे वैसे ही सिंपल सा। देखो इधर साइड में करवा दे रहा हूँ, फिर यहाँ लाके लिख दूंगा ये। पहले तो आप लोग मुझे बताओ अठारह का वर्ग कितना होगा, जल्दी करो। अठारह का वर्ग कितना होगा? हरिओम बताए हैं, ठीक है, हरिओम जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। हरिओम ने सही बताया है, अट्ठावन बत्तीस आएगा, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है, वेरी गुड। एक एक का भी आ गया, ठीक है। कितना आएगा ये? फिफ्टी एट थर्टी टू। लिख लो फटाफट, नोट कर लो। और नाइनटीन का बता दो फिर लगे हाथ, बिल्कुल देर मत करो, चलो जल्दी करो, जल्दी करो। ये अड़सठ उनसठ आएगा, नीचे दिख रहा है तो ट्वेंटी का भी लिख लो, देर ना करो। देखो दो दूना चार दूना आठ होता है, ये आठ हजार आएगा। फटाफट इसको लिख लो। और एक बात सुन लो ध्यान से, आपसे विनम्र निवेदन है, जितने भी छात्र जुड़े हैं सभी को तीन मिनट का टाइम है, जाके इस क्लास को अपने व्हाट्सएप की स्टेटस में लगाएं, लिख दें, मैथ सीखिए शुरू से, और आज जो भी ग्रुप हैं आपके उनमें शेयर करके आ जाओ। पूरे तीन मिनट का टाइम है सभी के पास, जाओ जल्दी से इतना करके आओ भैया, ऐसे मजा नहीं आ रही। सौ से कम बच्चे होते हैं, खुद ही शर्म आती है कि ढाई लाख बच्चे हैं, अगर सौ बच्चे भी लाइव नहीं है तो क्या मतलब पढ़ाने का भाई। एक को परसेंट तो नहीं है यार। हाँ, एक परसेंट जानते हो कितना होगा? एक परसेंट का मतलब सौ में एक, मतलब एक हजार में दस। कहने का मतलब कि एक लाख पे सौ बच्चे लाइव होने चाहिए, एक लाख पे सौ, तो कम से कम ढाई सौ बच्चे अगर लाइव आएंगे तब जाके एक परसेंट होगा। तो भाई ढाई सौ नहीं मैं बोल रहा हूँ, सवा डेढ़ सौ लोग रहेंगे तब भी तो अच्छा है ना। हम मानते हैं कि सभी नहीं आ सकते हैं क्योंकि बहुत सारे रीजन होते हैं उसके, कोई कहीं बिजी है, किसी के यहाँ आज सुख है, किसी के यहाँ दुख है, कोई बड़े आफत में पड़ा है, किसी के मोबाइल में नेट ही नहीं है, हाँ, किसी की लड़ाई हो गई है फलाने से, उसमें लगा है, तो ढेर सारी बातें होती ना। हाँ, किसी का आपस में ही गड़बड़ चल रहा है। तीन मिनट का टाइम मैंने दिया है, आप सभी से निवेदन है जल्दी से शेयर करके आ जाओ तीन मिनट में। इकतालीस, अभी दो मिनट बचा है, दो मिनट बचा है। निवेदन है आप सभी से, हाथ भी जोड़ ले रहा हूं, अगर अभी नहीं शर्म आ रही तुम्हें तो जल्दी से शेयर कर दो, समझ गए ना। चलो जल्दी शेयर करके आ जाओ फटाफट, निवेदन है आप सबसे, फटाफट शेयर करके आ जाओ जल्दी से, और फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। ट्वेंटी तक हो गया है। लिंक देना नहीं आता हमें, देखो देखो जिनको नहीं आता मैं उनको बता दूं, मैं कैसे बताऊं तुमको। हाँ अरे भाई ये देखो इधर साइड में देखो, दिख तो रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है। आ, मैंने तीन मिनट का टाइम दिया है तो तीन मिनट में मैं सब कुछ बता दूंगा। इधर साइड में देखो ये दिख रहा है, हाँ कुछ दिखा कि नहीं? इसको कमेंट को हाइड कर दो बगल में क्रॉस पे। अब देखो यहाँ पे क्या दिखा है, कुछ दिख रहा है तुम्हें कि नहीं? इस पे क्लिक करो, शेयर, शेयर लिखा है S H A R E, और शेयर पे क्लिक करके फट से क्या करो, कॉपी लिंक पे क्लिक कर दो, लिंक कॉपी हो जाएगी, या फिर व्हाट्सएप पे सिलेक्ट कर दो, व्हाट्सएप पे चला जाएगा। जानते हो सब हो तुम लोग, बस मुझे परेशान करते हो। हाँ तुम्हारा मतलब है कि मुझे परेशान करो बस। चलो आगे बढ़े फिर चलें। अभी एक मिनट बचा है, पूरे वन मिनट बचा है। जो भी नहीं शेयर किए हैं फटाफट करके आ जाएं, फिर आगे बढ़े हम लोग। जल्दी करो, मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ इसको। चलो भाई देखो, आप लोग की भी कोई जिम्मेदारी होती है यार। अगर मैं रेगुलर आपको पढ़ा रहा हूँ हर दिन, तो आपकी भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप उसे निभाइए, सब कुछ बेहतर होगा। और अगर आप उसे नहीं करेंगे, नहीं करना चाहते हैं, तो फिर ये गड़बड़ है, फिर ये पूरी तरह से गड़बड़ है, ये जान लो। हाँ समझ गए ना? चलो तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। मैंने जूम कर दिया इसको, थोड़ा और अच्छा दिखेगा और मस्त दिखेगा। चलो।
हो गया, सभी कराए, पूरे तीन मिनट हो गए। उम्मीद करते हैं कि सभी लौट के आ जाएंगे। अब फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलो देखिए, कोई भी चीज मुश्किल नहीं होता है, बस उसके लिए होता है अभ्यास की जरूरत। अगर आप अभ्यास करते हो तो सब कुछ बेहतर होगा, मजा भी आएगा, समझ में भी आएगा। लेकिन हाँ, अगर हम एक दूसरे को समझ के चलेंगे, मतलब हम पढ़ाएंगे यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री, आप शेयर करोगे अपने सभी दोस्तों में और सबको दिखाओगे, खुद भी देखोगे, अपने सोना बाबू को भी दिखाओगे, और जिनके नहीं है वो दूसरे को दिखा दो, मतलब दोस्त वाली को। चलो देखो इधर, इस तक हो गया ना संख्या। अब इक्कीस पे आ जाओ, ट्वेंटी वन, इसका कितना होगा कोई बताएगा? हाँ, इक्कीस का कितना होगा? अट्ठावन बत्तीस बता रहे थे सभी अभी। ज्योति मिश्रा शेयर कर दिया, बहुत बहुत थैंक यू आपको। सविता जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद, सभी को दिल से धन्यवाद, ढेर सारा थैंक यू, इतना सारा थैंक यू जो किए, कितना, इतना सारा, इतना सारा। चलो देखो, ये twenty one into twenty one into twenty one, इसका करोगे कितना आएगा? बहुत बड़ी गिनती आएगी, नौ हजार के समथिंग आएगी। अब तो यहाँ जगह भी काफी नहीं बची है, मैं सामने से हट ही जाता हूँ, अगर इधर आता हूँ तो दिखता नहीं है क्योंकि मैंने जूम ज्यादा कर दिया ना, अब मुझे इधर खड़ा होना पड़ेगा। चलो कितना आएगा? नाइन थाउजेंड प्लस आएगा। क्यों? क्योंकि इक्कीस का जो वर्ग था वही आपने देखा था, लगभग इक्कीस सौ के आसपास था ना। हाँ, इक्कीस का जो वर्ग था वो कितना था? काफी ज्यादा था ना, बानवे इकसठ बता रहे हैं कोई। चलो श्रेयांश पटेल, दीपक, हरिओम, रविता और महतो क्रिएशन, ठीक है भैया, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड बच्चे। इसका होगा कितना होगा? Ninety two sixty one, ninety two sixty one. लिख लो फटाफट, लिख लो, छाप लो। चलो हो गया, आगे बढ़ते हैं अगला। देखो बाईस का कर लो। देखो कल से हम करवाएंगे आगे क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि रोज यही करेंगे, नहीं, आज लेकिन हम लिखवाएंगे, आज हम लिखवाएंगे क्योंकि ये जरूरी है। बाईस का कितना आएगा? छोटू यादव आप ही बता दो कितना आएगा। पूनम कुमारी आप भी किए हैं, चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अभी कुछ लोग गए हैं शेयर करने, अभी आए ही नहीं है। दस हजार छह सौ अड़तालीस कितना आएगा? दस हजार छह सौ अड़तालीस। हाँ समझ में आया ना, कितना आएगा? दस हजार छह सौ अड़तालीस। जूली प्रजापति जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए तेईस का लिख लो। आपको एक ट्रिक बता दें क्या? ट्रिक से करोगे आप लोग? देखो एक ट्रिक बता दे रहा हूँ छोटी सी, लेकिन आ, और ज्यादा उस पे क्वेश्चन मैं अभी नहीं करवाऊंगा। पहले अच्छा कुछ लिख लो तब करवाते हैं। लिखो।
Twenty three into twenty three into twenty three. देखो वो दस हज़ार आया, ये लगभग बारह हज़ार के समथिंग आएगा। कितना आएगा भाई? आकांक्षा राजावत जी बताइए कितना आएगा? ये बारह हज़ार एक सौ सड़सठ के लगभग आएगा। क्यों, सही बोल रहा हूँ कि नहीं? एक बार मैं सामने आता हूँ तो अक्षर छुप जाते हैं, इसलिए मुझे खुद ही छुपना पड़ेगा कि आपको अक्षर दिखे, हम दिखे या ना दिखे। दीपक कुमार जी आ रहा कुछ समझ में? देखो बच्चा अभी डीएलएड वाली भी चलवानी है। हाँ चलो ठीक है, तो चौबीस का लिख लो, टाइम लगता है लिखवाने में। चौबीस का करो फटाफट, तेरह हजार आएगा लगभग, तेरह हजार आठ सौ चौबीस। इसी तरह से पच्चीस का लिख लो बच्चा, पच्चीस का वही जानते हो जो पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस आया था। हाँ कितना आया था? पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस। इस तरह से आज हमने आपको क्या किया, लिखवा दिया पच्चीस तक का घन। अब याद करके आओगे तो अच्छी बात है, नहीं याद करके आओगे तो फिर भगवान ही मालिक है आपके। हाँ जो भी मानते हो भगवान अल्लाह, तो इसलिए क्या करो, याद करके आओ ये सब, तभी अच्छा आएगा, तभी मजा आएगा। याद नहीं करोगे तो बिल्कुल मजा नहीं आने वाला है। समझ गए ना? चलो मिश्रा, श्रेयांश पाल, चलिए सब कुछ मस्त चल रहा है। तो आप पहले सवाल का जवाब दो, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ना? बोलो दिख रहा है कि नहीं? स्क्रीन पे जो प्रश्न दिख रहा है आप उसमें पहले प्रश्न का जवाब दो। चलो फटाफट सभी बच्चे, स्क्रीन पे जो प्रश्न दिख रहा है उसमें से फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब दीजिए। ये देखिए ऑप्शन भी है आपके सामने, क्वेश्चन मैंने नीचे कर दिया। चलो फर्स्ट क्वेश्चन का जवाब दो, क्या होगा कोई बताएगा? Zero point zero one upon zero point one plus zero point one upon zero point zero one, क्या होगा इसका आंसर भैया? चलो बता दो फटाफट कितना आएगा। अरे एक बार कोशिश कर लो गधू, क्या जाता है तुम्हारा कोशिश करने में। हाँ कुछ शर्मा रहे हैं ऐसे जैसे लग रहा है नहीं नहीं ससुराल में दुल्हन आई है, मुखड़ा दिखाने में शर्म लगती ना, बस वैसे इन लोग को लग रही, बहुत ज्यादा लग रही। चलो देखो इधर साइड में अर्पित त्रिपाठी वन में भी, विशाल शर्मा टाइम पास मत करो बच्चा, तुम देखो ना, निकल लो यहाँ से, जल्दी से निकल लो भाई, इनको ब्लॉक कर दो तो पाँच मिनट के लिए, उसके बाद ये हो सकता है एकदम से चले जाए तो अच्छी बात है। हाँ क्योंकि जिन्हें हमारी बातें नहीं पसंद, हमारा काम नहीं पसंद, उनको हम बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। अच्छा लगे देखो, ना लगे ना देखो भाई, मैं तो कोशिश कर रहा हूँ पढ़ाने की, क्वेश्चन स्क्रीन पे दिया हूँ। अरे नालायक तुम उत्तर तो बताओ कम से कम, तुम्हें आ ही नहीं रहा है, उत्तर तो नहीं बता रहा है, टाइम पास लग रहा तुम्हें। हाँ क्वेश्चन स्क्रीन पे है, उत्तर नहीं दिया गधा अभी तक। सवाल तो दिख रहा है तुमको शुरू से ही ना। सबसे पहला जवाब ए के ने बताया है वन का वी. ये वी क्या है भाई, यहाँ तो वी कोई ऑप्शन ही नहीं है, गलत है तुम्हारा, एकदम बिल्कुल गलत है। और कोई बताया? हर्षित पांडे बता रहे हैं डी। ठीक है भाई हर्षित जी, अर्पित त्रिपाठी, हर्ष गेमिंग, श्रेयांश, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, मैंने इसका आप सभी से आंसर पूछा था, बहुत से लोगों ने कोशिश किया, बहुत से लोगों ने नहीं किया। जिन्होंने किया उनको भी धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया ना उनको और बड़का धन्यवाद। चलो।
लाइक ट्वेल्व। आज हम लोग पढ़ेंगे क्यूब रूट। वो तो मैं क्वेश्चन वैसे दे दिया था, अभी मैं इसको हटा दे रहा हूँ। आज हम लोग पढ़ेंगे क्या? क्यूब रूट। आप सभी घनमूल के बारे में परिचित हो चुके हैं, इसके पहले मैंने कई बार पढ़ाया है और उम्मीद करते हैं कि आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा, है ना? प्रीति राज जी समझ में आ रहा है? कंचन मौर्य, ठीक है, अच्छी बात है। तो मैं तब तक लिख रहा हूँ, आप दूसरा सवाल भी देख लो इसमें स्क्रीन पे। चलो सेकंड का भी जवाब दे दो, फिर इसी में लगे हाथ। चलो कोशिश कर लो तो अच्छी बात है, बाकी तो मैं अपने टॉपिक पे चल ही रहा हूँ। जो टॉपिक हमें पढ़ाना है आज वो पढ़ाना नहीं था, वो तो मैंने पूछ लिया डिफॉल्ट में ऐसे ही। घन मूल, तो घन और ये आ, मूल नहीं, पहले संख्या लिखो। सेकंड का जवाब कोई बताएगा? भाई दो क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहे हैं तुम्हें ना, मुझे भी दिख रहे हैं क्योंकि मैं भी पढ़ रहा हूँ। ये देखो कितना आएगा क्वेश्चन नंबर सेकंड का जवाब कितना आएगा बच्चों, जल्दी बता दो, फटाफट बता दो फटाफट। चलो देखो इधर साइड में। हाँ तो हम बात कर रहे थे घनमूल। आखिर घनमूल होता क्या है, आप लोगों ने कभी सोचा है? बिल्कुल सोचना भी मत, उसका कोई मतलब भी नहीं है। जो मतलब की बात है वो देखो इधर साइड में। चलो साथियों, जैसे ये क्वेश्चन है, चिन्ह तो कल मैं बताया था, बाकी चीजें मैं कल बताया था। एकदम छोटा सा आठ, आपको पता है, इससे परिचित हो आप सभी, क्योंकि आप सभी कक्षा आठ में पढ़े भी हो, आठवीं क्लास पढ़े हो ना सभी? हाँ सभी पढ़े हो ना भैया? चलो बीरबल कुमार, पंकज वर्मा, मोहम्मद अशफाक जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। देव दुबे, चलो इसको मिटा देते हैं, हटा देते हैं स्क्रीन, क्वेश्चन जाने दो, इसका कोई मतलब नहीं। अब चलो मतलब पे आ जाओ, क्वेश्चन मैंने हटा दिया। चलो देखो इसका क्या करना है, हमें घनमूल निकालना है। घनमूल कैसे करेंगे देखो इधर साइड में समझो। सबसे पहले दिए हुए नंबर का हम फैक्टर करते हैं, फैक्टर मीन्स गुणनखंड करते हैं, और इसे आप सभी बचपन में ही पढ़ लियो, मैंने सिखाया है। हाँ गुणनखंड क्या होता है सभी जानते हो। देखो तो दो से इसको काटोगे, आपको पता है दो चौक आठ, फिर से दो से काटोगे दो दूना चार, और फिर से दो से दो एक कम दो। इस तरह से इसके जो फैक्टर होते हैं आठ के, वो कितने हुए हैं आप देखो, तीन टाइम आया है दो। और भैया घन मूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं, आप समझ रहे हो कि नहीं? घन मूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं, पेयर बनाते हैं, मतलब खुद दोनों प्राणी और वो भी साथ में, वो मतलब आप समझ रहे हो ना। अभी तो माननीय न्यायालय का भी फैसला आया था कि वो जो वर्ड है ना वो वैध है, अवैध नहीं है, मतलब चल सकता है। चलो देखो इधर समझो, एक पेयर बन रहा है, इसमें से एक दो बाहर निकल जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कितना, दो। बात समझ में आई ना? लेकिन मुसीबत वहां पे बनती है जहां पे ये पेयर नहीं बन पाते हैं तीन तीन के।
समझ रहे हो ना सभी? प्रतिभा केसरवानी जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है। चलिए देखिए इधर साइड में, हाँ बच्चे चलो कम से कम आप अच्छा तो सोचे। देखो इधर साइड में ये हो गया, लेकिन अच्छा एक बात बताओ, अगर इसका वर्गमूल निकालते तो क्या होता? क्या आप जानते हो? जरा एक बार सोच के बताओ, अगर इसका हम वर्गमूल करते तो क्या होता? एक मिनट सोचो। देखो है तो बहुत बेसिक, क्योंकि हमारी क्लास ये उन्हीं के लिए होती है जिनको मैथ नहीं आता है। कुछ ऐसे भी गधे हैं जो सोचते हैं कक्षा पाँच वाले पढ़ा रहे हैं, ये कक्षा पाँच वाले को नहीं, कक्षा पाँच में पढ़ने वाले बच्चों के मम्मी पापा को पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हो ना? क्योंकि वो कहीं पढ़ने नहीं जा सकते हैं, अध्यापक बनना चाहते हैं, घर बैठे बहुत मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनकी मुसीबत है, ऐसी बीमारी है किसी से शेयर नहीं कर पा रहे हैं कि मुझे मैथ नहीं आ रही, छोटी छोटी चीज़ें नहीं आ रही, अगर जानेंगे तो उनके बच्चे भी हंसेंगे, इस वजह से वो किसी से बता ही नहीं पाते हैं, तो उनको हम पढ़ाते हैं, समझ रहे हो ना? PVR Study में जितने भी स्टूडेंट जुड़े उनमें अधिकांश सब अठारह से अट्ठाईस से लेकर चालीस साल तक वाले, उनको पढ़ा रहे हैं। चलो देखो यहाँ पे अब कैसे करोगे, ये जरूरी है बताना क्योंकि बहुत से लोगों के कमेंट आते हैं। ये तो हो गया, अब क्या करोगे, हमें क्या करना, वर्गमूल। देखो दोनों में अंतर है, अगर आप ध्यान से देखो तो ये और ये में अंतर है, क्वेश्चन ये भी है, वो अंतर क्या है आपको शायद नहीं दिख रहा होगा, कोई बताएगा इसमें और इसमें क्या अंतर है जो मैंने लिखा है? कोई अंतर दिख रहा है क्या आपको? कोई अंतर दिख रहा है? मैं बता दूं क्योंकि टाइम नहीं ज्यादा। इसमें देखो बच्चा तीन है इसकी चुरकी पर और इस पे कुछ नहीं है। हाँ, इसकी चुरकी पर तीन लिखा, इस पे कुछ नहीं लिखा। अगर इस पे कुछ नहीं लिखा इसका मतलब इसका वर्गमूल निकालना है, लेकिन अगर यहाँ तीन लिखा है तो ये साइलेंट रूप में आपको बोल रहा है कि इसका घनमूल निकालना है। आप समझ रहे हो ना? बाकी अगर घनमूल लिखा जाए तो अच्छी बात है। चलिए देखिए इधर साइड में, अब समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। इसमें भी सेम टू सेम वैसे ही करते हैं। ये देखो इधर साइड में जैसे तीन बार आया था ऐसे कर लिया। इसमें पेयर दो दो का बनता है, अपना दोनों प्राणी बस, बाकी तीसरा नहीं। इसमें दोनों प्राणी के साथ वो भी रहता साथ में, समझ रहे हो ना? कुल मिला के तीन पेयर बनता है, जो समझने वाले वो समझ गए और जो बच्चे हैं उनको समझना भी नहीं है। चलो तो इसमें कितना बन रहा है, एक जोड़ा बन रहा है ना, तो जो जोड़ा बन रहा है उसको बाहर निकाल दोगे, ये हो गया आजाद हो गया। और भाई इनका कोई जोड़ा है नहीं, अकेले बेचारे थे, क्या करेंगे, ये वर्गमूल के अंदर में ही रहेंगे। इस तरह से ये इसका आंसर होगा। बात समझ में आई ना? संख्या वही है, उत्तर अलग अलग है क्योंकि कार्य अलग अलग हो रहा है। ये घनमूल है, ये वर्गमूल है, और ये ये भैया दोनों में कॉमन है, ये नारद जी हैं, ये सबके बीच में रहते हैं। मतलब फैक्टर वैसे ही करना है, उसमें कोई अंतर नहीं है, समझ रहे हो ना? फैक्टर वैसे ही करना है। दीपक चौहान, राधे कृष्णा, ठीक है भैया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। सभी समझ पाए ना? तो एक बार मैं अपनी आवाज सुन लूं।
मतलब फैक्टर वैसे ही करना है, उसमें कोई अंतर नहीं, समझ रहे हो ना? चलो आवाज हमारी सही आ रही है, इसका मतलब तो ये था घनमूल। घनमूल की शुरुआत यहीं से होती है, क्योंकि सबसे छोटी जो संख्या होती है पूर्ण घन, वो क्या होती है बताओ? चलो सभी बताओ, सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या क्या होगी? चलो जल्दी करो, फटाफट बता दो सभी। What is the smallest perfect cube number? English में तो भाई ऐसे बोलेंगे ना, मुझे भी कुछ कुछ आने लगा है। पूनम कुमारी जी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं हम, बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपके जैसे स्टूडेंट देखते हैं कम से कम। चलो चलिए, आ रहा ना सभी को समझ में? रणविजय सिंह देखो बच्चा, जितना मेहनत तुम कमेंट करने में कर रहे हो ना, स्टाइल में बढ़िया मेकअप वेकअप लगा के, उतना दिमाग तुम पढ़ाई में लगा लो बच्चा। हाँ समझ रहे हो ना, सीधा सीधा बात लिखो तब भी अच्छा लगेगा। सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, मैंने पूछा सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या, देखो जो चार बता रहे हैं भाई, सबसे सही जवाब है और सबसे पहले जो आया वो है एक ए का, और प्रतिभा केसरवानी का भी सही है, प्रतिभा केसरवानी का भी सही है। विशाल शर्मा तुम आ गए फिर, चलो ठीक है, आप शांति से पढ़ना, अच्छी बात है। सबसे छोटी जो पूर्ण घन संख्या है बचवा वो आठ है। जो लोग चार बता रहे हैं वो ध्यान दें, अगर तुम चार का घनमूल करोगे ना बच्चा तो इसका घनमूल नहीं होगा, करके देखो दशमलव में आएगा, फिर थोड़ी कहानी बड़ी हो जाएगी, मैं अभी बताऊंगा नहीं इसको, ठीक है। तो ये सबसे छोटी क्या है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है, आप ये बोल सकते हो, हाँ पूर्ण वर्ग संख्या है सबसे छोटी। और ये सबसे छोटी क्या है, पूर्ण घन संख्या, क्योंकि इसका घनमूल दो होता है और इसका वर्गमूल दो होता है। आप समझ रहे हो ना, इसके पीछे जितने हैं वो ना तो पूर्ण वर्ग है ना पूर्ण घन है, वो सब पार्टी से बाहर है। जैसे तीन हो गया, दो हो गया, एक हो गया, और शून्य की तो यहाँ कोई बात ही नहीं है, उसकी कोई औकात ही नहीं है रुकने की, समझ रहे हो ना। तो याद रखना सभी, सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या कंपटीशन में पूछ लिया जाता है, अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछ लिया जाता है, बड़े बड़े एग्जाम में पूछ लिया जाता है, लोग खोपड़ी पकड़ के बैठ जाते हैं और गलत करके आ जाते हैं। सबसे छोटी पूर्ण घन संख्या आठ, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या चार, समझ गए ना। अच्छा एक बात बताओ, एक और भी क्वेश्चन ऐसे आता है इसी तरह का, कौन सी ऐसी संख्या जो सम भी है और अभाज्य भी है? बहुत रियर केस में ये बनता है, एक ही है, बाकी और कोई संख्या ऐसी है नहीं कि जो सम हो और अभाज्य हो, समझ रहे हो ना। मैंने कई बार बताया है, उसी तरह से है जैसे रावण की नगरी में विभीषण, हाँ सब वहां रावण की पूजा करते थे और वो प्रभु श्री रामचंद्र जी की पूजा किया करते थे, बिल्कुल वैसे ही थे अकेले, है ना, बस वैसे ही।
छोटू यादव, और भाई छोटू ठीक हो? अच्छा मुझे एक बात बताओ, बुरा मत मानना, क्या आप सच में छोटे हो या फिर आपका नाम ही छोटा रखा गया है? हाँ, ये घर वालों की बहुत बड़ी कमी है, नाम छोटू रख दिए, अब बच्चा बड़ा हो गया तभी लोग छोटू ही बोल रहे हैं, अंदर अंदर तो जल रहा है, गाली भले दे रहा है लेकिन क्या करें, नाम ही ऐसा है। चलो देखो इधर, अब अगला नंबर सत्ताईस, क्योंकि हमें एकदम शुरू से सीखना है, क्योंकि हमें एकदम जीरो से आपको सिखाना है, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, हाँ सिखाना तो जीरो से है। और आपके जो भी साथी हैं पढ़ने वाले, सबको बता दो कि PVR Study में बिल्कुल फ्री क्लास चल रही रात के नौ बजे से लाइव, और ये वीडियो बाद में नहीं देख पाएंगे कतई, कल तो पक्का नहीं देख पाओगे, जो लाइव में आए सिर्फ वही पढ़ेंगे। तो बड़े चालाक बनते हैं ना, बाद में आके डाउनलोड कर लेते हैं चुपके से चोर जैसे, हाँ हम बेवकूफ़ हैं आके चिल्लाते हैं फाए फाए यहाँ पे। चलो देखो लाइव के टाइम पे आओ पढ़ो। चलो इसके फैक्टर करेंगे, गुणनखंड करेंगे, ये तीन नवा सत्ताईस, तीन त्रिक का नौ और तीन एक कम तीन। जिनको नहीं पता ये फैक्टर क्या है ना, मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया, वहां से जाके पढ़ लो, पिछली क्लास में पढ़ाया, वहां जाके पढ़ लो फैक्टर क्या है। उसके बाद यहाँ पे आ जाओ, अब थोड़ा सा लेवल बढ़ेगा, ऐसा नहीं कि हम ये तीन पाँच करेंगे दिन भर, अभी बड़े क्वेश्चन देंगे ना तो बैठ जाओगे। चलो देखो, सविता भाटी, ठीक है, बहुत अच्छा, धन्यवाद आपको। बाबूराम चौहान, मजा आ रही ना बच्चा? इनमें तीन तीन का पेयर बनेगा, तीन का जोड़ा बनेगा, एक जोड़ा में से एक गिनती यहाँ आएगी, ये आंसर हो जाएगा। ये हो गया ना। अच्छा इसी तरह से आप लोग एक और कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट जा रहा हूँ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। सीमा तिवारी बोल रही हैं आज बहुत अच्छा दिख रहा है। हाँ बहुत, हमारे ऐसे भी पुराने स्टूडेंट हैं जो बड़ी मुसीबत में जिए पले हैं। हाँ जैसे होता नहीं, कुछ बच्चे होते हैं जैसे किसी माँ बाप के मान लीजिए पेरेंट्स के चार बच्चे हैं, तो जो सबसे बड़े हैं छोटे बड़ी मुसीबत में पले होते हैं, बाद में थोड़ा चेंज हो गया सिस्टम, हाँ लोग मजे में आ गए, जो नए वाले बच्चे हैं तो मुसीबत नहीं समझते हैं, तो बस वही हाल है। PVR Study में जितने भी लगभग एक लाख स्टूडेंट हैं वो बड़ी मुसीबत में हमारे साथ रहे हैं, क्योंकि पहले दिखता भी नहीं था ऐसा, हमारी स्क्रीन रहती थी, आज तो बहुत कुछ बदल चुका है, हमें लग रहा है ये भी उसी में से है। अच्छा ये बताओ, इसमें तीन थी शून्य बढ़ा दिया, अब क्या होगा? सोच के बताओ क्या होगा। इसमें मैंने तीन जीरो बढ़ा दिया, अब क्या होगा? कोई बताएगा? दीपक चौहान जी बताइए, रणविजय सिंह, छोटू भाई, अवनीश सिंह, प्रतिभा केसरवानी। अभाज्य वाले क्वेश्चन का आंसर दो है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या सम और अभाज्य संख्या दो है, दो दो टू, वन के बाद टू। चलो।
समझ में आ रहा आज? सबका टाइम आता है, हमारा भी आ गया। नहीं भाई अभी नहीं आया। वो कौन सा मैंने बताया था ना वो लाइन स्टार्टिंग में, बहुत सी जीत बाकी है अभी, बहुत से हार बाकी है अभी, बहुत से जीत बाकी है, बहुत से हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले थे एक नई मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना है मेरे साथियों, अभी तो उस मंजिल की पूरी किताब बाकी है। तो अभी टाइम नहीं आया, अभी बहुत टाइम है आने में। चलो यहाँ भी तीन जीरो बढ़ा लो, इसके गुणनखंड करो, ठीक। मैंने सही लिखा था ना, तीन नौ सत्ताईस। फिर से काटेंगे, आ, तीन तरीका नौ, फिर से काटेंगे। क्यों सही है जा रहा है कि गड़बड़ हो रहा है ये? हाँ दीपक चौहान, प्रतिभा केसरवानी, अकबर अली। देखो हाँ इसमें थोड़ा जुगाड़ बता देते हैं आपको, क्योंकि हमारे इंडिया में बहुत कुछ जुगाड़ से ही होता है। हाँ बहुत सारे बड़े बड़े काम जुगाड़ से हो जाते हैं इस देश में, तो इसको सब मत करो, जुगाड़ समझ लो। देखो तुम जुगाड़ समझ लो बच्चा, इसको तो मिटा देते हैं, जाने दो। आजकल नेताओं की कुर्सी भी जुगाड़ से चल रही है। यहाँ पे बात करेंगे तो हमारे पास हर पार्टी के स्टूडेंट हैं और वो कुछ गरियाने लगेंगे, कुछ भाग जाएंगे, कहेंगे ये तो फलानी पार्टी का है। हाँ तो इसलिए वो बात नहीं करते हैं, मतलब की बात ये करते हैं, आपको जुगाड़ बताते हैं। देखो इधर जुगाड़ ये है कि जैसे सत्ताईस आपने देखा, इसका घनमूल कितना आया था? तीन आया था, आया था ना। अगर इसके साथ में तीन जीरो बढ़ गया, कितना जीरो? तीन जीरो, तो हमें यह पता है इसमें तीन तीन का जोड़ा बनता है। जैसे अगर एक हजार में है, इसका घनमूल करना है तो इसका क्या होता है बच्चा? दस होता है। क्या होता है? दस। तो अगर इसका घनमूल तीन है तो इसका घनमूल क्या होगा बचवा? देखो सत्ताईस का तो तीन हो जाएगा, और जो तीन थी सुनना है ना, उसका एक जोड़ा बनेगा, एक जीरो बढ़ जाएगा, इसलिए यहाँ क्या हो जाएगा? तीस। जुगाड़ समझ गए ना? विशाल यादव जी गुड इवनिंग, बहुत अच्छी टाइम पे आए हो। समझ में आया? बुझा उझा रहा भाई बिहारी लोग? हम्म अरे भाई यूपी वाले तुम लोग के कुछ समझ में आता है ना? अब देखो ये हो गया, एक और जुगाड़ वाला देखो, एक और देखो जुगाड़ वाला, क्योंकि हर चीज आपको पढ़ना है, बेसिक तो पढ़ना ही है, लेकिन थोड़ा बहुत जुगाड़ भी होना चाहिए। देखो समझो अगला, सभी जवाब देना। एक ये है बच्चा, जैसे मैंने आठ लिखा था ना अभी, आठ का घनमूल सभी जानते हो, जानते हो ना? तो चलो फिर लगे हाथ, इसको भी कर लेते हैं। ये आठ था, आठ का घनमूल होता है दो, कितना होता है? दो। और अगर आठ के बाद में तीन शून्य बढ़ा दे तो भैया आठ का घनमूल तो दो हो गया बचवा, और जो तीन थी शून्य था ना उससे एक शून्य बाहर आ जाएगा और ये बीस हो जाएगा इसका आंसर। बोलो सही है कि नहीं? सही है कि नहीं भाई? देखो अगर मैं सिर्फ पढ़ाऊंगा तो बच्चे रुकते हैं, मुझे पता है। अगर मैं बातचीत किया, कमेंट पढ़ा, सब भाग जाएंगे, तो मैं कमेंट पढ़ूंगा ही नहीं काहे को। हाँ, जैसे रोगी के मन भावे वैसे वैद्य बतावे, जानते हो कि नहीं? तो बस चलो फिर आगे बढ़ते रहो। ये मैं टेक्निक बता रहा हूँ जुगाड़, जिनको याद करवाया था वर्गमूल घनमूल उनके लिए है, और जिनको नहीं याद है भाई तुम भी कुछ मेहनत करो यार, हाँ नहीं तो शादी ब्याह ना हो जो जुग चलता है आजकल। देखो इधर जैसे हमारा नहीं हो रहा है, इधर देखो अगला तीन तरीका नौ तरीक सत्ताईस, चार चौका सोलह चौका चौसठ, चलो चौसठ, इसका कितना आएगा चलो बताओ। देखो अरे वो मजाक में बोल रहे थे, हो रहा है भाई मुझे करना ही नहीं, चलो बेइज्जती इतनी बड़ी नहीं। कितना आएगा? चार ना आएगा कि नहीं आएगा ना? तो अगर हम ये चौसठ लिखें और इसके बगल तीन शून्य बढ़ा दें और बोलें चल बच्चा इसका बताओ, तो कितना आएगा? देखो सीधी सी बात है, इसका तो हो जाएगा चार, हाँ, और ये जो तीन थी शून्य है ना इससे एक जीरो बढ़ जाएगा, इसका हो जाएगा चालीस। बोलो सभी को ये जुगाड़ समझ में आया कि नहीं? हाँ श्रेयांश पटेल आ रहा समझ में? रंजन कुमार, अंकित, हरिओम, भाई तुम लोग क्लास को लाइक कर नहीं कर रहे बाबू, हाँ कुछ आरती वारती उतारनी पड़ेगी का? जितने भी साथी जुड़े हैं जल्दी से इस सेशन को लाइक कर दें, तुरंत कर दें। क्लास का ऊपर ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके कमेंट को हटा दो स्क्रीन से, हाँ कमेंट हट जाएगा, चैनल का नाम दिखेगा, ऊपर अंगूठा है, इसे ऐसे वाला ही दबाना, आई वाले ना दबाना, हाँ नहीं पाप होगा बहुत बड़ा। ऐसे तुरंत कर दो फट से। चलो काफी समझदार हो आप लोग, बताते दो समझते पांच हो। चलो हो गया, सभी बताएं करके, झूठ ना बोलना कि हाँ मैंने कर दिया, नहीं तो मैं देख रहा हूँ ये गंदा कपड़ा बहुत गंदा आ रहा है, मुंह में फेंक के मारूंगा, तो जान रहे हो क्या होगा? चलो आगे समझ लो क्या होगा। बहुत बदबू इसमें आती है अजीब टाइप का, क्योंकि इसमें ना केमिकल, पानी, सूखा बहुत चीज मिश्रित रहता है। जितेंद्र खपड़ का नाम है भाई, बड़ा खतरनाक है, जितेंद्र खपेड़। मातो क्रिएशन आ गए आप। चलो अगला देखो एक और छोटा सा, 125 है ना भैया, ये 125 का घनमूल क्या होगा आप सबको याद है, क्योंकि कल मैं याद करवाया था, कल मैं यही करवाया था ना, जो कल वाली क्लास नहीं देखे वो देख लें जा करके। 125 किसका?
घन है? बताओ 125 किसका घन है? मैंने कल पढ़ाया था, शुरू में ही आया था, आया था ना? हाँ कल आया था ना। तो 125 का घनमूल अगर तुम बता लोगे तो इसको 1000 से गुणा कर लो। अच्छा एक नया जुगाड़ मेरे दिमाग में आ रहा है, एक नया जुगाड़ आ रहा है, वो क्या पता है? इधर देखो, इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, 125 गुणा 1000, ये लो, ये लो, एक नया जुगाड़ आ गया दिमाग में, लिख सकते हैं ना? हाँ वैसे थोड़ा कम क्लियर हो रहा था ऐसे, और फरी आएगा अच्छा सा। ये कौन सा वर्ड है बताओ? सुने हो पहले के जमाना में आज ही से मैंने सुना था, हरियाणा मतलब भी देखने का ही मतलब है। देखो इसका क्या आएगा, 125 का क्या होगा 5, और 1000 का घनमूल 10 होता है। इस तरह से बचवा आपका 50 आ जाएगा। बोलो आया समझ में? आया तो छाप लो फटाफट, देर ना करो भाई। Chhotu Yadav, Ankit Kumar, Harshit Pandey, R R P music, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड वेरी गुड, कोशिश करते रहो भाई, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। तो कोशिश करने में काहे नानी मर रही। हाँ भाई, जिनकी है ना मारो, जिनकी नहीं है उनकी तो जाने दो। चलो इसका 5 आएगा। ये तुम लोगों को याद होगा क्योंकि कल मैंने याद करवाया था, 25 तक का घन लिखवाया था, लिखवाया था ना। तो चलो इसी में लगे हाथ 18 का घन बता दो, सभी बता दो 18 का घन क्या होगा। संजय लोधी जी बताइए, महेंद्र सैनी बहुत अच्छे, वेरी गुड, अच्छा किए जो आ गए तुम। चलो 18 का मैंने घन पूछा, ऐसा लग रहा है कोई बहुत बड़ा पाप कर दिया, सब साइलेंट हो गए एकदम से। हाँ? ये चल वल रहा है मार्कर वार्कर कि नहीं चल रहा है भाई? चल रहा है, चलो। हाँ रुके रहो तुम, ईयरफोन लगाए बैठे ना रहो, नहीं सुनाई नहीं पड़ेगा। इधर देखिए आप लोग, अगला देखिए, अगला ध्यान दीजिए इधर साइड में। सभी को याद है? कोई बताया? सबसे पहले कौन बताया उसको इनाम मिलेगा अभी बहुत बड़ा वाला। देखो सबसे पहले ए के ने बताया, भाई ए के बहुत मेहनत कर रहे हैं, वेरी गुड। प्रीतम यादव बहुत अच्छे, सुबोध कुमार ठीक है, चलो अच्छी बात है, जाने दो, जो गया सो जाने दो। चलो 5 तक हो गया था ना, छः छक छत्तीस, छक्का कितना होता है 216, ये 343। ये बताओ बच्चा 343 किसका घन है? चलो 343 किसका घन है बताइए, जवाब दीजिए, नंबर फाइंड करिए जिसका घन 343 है। चलिए बताइए, जल्दी करिए फटाफट, देर ना करो भैया, ऐसे मजा नहीं आ रही बिल्कुल भी, ये जान लो। अगर मैथ सीखना है तो पागल बनना पड़ेगा हमारी तरह, ऐसे खोपड़ी पटक पटक के। आपको पता है ना रात के 2 बजे भी हम लाइव लगा देते कभी कभी, बस खोपड़ी सनकने की बात है। और ऐसे नहीं हमारे बच्चे कम पागल नहीं है, वो भी आ जाते हैं, कम से कम 100-150 बच्चे आ जाते हैं रात के 1 बजे 2 बजे, चाहे जब लगा दो लाइव, वो तैयार रहते हैं। चलो और उम्मीद अगर तुम लोगों को कोई प्रकार कंफ्यूजन है तो संडे को आ जाना रात दो बजे से। चलो अलार्म लगा देना, उठ जाना। देखो इसका क्या होगा, इसका साथ होगा, सभी जानते हैं। भारती लहरी, चंद्र प्रकाश, डी के चौधरी, अनूप कुमार, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसका साथ होगा क्योंकि हमने आपको कल रटाया था, याद कराया था, लिखाया था कि बचवा लिख लो बबुआ कि सात का जो क्यूब है वो तीन सौ तिरालीस होगा। ये मैंने कल करवाया था, तो जिनके खोपड़ी में बसा है ये रखे हैं उनको पता है कि ये होगा, ठीक है। और जिनको नहीं पता है वो ये खचाना शुरू कर दिए होंगे ऐसे ऐसे, हाँ ऐसे ऐसे, तो आधा घंटा तो काट ही नहीं पाए होंगे। पहले तो तीन से काटे होंगे, तीन से कटेगा ही नहीं, हाँ तीन से काटे होंगे, तीन से कटेगा नहीं, फिर चार से पांच से छह से कहीं सात पे पहुंचे होंगे तो दो मिनट लग जाएगा, बता ही नहीं पाएंगे। इसलिए याद करके रखो, समझ रहे हो ना, याद करके रखो, क्योंकि ये फैक्टर वगैरह करना गुणनखंड ऐसे आसान नहीं होता कि फट से आ जाएगा। यहाँ सेकंडों में काम होता है, इतनी बड़ा कंपटीशन है। हाँ एक ही ऑटो भी चलाना सड़क पे ना, उसमें भी चार गाली होती है। कभी देखे हो कि नहीं ऑटो वालों को, मौत की गोद में बैठकर गाड़ी चलाने वाले, कैसे सुने हो कि नहीं हो, लिखे रहते ऑटो वाले, मौत की गोद में बैठकर रोटी कमाने वाले, खुदा सलामत रखे तुझे है गाड़ी चलाने वाले। वो क्या करते हैं, गोदी में दो लोग को बैठा लेते हैं बगल से। ये हमारे यूपी की हाल। चलो आगे, इसका साथ हो गया ना। इसको देखो, ये कौन सी मुसीबत इसमें आ गई, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा, सात, एक हजार का दस, फाइनल में सत्तर आएगा। कितना आएगा, सत्तर आएगा। भाई सबसे पहले भारती लहरी ने बताया, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हरिओम जी, राम परवेश महतो, अनूप। भाई देखो जितने लोग के कमेंट आ रहे हैं सिर्फ उतने के ही आ रहे हैं। हाँ ये लोग टॉपर बन के आए थे भगवान के यहाँ से कहा। हाँ ये कुछ तो ऐसे नालायक टाइप के बैठे हैं, बोल ही नहीं रहे, कुछ नहीं बोल रहे। हाँ भले मन ही मन गरिया रहे होंगे, नालायक बोल रहा है। भाई देखो यार प्यार से बोलते हैं, क्योंकि आप ही लोग तो हमारे सब कुछ हो। हाँ आप ही के लिए तो सब कुछ मैं कर रहा हूँ, दिन रात जो भी हो रहा है। देखो चीजें बदल रहा हूँ लगातार। जे टू मोबाइल से देखो कैमरे तक आ गया, डिजिटल बोर्ड तक आ रहा है, लेकिन सब चीजें आप ही के लिए तो हो रही ना। चलो सभी साथी सेशन को लाइक जरूर करो, फटाफट, देर ना करो। तो ये समझ में आ गया, जिस तरह से तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात होता है, उसी तरह से आप इसको तीन सौ तिरालीस को अलग कर सकते हो, एक हजार को अलग कर सकते हो। तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात हो जाएगा, एक हजार का दस हो जाएगा, दोनों का गुणा कर लोगे सत्तर हो जाएगा। अगर तुम काट पीट करोगे इसका ना तो बहुत बड़ा हो जाएगा, टाइम लगेगा। समझ रहे हो ये जुगाड़ ना सभी? चलो अर्चना राय आ रहा समझ में? देखो मुझे लगता है ना कभी कभी मैं बहुत जल्दी जल्दी बोलता हूँ, मुझे भी गलानी होती है, लेकिन तुम लोग ऐसे करते हो तो बोलना पड़ता है। चलो।
पूरा मिटा दो। अच्छा एक बात बताओ, ईमानदारी से सभी बताना, कसम अगर दे दूं तो ये गलत बात है, कसम नहीं रखूंगा मैं, क्योंकि कहते हैं ना अगर कसमें सच होती तो सबसे पहले खुदा मरता। भगवान की कसम, खुदा की कसम लोग बहुत खाते हैं, चाहे वो प्यार की बात हो चाहे और कोई सिंपल वाली बात हो, लेकिन भगवान कभी मरता ही नहीं। देखो इधर अगला क्या है, हम स्टेप बाय स्टेप ही चलेंगे। सात सौ उनतीस मैं पूछने वाला ये था कि कल मैंने बच्चा तुम लोगों को घन याद करवाया था, ऐसे हाँ कल याद करवाया था, पच्चीस तक का लिखवाया था। तो जिसको जिसको याद हो गया वो बोले यस, जिन्होंने याद कर लिया वो बोले यस, और जिन्होंने नहीं किया वो बोले नो। हाँ, और जो कल आए ही नहीं थे, ईमानदारी से कल नहीं आए थे, वो ओ लिखेंगे, ओ फॉर आउल। आउल से ही शुरू होती ना स्पेलिंग, मतलब उल्लू। चलो बताओ कितना आएगा भाई? हर्षित पांडे, प्रतिभा केसरवानी, एक याद हो गया, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। शिवा सिंह, अंकित, रणविजय। अरे एक बात और सुन लो, जो झूठाई में यस यस बोल रहे हैं ना, अभी पूछेंगे भी, पूछेंगे भी, जान लो, इसलिए झूठ नहीं बोलना। देखो कितने चालाक बच्चे हैं। हम्म, मैं देखा था इन सबका कमेंट, कल आए थे ये, आज बोल रहे हैं नहीं हम आए नहीं थे, मतलब उल्लू बन गए एक के दिन में। कमाल है यार। मुझे पता है जो जो कल आए थे और आज बोल रहे नहीं आए थे, मैं पहचान रहा हूँ, एक एक का थोबड़ा पहचान रहा हूँ। चलो देखो इधर आगे समझो, ये हो गया तो इसका तो नौ होगा, जिस तरह से सात सौ उनतीस का क्या होगा, नौ होगा, उसी तरह से आप इधर वाला भी कर सकते हो। हाँ आरपी बॉय भाई ऐसा काहे लिखते हो खतरनाक नाम। देखो इधर साइड में, ठीक है, ये नौ का घन है सात सौ उनतीस, किसका है, नौ का, नौ नौ इक्यासी नवैया सात सौ उनतीस होता है, नाइन नाइन जा एट्टी वन, एट्टी वन को नाइन से मल्टीपल करोगे सेवन ट्वेंटी नाइन आएगा, तो इसका तो आंसर नाइन हो गया। और लेकिन अगर तुम्हें खुदा ना खास्ता ऐसे कहीं मिल गया, याद रखना शून्य तीन होना चाहिए, अगर दो जीरो है तो मामला अटक जाएगा, फिर नहीं जाएगा आगे, फिर जाएगा दशमलव में जाएगा, फिर थोड़ा मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। इधर समझो, तो ये क्या होगा सात सौ उनतीस, और इसको एक हजार से मल्टीपल कर लो बच्चा, तोड़ लो दो भाग में, बांट दो बराबर बराबर, फिर क्या करोगे आगे देखो, समझते चलो।
सात सौ उनतीस का पता है नौ होगा और एक हज़ार का दस होगा, दोनों में गुणा कर लो नब्बे हो जाएगा। और जिनकी खोपड़ी काम नहीं कर रही कि ये नब्बे सही लिखा है गलत लिखा है ना, वो इसको कर लें। का नब्बे को तीन बार गुणा कर लें, गुणा करके थोड़ा अपना सिर पे हाथ रख के देखें आ रहा है बराबर कि नहीं। हाँ, इसको तीनों को जब तुम गुणा करोगे तो यही आएगा, ये सात सौ उनतीस और तीन ठी शून्य आएगा। समझ में आया ना सभी को? आया ना समझ में? आप काहे भाई किसी को परेशान कर रहे हो? जो खुश है उनको खुश रहने दो ना। हाँ नहीं नहीं, खुश रहो भाई, तुम खुश रहो, खुश रहो। चलो इधर साइड में भाई, जो खुश हो रहे हैं उनको खुश होने दो, खुशी तो जिंदगी है। चलो ये हो गया ना, समझ में आया ना सभी को? हाँ, लेकिन हद से ज्यादा नहीं, पागल हो जाओगे। अब ये हो क्या रहा है इतना देर से, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है, इसको बंद करो अब। अब चलो कुछ बड़ा बड़ा आगे बढ़ते हैं लेकर के। हाँ, जैसे कोई नंबर बताओ, मैंने कुछ क्वेश्चंस लिखे थे, एक मिनट रुको। अब ये छोटे छोटे नहीं होंगे, अब बड़े में चलेंगे हम लोग। जितने भी नए साथी हमारे जुड़े हैं जल्दी से इस क्लास को लाइक कर दें और भैया सभी अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो बाबू, एक मिनट के लिए जल्दी से कर दो। मैं क्वेश्चन लेके आता हूँ, जो क्वेश्चन मैंने कुछ लिखे हैं थोड़े से अच्छे से आपके लिए कि मैं आपको शुरू से समझा सकूं। हाँ चलो हो गया ना, ठीक है, तो चलें आगे। सभी बच्चे जल्दी से फटाफट इस क्लास को शेयर कर दो, आपके पास दो मिनट का टाइम है। महेंद्र सैनी ग्रुप डी की क्लास देखो बच्चा, जो पढ़ा रहे हैं पहले इसको पढ़ लो आप, इसी में सब हो जाएगा, डी सी सब। चलो जल्दी करो फटाफट, अगर कोई समस्या है तो बता दो, बिल्कुल टेंशन मत लेना। चलो दिख रहा ना अच्छा, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना? ओके, ज़्यादा ऊपर जा रहा है क्या ये? चलो ठीक है, ओके ठीक है, ठीक है, ओके। सभी साथी जल्दी से इस सेशन को लाइक करिए और शेयर करिए। मैं तो कैमरा थोड़ा सेट करता हूँ क्योंकि उधर साइड ज़्यादा निकल रहा था। चलो जाना नहीं, कहीं भी जाना नहीं, बिल्कुल टेंशन मत लेना। जितेंद्र जी बिल्कुल मैं आ गया, आ गया, मैं आ गया, आ गया। चलो एक छोटा सा ये बताओ बात, छोटी सी है एकदम नन्ही सी, आ, वो क्या है, इधर साइड देखो, देखो देखो सभी देखो, वो ये है कि बच्चा बारह का घन क्या होगा। हाँ कल मैंने याद करवाया था ना तुम्हें, याद करवाया था ना, ये जुबान पे रहना चाहिए, जैसे मैं पूछूं तुरंत पलट दो फट से। चलो कितना आएगा, अगर गुणा भाग किए तो मान लो गए, गए सिलेक्शन नहीं हुआ, नहीं होगा, बुरा मत मानना। ये छोटी छोटी चीजें याद होनी चाहिए क्योंकि टाइम बहुत कम है जिंदगी में। वो बटल दीजिए, ठीक है।
समझ गए ना? चलो आगे बढ़ो, चलो सभी बताओ जल्दी से। सबसे पहले जवाब आया हरिओम का। हरिओम जी बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। Sunita Kumari, what are you teaching? Sunita ji देखो मुझे इंग्लिश नहीं आती है, आप कहीं जाओ दूसरी जगह देखो। हाँ मतलब तो मैं आपका समझ पा रहा हूँ, लेकिन हमारे स्टूडेंट इतने छद्दर टाइप के हैं ना, वो हिंदी नहीं समझते, इंग्लिश की बात छोड़ो। अब मैंने जो वर्ड बोला इसका मतलब ही नहीं समझ पाएंगे, बस यही जानेंगे कुछ गलत बोला, बस इससे आगे नहीं समझ पाएंगे वो। ओम राम मेघावल, रण विजय, ठीक है। आ, रामा देवी, पिंटू राय, नोट्स का पीडीएफ मिलेगा? अभी सिंह, चलो ठीक है। ये वैसे ही हैं जैसे ऐसे समझ लो इनको कि बचवा क्या किया, बड़ा हो गया। पहले बाप क्या करते थे भैया, पापा खेती खेत करके जोत के, भाई हमारे पापा भी यही करते हैं, बच्चे को पढ़ाते तो चला गया इलाहाबाद पढ़ने, हाँ वहां से पढ़ के आया या दिल्ली चला गया, वहां से बोला पापा क्या कर रहे हैं, भैया घास छील रहे हैं। Daddy what are you doing, कहेंगे ससुरा नहीं तो, मतलब पढ़ाए लिखाए हम, वहाँ चला गया ऐसी भाषा बोलने लगा, समझे ना आवा, वही हाल है। हाँ यहाँ तो हम मैथ पढ़ा रहे हैं, इतना देर से सब पढ़ रहे हैं, अब तुम यहाँ आके कह रहे हो what are you teaching, what are you doing, तो आगे क्या महसूस होगा। चलो देखो इधर, समझो इधर साइड में आप लोग। तो भाई ऐसा नहीं कि तुम्हें नहीं मालूम चल रहा, गिनती लिख रहे हैं, अमेरिका वाला होगा वो भी जान जाएगा मैथ है। हाँ अरे ब्रिटेन वाले सब पढ़ते हैं हमें, उन लोगों को भी पता है मैथ है। ये पूछ रही क्या पढ़ा रहे हैं। देखो इधर साइड में ये हो गया ना, आप लोग इसका कर लोगे, जो लोग इसका बता रहे थे ठीक है, बानबे इकसठ होगा, सही है इसका भी। अच्छा एक बात बताओ इधर साइड में, चौबीस का क्या होगा, चौबीस का क्या होगा बताओ, याद कियो ना आप सभी? यदराम यदु, अंकित कुमार, जा रही, कौन जा रहा भाई, जाओ नहीं, देखो इधर समझो, ये मैं आपको याद करवाया इसलिए पूछ रहा हूं, कल मैंने लिखाया था इसका घन क्या होगा, चलो बताओ। अरे ऐसे छोटा सा बता दूं जो मुझे आता है, तीन का घन जैसे जानते हो ना सत्ताईस होता है, बस वैसे इसका भी होता है, वैसे इसका भी, इसका भी, सबका ये याद होना चाहिए आप लोगों को, अगर ईमानदारी से पढ़ना चाहते हो तब, ठीक ना। परदुम यादव आपका नाम तो मैं बहुत लेता हूँ, सोते जागते उठते बैठते मैं आप ही का नाम लेता रहता हूँ, लेकिन आप सुनते नहीं हो, दिक्कत तो ये है।
जैसे सुने हो ना कि तुम मुझे कितना याद करते हो, सुने हो कि नहीं? कोई पूछा है कि नहीं आज तक तुमसे? तो क्या बताते हो? बस जितनी बार सांस लेते हैं उतनी बार याद करते हैं। अब पता नहीं कभी नाम आता भी है भूल से या नहीं आता, वो अलग बात। देखो इधर साइड में अब हम क्या करने वाले थे, कुछ क्वेश्चन करने वाले थे, बात बहुत सारी हो गई। हाँ तो तैंतीस पचहत्तर, अब इसका बिना गुणनखंड किए नहीं होगा। देखिए समझिए, सबसे पहले कैसे करेंगे इसका आंसर कोई बताएगा मुझे क्या? कोई इसका आंसर मुझे बताएगा? कितना आएगा भाई? कोशिश कर लो एक बार। देखो मुझे पता है अधिकतर लोग बता दिए, सपनों में भी याद करते हैं, अच्छी बात। तैंतीस पचहत्तर, सबसे पहले इसको देखो प्यार से, नंबर को, संख्या को देखो, मुझे नहीं देखो। ये है थ्री थ्री सेवन फाइव, इसका लास्ट अंक देख करके इसके हाव भाव से लग रहा कि ये विषम संख्या है, है भी, सीधी सी बात है। ये क्या है? विषम संख्या है ना। आप इन लोग को लाइक वाइक करवाइए, शेयर करवाइए यार, ठीक ठाक कर रहे हो बैठ के यार। हाँ करो कम से कम दो चार बार कमेंट, लाइक करें, शेयर करें, आप यही करिए बस, दूसरा कुछ मत करिए। और ये सुनने वाले हैं नहीं। देखो ये ठीक है, ये विषम संख्या है, और क्या ये भाज्य है कि अभाज्य है, इसको कैसे जानोगे? देखो सम विषम की तो हम लोग जानते हैं, हाँ सम विषम की तो हम लोग जानते हैं। यार भाई डिस्टर्ब कर देता है ये यार, तुम क्या कर रहे हो बैठ के? हाँ ये लाइक एंड शेयर करें, तुम ना हिंदी लिख रहे हो शुद्ध, ना इंग्लिश लिख रहे हो, या तो इंग्लिश लिखो शुद्ध शुद्ध या हिंदी लिखो। लाइक और शेयर करें, या फिर तुम इंग्लिश में टाइप करो। तुम भी उसी की तरह इंग्लैंड से आए हो, जैसे अभी ठीक कमेंट कर रही थी। लिख दो, तुम छोटा बड़ा लिख रहे हो और वर्ड लिख रहे हो इंग्लिश वाला। देखो समझो इधर साइड में तैंतीस पचहत्तर ना, ये एक विषम संख्या है लेकिन भाज्य है। कटेगी किससे? तीन से। तीन से काट के देखो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तीन पच्चे पंद्रह, तीन से कटेगी ना। संतोष वर्मा जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। अभाज्य नहीं है, भाज्य है भैया, भाज्य है। आदित्य जी ठीक है, आदित्य भोजपुरिया, मुनव्वर अली। चलो देखो इधर साइड समझो, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तीन पच्चे पंद्रह। अब क्या करोगे आगे बोलो, समझो। फिर इसको तीन से काटेंगे, तीन से ये कट जाएगा, तीन त्रिका नौ, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह। समझ में आ रहा ना? सभी को समझ में आ रहा है? अब मुझे ये बताओ किससे कटेगा तीन सौ पचहत्तर? हम्म, ये सही काटा हूं क्या मैंने? तीन त्रिका नौ, ये हो गया इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है। किससे कटेगा अब?
सुरेश मीना क्लास देखो प्यार से, ठीक है, क्लास देखो प्यार से आप लोग। अब फिर ये तीन से कटेगा तो तीन एक कम तीन और ये तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह। अब देखो आप सभी परिचित हो 125 से, सभी जानते हो इसके बारे में ना। 125 का क्या होगा बच्चा, ये किससे कटेगा, पांच से कटेगा, 25 आएगा, फिर से पांच से कटोगे और फिर से पांच से कटेगा। अब मैं बहुत लंबा नहीं बताऊंगा क्योंकि टाइम ओवर हो गया आज की क्लास का। तो ये तीन तीन का जोड़ा बनता है और एक ही पांच का जोड़ा बनेगा, एक ही तीन का बनेगा। तो फाइनल में तीन गुणा पांच, मैं शॉर्टकट में लिख दे रहा हूँ, पंद्रह इसका आंसर आएगा। समझ गए ना? जो एक लाइन बढ़ाना चाहते हैं वो ऊपर सभी गुणनखंड को एक बार में लिख सकते हैं, लेकिन देखो मैं आदत से मजबूर हूँ, मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि बहुत से हमारे कमजोर स्टूडेंट भी होते हैं जो काफी परेशान हो जाते हैं। देखो समझो, ये मैं कुछ नहीं छोड़ रहा हूँ, पूरा लिख दे रहा हूँ, लिखो। ये तीन गुणा तीन और फिर ये पांच गुणा पांच गुणा पांच, ये जोड़ा बना लो, तीन गुणा पांच बराबर पंद्रह। ये फाइनल आंसर हो गया, मैंने सब कुछ लिख दिया, इसमें कुछ नहीं छूटा है। यहाँ तीन लिख लेना, समझ में आया ना। ये हो गया क्या, ये हो गया cube root, cube root means घन मूल। चलिए जैसा कि आपको पता, चलिए स्क्रीन पे, पूरा स्क्रीन पे आपको दिख रहा है क्वेश्चन, आप लोग इसका जवाब दे दो एबीसी में, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। देखो मैं दिख रहा हूँ छोटा सा, है ना, दिख रहा हूँ ना बगल में। चलो मुझे इसका जवाब दो फटाफट सभी बच्चे, इसका आंसर कितना आएगा, जल्दी करिए। ए बी सी में से कौन सा होगा, कोई बता दे, एनीवन ऑप्शन। चलो बताओ, आज हम क्या पढ़ेंगे पता है आपको? आज हम पढ़ेंगे पता है क्या, घनमूल। घनमूल इसके पहले हमने पढ़ा था, आप लोगों ने देखा था, लेकिन आज हम कुछ और ही बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले हैं और ही मस्त क्लास होने वाली है एकदम शुरू से। शॉर्टकट तरीका ये है कि आप इसे दो पार्ट में तोड़ दो, सात सौ उनतीस और गुणा एक हजार। हमें पता है कि सात सौ उनतीस नौ का क्या है, घन है ना, नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस, ये घनमूल निकालना था। तो इसका नौ हो गया, एक हजार का घन दस होगा, तो फाइनल में उत्तर तो हो गया नब्बे। लेकिन ये कोई तरीका नहीं हुआ इसको हल करने का, अगर बात करें बेसिक की, क्योंकि हम लोग पढ़ रहे हैं बेसिक जीरो से, जिनको नहीं आती ये गणित भैया उन्हीं के लिए है स्पेशली। तो चलो फिर अगर स्पेशल क्लास है तो फिर स्पेशल बातें भी होती हैं, समझो इधर देखो आगे। तो अब हम बात करते हैं एकदम बेसिक, इसका आंसर नब्बे तो आएगा, ये ठीक है, लेकिन इसको बेसिक ढंग से कैसे हल करेंगे, क्योंकि ये जो रात नौ बजे से क्लास होती है वो बेसिक ही होती है।
सभी छात्रों से निवेदन है कि अपनी व्हाट्सएप स्टेटस में क्लास के लिंक को लगा दीजिए और हाँ अपने मित्रों में शेयर कर दीजिए। भैया देखो बच्चे अगर हंड्रेड के ऊपर जाते हैं तो मजा आएगी, नहीं तो ऐसे मन नहीं लगता, फिर क्लास ज़्यादा नहीं चलेगी, फिर आप कहोगे क्यों आप बंद कर देते हो बार बार। फिर एक नई बैच शुरू होगी बस। अगर आप चाहते हो कि नई बैच ना शुरू हो और इसी में आगे चलता रहे और पूरा हो जाए तो आप क्लास को शेयर करिए, आपसे निवेदन है शेयर करिए। चलिए ये सात सौ उनतीस है, तीन जीरो, इनके हम फैक्टर करेंगे छोटे छोटे पार्ट में, ठीक है। छोटे छोटे पार्ट में इनको क्या करेंगे, तोड़ेंगे। तो दो से काटो, दो चौका आठ ज़्यादा हो जाएगा, दो तिहाई छः, और ये दो छंग बारह, और ये दो चौक आठ, और दो पंचे दस। बोलो ये सही है कि नहीं? ऊपर देखो क्या था, सात लाख उनतीस हजार ना, इसका आधा तीन लाख चौसठ हजार पाँच सौ, क्या ये सही है? भाई एक बार देख लो ट्राई करके ना, इसमें जाता क्या है। देखो दो तिहाई छः, ये बारह हो गया, दो छंग बारह, दो चौक आठ, और ये दो पंचे दस, जीरो, ठीक है। अब इनको दो से फिर से काटोगे, दो एक कम दो। देखो काटने का मतलब समझो, हमने यहाँ पर दो लिखा तो यहाँ पर छत्तीस और चार पाँच और जीरो जीरो कैसे आया पता है? क्योंकि हमने ये किया था, क्या ये ये देखो सात सौ उनतीस, यहाँ पे तीन जीरो दो, इसका यही मतलब था। ये दो तिहाई छः, घटाने पर एक आया ना, ऊपर से दो उतार लो, दो छंग बारह, ये घटाने पे जीरो आ गया, ऊपर से नौ उतार लो तो ये दो चौका आठ, घटाने पर एक आया, ऊपर से जीरो उतार लो, दो पंचे दस, नीचे नहीं दिख रहा, देखो दस हो गया ना, लास्ट में दो जीरो बचा था, इस वजह से जीरो जीरो जाएगा, और फाइनल में छत्तीस पैंतालीस जीरो जीरो ये आया था। बात समझ में आई ना? तो जिनको नहीं समझ में आया था कि भैया ये दो यहाँ लिखा था तो यहाँ ये कैसे आया था, वो यहाँ से समझ लें कि इसका मतलब भाग करना होता है। क्या होता है बच्चा? भाग करना होता है। प्रतिभा केसरवानी, ये आप आंसर बता रही हैं या क्वेश्चन? अच्छा आंसर है, चलिए ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, वेरी गुड। लेकिन आप लोग एक काम करो भाई, क्लास को लाइक करो यार, मतलब मैं बीच बीच में पढ़ाना छोड़ करके लाइक और शेयर करने को कहूँ, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, टाइम वेस्ट होता है। आप अपनी जिम्मेदारियों को समझें, जो नहीं समझ रहे हैं उनके लिए है, जो समझ रहे हैं वो तो बहुत अच्छे हैं, सुंदर हैं, ठीक ठाक हैं। चलो देखो, तो दो एक कम दो, ये दो अठे सोलह, और ये दो दूना चार, और ये दो दूना चार, दो पंचे दस, जीरो। इतना ठीक है ना? एक लाख बयासी हजार दो सौ पचास आया। इसमें किसी को कोई समस्या है? नहीं ना? देखो फिर दो से काटेंगे, दो नौ अठारह, और दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो दूना चार, दो पंचे दस। अब एक बात बताओ, क्या अब भी ये दो से कटेगा? हाँ, क्या अब भी ये दो से कटेगा? सभी बच्चे कोशिश करके बताओ एक बार।
क्या अब भी ये दो से कटेगा कि नहीं कटेगा? हाँ जल्दी बताओ फटाफट, मुझे लगता है टेलीग्राम पे शेयर नहीं हुआ है का, नहीं शेयर हुआ है। रात नौ बजे से BASIC MATHS की लाइव चल रही है, आ जाओ सभी फटाफट। देखो शेयर नहीं हुआ था, अभी अभी मैंने शेयर किया, ये हो जाता है कभी कभी बाई मिस्टेक, तो ठीक है, समझ गए ना आप लोग हमारी बातों को, समझ गए ना? चलो आगे बढ़े, थोड़ा सा रुक जाओ भैया, बस दस सेकेंड रुक जाओ। चलो बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। सभी साथी क्लास को भैया लाइक जरूर करो। अमन यादव जी ठीक है। अब चलो, अब नहीं कटेगा ना ये दो से? नहीं, क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि लास्ट में पाँच है और ये एक विषम संख्या है, विषम संख्या कभी भी दो से नहीं कटती है, हम्म, नहीं कटती कोई भी विषम संख्या। तो तीन से कटेगा, तीन त्रिक का नौ, ये भी तीन त्रिक का नौ, ये तीन सते इक्कीस, तीन से कट जाएगा। तीन से कटने का मतलब यहाँ देख लो, जिनको नहीं समझ में आ रहा है ऐसे भाग दे लो, नाइन्टी वन वन टू फाइव, इसका मतलब यही हुआ, तीन त्रिक का नौ घटाया तो शून्य आया। ऊपर से क्या करेंगे भाई साहब, वन उतारेंगे। अब वन में भाग तो जाएगा नहीं, शून्य बार जाएगा, तो चाहे तो शून्य बार यहाँ ले जाओ, ठीक है चलो शून्य बार ले जाओ तो शून्य आएगा, सबट्रैक्ट करो वन आया। दूसरा वाला वन ऊपर से उतार लो तो तीन त्रिक का नौ, देखो यही मिस्टेक कर देते अगर कोई करता वैसे तो। ऊपर से एक दो उतार लो, तीन सते इक्कीस, नीचे दिख रहा है घटाने पर एक आया, ऊपर से पांच उतार लिया पंद्रह हो गया, तीन पचे पंद्रह, यानी तीस हजार तीन सौ पचहत्तर आया। कितना आया? तीस हजार तीन सौ पचहत्तर। जो स्टूडेंट इस समय अभी फोन कॉल कर रहे हैं उनसे निवेदन है कि व्हाट्सएप पे मैसेज करें और फोन कॉल हमें दिन में करें, सुबह दस से दोपहर दो बजे के बीच में कॉल कर लें एक निश्चित समय पे। बाकी व्हाट्सएप का मैसेज वो कभी भी करें, रिप्लाई मिलेगा, ठीक है। व्हाट्सएप का मैसेज करिए, चाहे जब करोगे रिप्लाई मिलेगा चौबीस घंटे, लेकिन थोड़ा देर हो सकती है क्योंकि कभी-कभी अधिकांश हम रिप्लाई करते हैं आप लोगों को, तो बिजी रहते हैं तो थोड़ा टाइम लग जाता है। चलो इतना ठीक है, इसमें किसी को कोई परेशानी तो बता दो। इसको गुणनखंड बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चा इसको? फैक्टर बोलते हैं। आदित्य श्रीवास्तव जी कुछ आ रहा समझ में, कुछ थोड़ा बहुत? छोटू जी ठीक है, चलो आगे देखो समझो। फिर से तीन से कटेगा ये, पक्का कटेगा। तीन एक कम तीन, जीरो, तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह। और मुझे लग रहा है ये फिर से अभी भी तीन से ही कटेगा। ऐसे काटते जाओ, इसको फैक्टर करते जाओ, जब तक ये कटे तब तक इसको काटते जाओ। देखो तीन त्रिक का नौ, फिर वही हाल होगा, ये तीन त्रिक का नौ घटे बच गया एक और ऊपर से एक उतार लिया, तीन त्रिक का नौ, तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह। इतना ठीक है। किसी को कंफ्यूजन है तो ये लो भाग दे लो, ये लो भाग दे लो बच्चा, ये लो तीन से भाग दे लो, तीन त्रिक का नौ घटा लो एक आया, ऊपर से एक, तो तीन त्रिक का नौ घटाने पर दो आया, ऊपर से दो उतारा, तीन सते इक्कीस घटाने पर एक आया, ऊपर से पाँच, तीन पचे पंद्रह। देखो हमारी कोशिश ये है कि जो कमजोर से कमजोर छात्र भी हैं उनको समझ में आए, बाकी जिनको समझ में आता है वो तो कहीं भी पढ़ सकते हैं, लेकिन वो बेचारे हमारे ही भरोसे हैं जिनको बहुत कम समझ में आता है। इस वजह से हम बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें भी बताते हैं, कुछ भी इसमें छोड़ते नहीं हैं। संत रामपाल महाराज की जय। भाई ये नाम है जो मैं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं सोचना कि मैं जय बोल रहा हूँ, नहीं। मनीष यादव भाई ठीक है, अच्छी बात है। कुछ तो इतने बड़े भक्त हैं कि वो अपना नाम बना लेते हैं इतना बड़ा सारा, मतलब वो महाराज के बराबर खुद ही बन गए। चलो देखो इधर, श्रेयांश पटेल बच्चा देखो इधर पढ़ो पहले, दांत मत निकालो ज्यादा, हाँ? जान रहे हो कोरोना फैला है तो मुंह फैलाओ ऐसे, हाँ मुंह में घुस जाएगा तो। देखो इधर समझो, अब फिर से ये तीन से अभी कट सकता है, नीचे दिख रहा है ना, तो तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह। अभी ये फिर से तीन से कटेगा क्या? मुझे लग रहा है तीन ही से कटेगा, ये ये तीन से ही कटेगा। अब समझो इधर साइड समझो, अब नीचे नहीं दिख रहा है, नीचे नहीं दिख रहा तो इसको हम यहाँ ले आते हैं ऊपर। तीन त्रिक का नौ और तीन सते इक्कीस, तीन पचे पंद्रह, फिर से तीन से काटो, तीन एक कम तीन। देखो कहीं कुछ गड़बड़ ना होने पाए, आपको ये देखना है कि ये 1125 था और 1125 था, तीन से काटने पे 375 आया, क्या 375 को तीन से गुणा करने पे बनेगा ये कि नहीं? हाँ ट्राई करके देखो, 375 को तीन से गुणा करो। भाई एक से एक नालायक पड़े हैं, इनको क्या कहा जाए, ये लगातार फोन कर रहा है आधा घंटा से, पता नहीं कहाँ से पैदा हो गया ये। देखो इधर तीन एक कम तीन, तीन दूना छह, तीन पचे पंद्रह। अब ये सिर्फ पाँच से कटेगा और ये देखो कंप्लीट हो गया। अब मुझे ये बताओ इसका आंसर कितना आएगा, जरा सोच के बताओ इसका आंसर कितना आएगा। हाँ कितना आएगा इसका आंसर? रात को लाइव होती है डेली नौ बजे से दस बजे के बीच में, एवरी डे रात नौ से दस और दस से ग्यारह डीएलएड वालों की होती है, बीटीसी वालों की, याद रखना सभी। अंकित जी पंद्रह सौ इक्कीस का बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा वेट कर लो बच्चा। देखो अब ये सभी समझ गए। अब हमें क्या करना है, देखो हमारे पास जगह है नहीं यहाँ पर, नहीं तो एक लाइन हम और लिखते हैं यहाँ पर। वैसे ऊपर मुझे लग रहा दिख रहा है, चलो ठीक है लिख लो। तो ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तीन बार तो दो है और ये तीन ये और एक चार दो छः, छः बार छः बार तीन है और तीन बार पाँच है, इनकी जोड़ी बनेगी। ये लो शॉर्टकट में कर लो, एक जोड़ी ये बन गई, एक ये बन गई तीन की, और एक वन जो थ्री यहाँ वाला और दो ये, ये तीनों मिला करके एक जोड़ी बन गई है ना, और पांच की भी एक जोड़ी बन गई। तो फाइनल में जो आंसर आएगा भाई साहब, देखो यहाँ पर आ, मुझे इसको छोटा करके आपको दिखाना पड़ेगा क्योंकि जगह कम पड़ रही है ऐसे, तो आप थोड़ा सा रुक जाओ, मैं कैमरा थोड़ा सा जो जूम है ना उसको जूम आउट करता हूँ, थोड़ा छोटा करता हूँ। आप देखो जगह थोड़ा सा बढ़ जाए तब नीचे दिख रहा है ना, मैंने थोड़ा सा गलत जगह लिखा है। आप देखो इधर साइड में समझो, मैं थोड़ा बाहर तक कर देता हूँ, अब समझो यहाँ दिख रहा है ना साइड में, अब जगह बढ़ गई। चलो आओ नीचे एक लाइन में लिख सकता हूँ। देखो अब क्या करेंगे, समझो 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 कैसे लिखेंगे अब फाइनल में। फाइनल में ऐसे करते हैं, जो नंबर दिया है उसको ऐसे लिखेंगे, ये ऐसे सात सौ उनतीस और ये तीन जीरो बराबर लगा करके इसको ऐसे बनाएंगे, लंबा सा बड़ा सा, इसके बीच में इन सबको ला के करेंगे, ये दो दो और तीन जो है वो छह बार है, ये तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, छह हो गया। याद रखना इन सबको एक लाइन में लिखेंगे, एक सीध में, इसी में जोड़ा बनाएंगे, ठीक है। पांच को देखो तो तीन बार है, कितनी बार है, तीन बार है, ये लो पांच कितनी बार था, तीन बार था। अब सबके जोड़े बना लो, ये लो एक जोड़ा दो का बन गया, एक जोड़ा तीन का बन गया, तीन का एक जोड़ा और बन गया, पांच का एक जोड़ा बन गया। अब फाइनल में जब आंसर लिखेंगे, इसके नीचे हमारे पास जगह कम लग रही है मुझे, आ, वैसे आ रहा है लिखने, थोड़ा जगह कम लग रही है, इधर साइड में कर लो। चलो बस सब कुछ नहीं करना, केवल वर्गमूल लिख देना बस, आपको हो गया। समझ गए ना आप हमारी बातों को। अब फाइनल में आप लिखोगे जब लास्ट में, तो इसमें से एक दो निकल जाएगा और तीन और पांच। ये कैसे आया पता है आपको? एक दो इस जोड़े से निकला, एक तीन इसमें से निकला, एक तीन इसमें से निकला, एक पांच इसमें से निकला। तो इस तरह से ये सब यहाँ पे आ गए, दो तिहाई छः त्रिक अठारह पंचे नब्बे, और फाइनल में इसका आंसर आ गया नब्बे।
सभी को समझ में आया? बोलो जल्दी से यस। सभी को समझ में आया ना? किसी को कोई समस्या है तो बता दो, किसी को कोई समस्या है तो बता दो भाई जल्दी जल्दी से। और सभी साथी पूरा क्लास देखेंगे, अगर समझना है कोई जाएगा नहीं छोड़ के बीच में, अगर बीच में चले गए तो कुछ समझ में नहीं आएगा। और क्लास को आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो, ये मजा नहीं आ रही, जान लो बिल्कुल मजा नहीं आ रही है भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा यार। आप लोगों की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, उसे आप समझते चलो। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो मिटा दें, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, मैं मिटाता हूँ। स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा रहा हूँ। चलो ठीक है, देखो अब कुछ नए नंबर हम लोग पकड़ेंगे, कुछ नए नंबर पकड़ेंगे जिनको आसानी से हम लोग क्या करें, उनके फैक्टर वैक्टर कर सकें। देखिए ये बिल्कुल बेसिक प्रक्रिया है जो मैं सिखा रहा हूँ, एकदम बेसिक, एकदम शुरू से, इसके पीछे कुछ नहीं होता है। अगर आपको भी मैथमेटिक्स नहीं आती है तो आपको बहुत ही ध्यान से इसे समझना चाहिए, बीच में क्लास छोड़ के नहीं जाना चाहिए, क्योंकि क्लास में मज़ा तो कम आती है लेकिन समझोगे तो बहुत बेहतरीन समझ में आता है। और अगर आप जुड़े पाँच मिनट में भाग गए तो ऐसे कुछ होने वाला नहीं है, याद रखना। अगर गणित सीखना है तो टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा सीखना है तो। देखो समझो इधर साइड में, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला ले लो एक सौ अड़तीस चौबीस, क्या है बचवा ये क्वेश्चन यहाँ दिख रहा है एक सौ अड़तीस चौबीस, यहाँ तीन है, मतलब इसका घनमूल निकालना है। क्या करना है? घनमूल। कोई बताएगा हमें इसका घनमूल कितना आएगा? एनीवन? कोई भी कोशिश करके देख लो एक बार कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट और बता दो कितना आएगा इसका घनमूल। ट्राई करके देख लो बच्चे एक बार। चलो देखो बहुत ही आसान है, जो बच्चे याद किए हैं वर्ग वर्गमूल वाला, घन घनमूल वाला, उनको सबको पता है, सब अच्छे से मालूम है, और जो नहीं याद करें उनके लिए मुसीबत है। चलो चलो चलो, ओके गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे बहुत अच्छे भाई। रोहित, छोटू, जो कमेंट करते हैं वो लगातार करते हैं, जो नहीं करते वो नहीं करते हैं। निशा जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है। प्रतिभा केसरवानी, अंकित, अंकित देखो बच्चा जो नंबर आप बता रहे हो वो तो सबका जाएगा, लेकिन किसी का दशमलव में आएगा और किसी का सीधा सीधा आएगा। तो पहले हम आसान संख्याओं का करेंगे जिससे कि हमारे सभी छात्र समझ सकें। अगर कोई बड़ी नंबर ले लेंगे तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे, फिर वो समझ ना पाएंगे। यहाँ देखो एक सौ अड़तीस चौबीस। इसके क्या करने हैं हमें? फैक्टर करने हैं। आ, वैसे अगर मैं इधर साइड इसको करूं तो ज़्यादा बेहतर होगा, इधर साइड है ना। चलो ऊपर से यहाँ तक दिख रहा है, ठीक है, ओके। देखो समझो, एक सौ अड़तीस चौबीस, इसका आंसर बहुत से बच्चे बता रहे हैं all in one solution. Chandra Prakash, Hanuman Yadav ji ठीक है, बहुत अच्छे, चौबीस आएगा बच्चे बोल रहे हैं, ठीक है। ये ट्वेंटी फोर का क्या है? ये ट्वेंटी फोर का घन है जो नंबर लिखा है तेरह हजार आठ सौ चौबीस। ट्वेंटी फोर का क्या है? ये घन है। लाइव होता रात नौ बजे से, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करिए, आपको पता चलेगा, नोटिफिकेशन आएगा। चलो ये दो छंग बारह, ये दो नौ अठारह, दो एक कम दो, दो दूना चार, तेरह हजार आठ सौ चौबीस था, छः हजार नौ सौ बारह आया है। जिनको ना समझ में आया वो ध्यान दें, ये कैसे आया है उसके लिए हमें ये करना है, हमें ये करना है, इसको दो से भाग करना है। क्या करना है बच्चा? दो से भाग करना है बबुआ, तो कर लो दो से भाग। ये दो छंग बारह घटाने पर एक आया, ऊपर से आठ उतार लिया और दो नौ अठारह, ये सब शून्य हो गया, खत्म हो गया। ऊपर से दो उतारा तो दो एक कम दो, और ये शून्य हो गया, खत्म हो गया। ऊपर से चार उतार लिया तो दो दूना चार। इस तरह से आपका सिक्स नाइन वन टू आया था, और जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है। नहीं समझ में आया तो समझ लो, इस तरह से ये फैक्टर होता है, ठीक है। बात समझ में आ रहा ना? देखो बच्चा, जिनको कोई भी इंक्वायरी करनी है, नीचे नंबर चल रहा है बाबू, उस पर संपर्क करिए। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पढ़िए, सिर्फ और सिर्फ पढ़िए, बाकी कुछ मत करिए। चलिए, कमेंट अगर हम पढ़ेंगे तो फिर हो नहीं पाएगा काम, नहीं पढ़ नहीं पाओगे। और एक बात फिर से बोल दूं, अगर मैथ वास्तव में पढ़ना चाहते हो तो क्लास को पूरा देखना, जुड़ना और पाँच मिनट में भाग जाना ऐसे कुछ नहीं होगा। अगर टाइम नहीं दोगे तो कुछ नहीं आएगा। समय दो, कहीं भी पढ़ो, अगर समय दोगे तो आएगा। देखो दो तिहाई छः, ये दो चौक आठ, ये बन गया ग्यारह, दो पंचे दस और दो छंग बारह। अब क्या होगा, और आगे बढ़ाओ, चलो आगे बढ़ो फटाफट। फिर दो से काटोगे, दो एक कम दो, और ये दो सत्ते चौदह, दो दूना चार, दो अठे सोलह। फिर आगे बढ़ो, दो पंचे दस, नहीं, बहुत कम हो रहा है। दो नवा अठारह, दो अठे सोलह, घटाने पर एक आया, हो गया ये बारह, दो छंग बारह, दो चौक आठ। ऐसे इनको काटते चलो काटते चलो काटते चलो, लास्ट में चल के खत्म हो जाएगा ये, ठीक है। लास्ट में चल के एक आ जाएगा ये, दो चौक आठ, दो तिहाई छः, दो दूना चार, फिर से दो से काटो, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो छंग बारह, फिर से दो से काटो, दो एक कम दो, जीरो, दो अठे सोलह। देखो कुछ लोगों को ये समझ में नहीं आया होगा, तो बच्चा जैसे 216 को भाग करते हैं बबुआ जब दो से ना, यहाँ पे थोड़ा एक चीज समझो, कुछ समझने वाली बात है उसे समझो यहाँ पर। तो दो एक कम दो ये हो तो जाता है, ऐसे घट जाता है, जीरो आ जाता है। लेकिन एक चीज ये होता है, अब ऊपर से हम वन उतारते हैं तो वन में भाग जाता नहीं है, हाँ, नहीं तो यहाँ पे अगर अठारह लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। तो वन में भाग हम जीरो बार ले जाते हैं, मतलब टू जीरो जीरो और ये वन फिर से आ जाता है। ऊपर से सिक्स उतार लेते हैं और दो अठे सोलह ये हो जाता है। इस तरह से इसका क्या आता है, एक सौ आठ आता है। अभी को समझ में आ रहा है ना? अगर मैथ सीखना है तो क्लास को पूरा देखना, जाना मत बीच में, मैं बार बार बता रहा हूँ। जिनको नहीं पढ़ना सिर्फ वैसे देखने के उद्देश्य से आए हैं क्या हो रहा है वो जाएं, लेकिन जो चाहते हैं कि नहीं मुझे सीखना है वो कम से कम दस से पंद्रह मिनट देखेंगे तो उनको एहसास होगा कि नहीं मुझे आ रहा है। अगर दो चार मिनट देखे तो तुम्हें कुछ ना समझ में आएगा, इसमें दो चार छः मिनट में कुछ ना आएगा। कभी पूरी क्लास देखो फिर जानोगे कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो दो से फिर से करो, दो पंचे दस, दो चौक आठ, ऐसे इसको काटते जाओ फटाफट एकदम खत्म करते जाओ। ये दो दूना चार और दो सते चौदह। अब देखो बच्चा लास्ट में आ गया सत्ताईस। अब सत्ताईस का फैक्टर यहाँ पे कर लो, तीन नवा सत्ताईस, ये तीन त्रिका नौ, देखो लास्ट में वन आ गया ना, बोलो आ गया कि नहीं आ गया ना? हम्म आ गया ना। परवेश यादव मैं समझ नहीं आ रहा है क्या करूं, तो परवेश जी क्लास देखो, रेगुलर देखो, नीचे नंबर दिया गया उस पर संपर्क करो, ठीक है, नीचे नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करो। अब देखो समझो, इसका हमें घनमूल निकालना है। हम क्या करेंगे, इन नंबर्स को जो हमारे ये फैक्टर आए हैं इनको यहाँ लाके लिखेंगे। जैसे देखो तीन, ये तीन छः, तीन नौ, नाइन टाइम टू आया है, नाइन टाइम गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बार आया है। यहाँ पे नौ बार लिखेंगे। देखो ये तीन बार हो गया, ये छः बार हो गया, हाँ ये देखो नौ बार हो गया।
उसके बाद तीन आया है। कितनी बार आया है तीन? तीन बार आया है, है ना बच्चा? देखो बाबू इधर समझो, अब इनके एक पेयर बन गए, एक पेयर ये बन गए, एक पेयर ये बन गए, एक पेयर ये बन गए। सभी पेयर से एक एक नंबर बाहर आ जाता है। समझते चलो मतलब की बात। ये लो बराबर, एक दो इस पेयर से आ जाएगा, एक दो दूसरे वाले से आएगा, और एक दो इसमें से आएगा, एक तीन इसमें से आएगा। फाइनल में सबका गुणा हो जाएगा दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, और इस तरह से आप कह सकते हो कि इसका आंसर ट्वेंटी फोर होगा। देखो ये होता है बेसिक तरीका एकदम, जिससे आप लोग घनमूल पढ़ते हैं। इसे क्या बोलते हैं? क्यूब रूट बोलते हैं। अगर आप बचपन में मैथमेटिक्स सीखे हो तो ऐसे ही सिखाया जाता बचपन में। ये बेसिक फंडा एकदम। कुछ समझ में आ रहा ना भैया? बुझा उझा रहा कि नहीं? अरे थोड़ा बहुत बुझा रहा है ना। चलो एक बात याद रखना, अगर क्लास को कुछ टाइम दोगे तब समझ में सब आएगा, जुड़ोगे भाग जाओगे तुरंत तो कुछ ना आएगा। तो चलो थोड़ा पानी वानी पी लेते हैं, उसके बाद फिर से लग जाते हैं। हाँ? चलो चलो ठीक है। कॉल करेंगे तो फोन पर कैसे सीखेंगे मैथ? इनको कहाँ बनाए भगवान। हम्म, फोन में मैथ नहीं सिखाते हैं, फोन में तुमको बताएंगे कैसे पढ़ना है बस। फोन में नहीं सिखाते किसी को, भूल के मत सोचना कि फोन में मैथ सिखाएंगे, नहीं। कुछ गधे हैं फोन करते हैं, जैसे उठाओ ऐसे बोलते हैं हाँ सर जल्दी क्वेश्चन नोट करो, तो ऐसे लगता है कि सर बस बैठे हैं क्वेश्चन नोट करने के लिए। कमलेश यादव बच्चा बहुत ज़्यादा डंडा ना करो, समझो बातों को। हाँ समझ रहे हो ना? नंबर दिया गया, नंबर पे संपर्क करो। कमलेश यादव, चलो समझ में कुछ ना आएगा, कुछ ना आएगा समझ में। जो सोच रहे हैं कि हम आए मुंह फैला के ले लें तुरंत खा लें गप से, तो ऐसे कुछ नहीं होने वाला है, ऐसे कुछ उखड़ने वाला नहीं है, समझ रहे हो ना? टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा। क्लास में अगर जुड़ते हो तो एक आध दो दिन देखना पड़ेगा, ये नहीं कि बस आए फट से बस चले गए, आए और चले गए। तो अगर हमारा चेहरा देखना है तो भाई इतनी अगर अच्छी है आपकी पकड़ तो देख लो, चले जाओ। हाँ, और अगर समझना है तो फिर समझो। चलो अगले प्रश्न की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्यान देना, इधर साइड ध्यान दो भाई। जितेंद्र जी आपको भी कुछ असर हो रहा है क्या जहर का? चलो।
तो ये तो आप लोग अभी पढ़ रहे हो एकदम बेसिक, जिनको कंपटीशन का पढ़ना है, चाहे एसएससी, बैंक, रेलवे, कोई भी क्लास का अगर उन्हें कंपटीशन का पढ़ना है तो बच्चा PVR study 2.0 channel पे देखो। PVR study channel नंबर दो पर आप कोई भी प्रकार की कंपटीशन की मैथमेटिक्स पढ़ सकते हो। ठीक है, समझ गए ना? अगला चलो, अगला अगला लिख लो टू सेवन फोर फोर। अगला है क्वेश्चन नंबर आज का पांच लिख दो, अच्छा रहेगा। लिखो टू सेवन फोर फोर। इसका आंसर कितना आएगा? मुझे लगता है कि देख करके इसका तुरंत बता देंगे सब। चलो बताओ फटाफट, जल्दी करो। देखो बच्चा जो बता रहे हैं उसको तो तुम नहीं समझ रहे हो। एक है अंकित कुमार, इनको केवल पंद्रह इक्कीस का घनमूल बताओ बस। इनको केवल और केवल पंद्रह इक्कीस का घनमूल बताओ। देखो बच्चा पहले जो पढ़ा रहे हैं बेसिक उसको पढ़ लो। हाँ, एक कहानी ऐसे कि एक जने रहन का नाती अजने रहन दादा, वो का बोले कि दादा दादा देखा हम फफीम खा, फफीम जानते हो क्या होता है? तो दादा बोले बच्चा देख पहले नाम ले सीख ले, उसको अफीम बोलते हैं, फफीम नहीं बोलते। हाँ, बाद में खाए, पहले नाम तो ले लेना, समझ गए ना? तो आप लोग पहले सीखो ये है क्या, स्टेप बाय स्टेप कैसे होता है। हाँ, अगर ऐसे डंडा करोगे, इसको बता दो, उसको बता दो, उसको बता दो, तो किसी को पल्ले नहीं पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप सीखोगे, अगर सीक्वेंस से टॉपिक टॉपिक पढ़ोगे तब समझ में आएगा। एक दूसरे से चैन में चैन जुड़ी होती है। अगर आपको फैक्टर नहीं आता, गुणनखंड नहीं आता, तो ये नहीं आएगा जो हो रहा है, फिर ये नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। कोई बता रहा है चौदह आएगा, कोई बता रहा है चौबीस आएगा। करके देखो कितना आएगा, सत्ताईस चौवालीस। सभी बच्चे करके देखो फटाफट, जल्दी करो कितना आएगा और बता दो मुझे कितना आएगा। जल्दी करो भाई फटाफट, चलो कितना आएगा? हंसिका लोधी, मनीष यादव, नहीं इसका नाम मत जानो बच्चा, जरूरी नहीं है, बहुत गंदी चीज है वो तो मैंने बताया वैसे नाम लेने के उद्देश्य से बस। चलो आगे बढ़े, इसका आंसर आएगा फोर्टीन, जो बता रहे हैं उनका सही है, चौदह आएगा। कितना आएगा? चौदह आएगा। देखो सबसे पहले क्या करोगे बच्चा लोग, सबसे पहले इनके फैक्टर करोगे। यहाँ तक दिख रहा है, ऊपर जहां तक हमारा हाथ जाएगा वहां तक दिख रहा है। चलो ये कितना है? सत्ताईस चौवालीस। इनको पहले दो से काटो, टू से इनके फैक्टर करो छोटे छोटे पार्ट में। देखो दो एक कम दो, ये दो तिहाई छः और दो सौ चौदह, दो दूना चार। फिर से इनको काटो, दो छंग बारह और ये हो गया कितना? दो अठे सोलह, दो छंग बारह। फिर से दो से काटो, दो तिहाई छः, दो चौक आठ, दो तिहाई छः। फिर किससे कटेगा? सात से, सात चौक अट्ठाईस और ये बचा दो और चार कितना हो गया? छः, सात नवाई तिरसठ। फिर सात सता उनचास और ये सात एकम सात। इस तरह से देखो आपका क्लियर हो गया कि नहीं भाई? क्लियर हुआ कि नहीं? बोलो हाँ या नहीं। और आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, देखो यार मजा नहीं आ रही बिल्कुल बाबू, बिल्कुल भी मजा नहीं आ रही, इतना समझ लो। मैं बार बार बोलूं, जितने भी नए साथी जुड़े हैं बिल्कुल फ्री में पढ़ने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, तुरंत सब्सक्राइब कर लें जिससे कि अगले दिन पढ़ पाएं। नहीं तो तुम नंबर तो नोट कर लेते हो लेकिन चैनल का नाम तुम्हें नहीं पता रहता है, ऐसे नहीं पढ़ पाओगे। चैनल का नाम PVR Study याद रखना, यूट्यूब पे बोलोगे सर्च करोगे मिल जाएगा, लेकिन तुम नंबर लेके फोन करोगे डंडा करोगे तो कुछ नहीं मिलेगा, ठीक ना। इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर लो और पढ़ते रहो शुरू से एकदम प्यार से। चलो अब समझो आगे, ये तीन बार दो है तो हम तीन बार दो लिख लेते हैं। सात कितनी बार है? सात देखो तीन बार है, कितनी बार है? तीन बार है। इनके पेयर बनाओ, एक दो वाले से पेयर से एक आ गया, सात आ गया इसमें से, तो फाइनल में आपका हो गया फोर्टीन आंसर, चौदह आ गया। यहाँ पे समझो तो बच्चा जैसे कोई भी नंबर मान लो लिखा है, जैसे थ्री अपान फाइव, मतलब ये क्या एक फ्रैक्शन है, एक भिन्न है। तो अगर हम इसको डेसिमल में चेंज करें तो आप जानते हो कैसे होता है कि नहीं? जानते हो ना कैसे? देखिए दशमलव आता कैसे हम सबको पता है। जो नीचे वाली ये नंबर है पाँच, इसको क्या करोगे? पाँच से भाग करोगे, किसको? तीन में भाग करोगे ऊपर वाली में। तो भैया ये भाग तो जाएगा नहीं, तो क्या करेंगे? पहले ऊपर क्या करेंगे? जीरो बार भाग ले जाएंगे, तो ये जीरो जाएगा, ये घटाएंगे तीन आ जाएगा, फिर ऊपर दशमलव बढ़ा के यहाँ पे शून्य उतारेंगे और पाँच अंक तीस, तो ये आ जाता है क्या? जीरो पॉइंट सिक्स। हम कहते हैं ये क्या है? जीरो दशमलव छः। दशमलव के बारे में हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हमें बेसिक सीखना शुरू से। मैंने आपको ये दिखाया कि दशमलव मिला कहाँ से, दशमलव का जन्म कहाँ से हुआ। जब किसी फ्रैक्शन को, किसी भिन्न को, जो कि मतलब आपके सामने दिख रही है ऐसे, उसे हम और भी सिंप्लीफाई करते हैं छोटे रूप में, तो दशमलव में बदल जाती है। बस ऐसे ही मान लो। आ, बाकी अगर इसे और डिटेल में जाएंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, फिर काफ़ी ज़्यादा टाइम है नहीं, इसलिए थोड़ा समझो लेकिन समझ में आ जाए।
बलीराम जी आ रहा समझ में भाई? रबिता कुमारी, चलो ठीक है, समझो। तो ये तो हो गया पहला। अच्छा ठीक है, इधर एक चीज हम लोग समझ लेते हैं, जरूरी है क्या, देखो समझो, दशमलव के बारे में आप समझ लिए ना। अब हम पढ़ेंगे दशमलव का जोड़ना। जैसे आप लोग रेडी हो ना सभी, एकदम पूरा कमर कस लिए हो कि आज मुझे सीख जाना है मैथमेटिक्स, और बच्चा क्लास को पूरा देखना, अगर सीखना है तो पूरा देखना, जाना मत कहीं बीच में, और जिनको जाना है चुपचाप पहले निकल लो, बिल्कुल पहले निकल लो, देर मत करो। चलो देखो, पहला 1.53 और प्लस 0.47, इसका मान बताओ। चलो जल्दी करो, इसका मान कितना आएगा। देखो हम आपको बेसिक एकदम शुरू से समझाएंगे, एकदम टॉपिक बाय टॉपिक, ध्यान से देखो समझो। भाई आप लोग क्लास को लाइक कर दो बाबू, ऐसे मजा नहीं आ रही है। आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां, उसको समझिए। क्लास को तुरंत लाइक करिए, और जितने भी नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी जिम्मेदारी है, इतना करिए, अच्छा लगता है। चलो आगे देखो, इनको जोड़ने का दो तरीका है, एक तो कॉलम मेथड है, एक पंक्ति मेथड है। तो हम सबसे पहले आसान मेथड करेंगे, 1.53 ऐसे लिख लेंगे, ये दूसरा का वाला इसके नीचे लाके सेट कर लेंगे। दशमलव सबसे पहले लगाते हैं, दशमलव के दाईं साइड, राइट साइड 4 और 7 है, तो ये मैंने 4 और 7 लिख दिया। इसके लेफ्ट साइड यानी बाएं साइड क्या है, केवल शून्य है, तो मैंने ये शून्य लिख दिया। ठीक है, इसमें कोई हैरानी नहीं ना। चलो बस जोड़ लो भाई साहब, जोड़ लो। अरे गधों ऐसे जोड़ लो जिन शर्मा रहे हैं। ये 153 में तुम 47 तो जोड़ सकते हो कि नहीं बताओ, इसको तो जोड़ सकते हो ना। 7 3 10 का जीरो हासिल कितना आया एक, और 5 4 9 1 10 का जीरो हासिल आया एक, ये हो गया 2, ये 200 हो गया ना, हो गया ना। तो भाई साहब यहाँ भी 200 ही आएगा, लेकिन दशमलव का यहाँ कमाल है। कितने अंक पर था, 1 2 1 2, तो 1 2 यहाँ पे लगा दो, यानी कहने का मतलब इसका फाइनल आंसर आ गया 2। कितना आ गया 2। आप लोग ये बताओ, चल तो रहा ना क्लास, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को? अच्छा ये हमारा अभी तक मोबाइल से चल रहा था इसलिए ये घबरा रहा है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छा है। चलो 2 आएगा भाई, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड। क्या हुआ, चलिए इधर साइड देखिए, अर्जुन दीक्षित, ठीक है समझिए।
तो ये हो गया, इसका आंसर कितना आ गया, टू आ गया। अगर हम इसको रुपए और पैसे में बात करें, ये रुपया पैसा का बात है, तो भैया एक रुपया तिरपन पैसा है और ये केवल सैतालीस पैसा है, ओनली फोर्टी सेवन पैसा है। तो एक रुपया तिरपन पैसा में अगर आप सैतालीस पैसा जोड़ोगे तो दो रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो रुपया हो जाएगा। आकाश यादव जी समझ में आ रहा है, बताइए, आ रहा ना समझ में? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसको एक और तरीके से जोड़ सकते हो, वो भी देख लो भाई। इसको ना हम लिखे नीचे ऊपर यहीं जोड़ लें, कैसे? इसका लास्ट अंक ले लो, इसका लास्ट अंक ले लो, सात तीन दस का जीरो, हासिल आया एक, हासिल यहाँ कहीं लिख लो चुपके से, इतना ठीक है। आगे देखो, अब दूसरा अंक ले लो इसका, इसका भी दूसरा अंक, तो पाँच चार नौ और एक हासिल दस, दस का जीरो, हासिल आया फिर से एक, ये मैंने एक लिख लिया नया सा मोटा सा, ठीक। अब हासिल एक, अब तीसरा अंक ले लो सबका, तो भैया इसमें तीसरा अंक सुनना है, इसमें वन है, जोड़ोगे तो वन आएगा, ये वन जो पहले बचा था टू हो गया, बस हो गई कहानी। दो अंक पर दशमलव लगा है यहाँ पर, यहाँ पर भी दो अंक पर, यहाँ पे दशमलव लग गया, ये आंसर आ गया। आप लोग मुझे ये बताओ, ये बी वाला तरीका था ना, ये कौन सा तरीका था बच्चा? ये बी वाला था। आप मुझे बताओ ए वाला तरीका बेहतर था या बी वाला? ए वाला अच्छा था कि बी वाला? भाई सुजीत जी बच्चा ज्यादा कूड़ा करकट ना भेजो बाबू, ठीक है। संजू सिंह ठीक है, आ रहा है ना भाई? ए बी सुजीत बेटा कुछ सुधर जाओ, सुधर जाओ, तुम बहुत बर्बाद हो गए हो। चलो समझ रहे हो ना, नहीं तो फिर दोबारा कमेंट नहीं आएगा तुम्हारा। चलो अब आप सभी आंसर दोगे, एकदम पूरा नजर गड़ा लो, एकदम गिद्ध की तरह टूट पड़ना जैसे आएगा तुरंत टूट पड़ना। समझो इधर साइड में जैसे four point three two plus one point five nine seven, इसको अगर ऐड करेंगे तो क्या आएगा, जल्दी बताओ सभी कितना आएगा, जरा एक बार कोशिश करके देख लो भैया। टाइटेनिक एक्स वाई जेड, भाई बहुत अच्छा नाम है, कहाँ से लाए हो इसको? हाँ बहुत सुंदर लग रहा है। मीरा दत्ता जी, अजय एपी, भारती लहरी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। मैंने कहा है कोशिश करो, अरे गधों एक बार कोशिश कर लो ना, क्या जाता है कोशिश करने में। श्रेयांश पटेल जी गुड इवनिंग, बहुत अच्छा करे जो तुम अभी आ रहे हो, थोड़ा और देर में आओ, खा पी लो, थोड़ा खा पी के थोड़ा आराम कर लो, फुर्सत में आना। चलो देखो इसको जोड़ने का दो तरीका है, समझो। पहला तरीका है कि इसे फुर्सत में यहाँ लिख लो ला करके ये, ठीक है, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाओ, बिल्कुल सेटिंग बराबर रहे। हाँ इसके राइट साइड में आ जाओ बच्चा, इसमें डेसिमल के राइट साइड दाहिने साइड में क्या है, फाइव नाइन सेवन, तो इधर हम लिखेंगे फाइव नाइन और यहाँ सेवन।
अगर इसके लेफ्ट साइड में आए, दशमलव के बाईं साइड में वन है तो ये वन हो गया। बस यहाँ पे बराबर नहीं करते हैं, नहीं, दशमलव सीधा सीधा होना चाहिए बस। समझ में आ रहा ना? सिर्फ और सिर्फ दशमलव सीधा सीधा पे होना चाहिए। समझ गए ना? चलो आगे देखो, समझो। अब इसके साथ के ऊपर कुछ नहीं है, अगर कुछ नहीं तो इस पे शून्य बढ़ा लेते हैं। ये लो, पलड़ा बराबर दिखे, मतलब गड़बड़ी ना होने पाए कहीं, देखने में बराबर दिखे। सात में जीरो जोड़ोगे सात आएगा, नौ में दो जोड़ोगे ग्यारह, ग्यारह का एक हासिल आया एक। अरे भैया जैसे जोड़ना घटाना बचपन में सीखे हो, जब इतना बड़ा थे पिल्ला भर के ना, बस वैसे करना है। सात दो नौ, ये हो गया नौ दो ग्यारह का एक हासिल एक, और पाँच तीन आठ और हासिल एक नौ। अब कोई हासिल वासिल नहीं बचा इसमें, दशमलव के नीचे दशमलव लगा दो पूरा पूरा, और चार एक पाँच। इसका जो फाइनल में आंसर आ गया फिलहाल फाइव पॉइंट नाइन वन सेवन। ठीक है, समझ में आया ना सभी को? महेंद्र सैनी आया समझ में? राधा कृष्णा, बबीता कुमारी, सुनील यदुवंशी, सुजीत बच्चा तुम का चाहते हो? हाँ, दिल चाहते हो कि जान चाहते हो? बताओ क्या चाहते हो आखिर? दोनों में से कुछ तो चाहते हो ना। तुम काफी देर से डंडा किए हो, तुमको पाँच मिनट के लिए हम आराम पे भेज दे रहे हैं, सोलो पाँच मिनट बाद आना फिर तुम थोड़ी देर बाद, हाँ तो अब की बात तुमको परमानेंट ब्लॉक कर देंगे। चलो हाँ, एक बात इसमें और भी करेंगे हम लोग, वो क्या है कि अगर इसे हम सार्थक अंक की दृष्टि से देखें, आपने पढ़ा होगा सार्थक अंक और कोटिमान, तो उसमें क्या होता है पता है? इसे अगर हम दो अंक तक लिखें बच्चा, तो इसे हम लिख सकते हैं फाइव पॉइंट नाइन टू। पता है कैसे लिख सकते हैं? जो सेवन है ये हट जाएगा और वन की जगह टू हो जाएगा। ये सार्थक अंक में पढ़ोगे आप, आपको एक वीडियो दे देंगे बना के हम, कि अगर तीसरा अंक दशमलव के बाद का तीसरा अंक जो है, जैसे सेवन है यहाँ पे, अगर वो पाँच है या पाँच से बड़ा है तो दूसरे अंक में एक जुड़ जाता है और तीसरा अंक क्या करता है, गायब हो जाता, हट जाता है। समझ में आया ना? पूजा मिश्रा जी, क्लास अगर आप रेगुलर देखेंगी तो आएगा ना, ऐसे थोड़ी आएगा यहाँ पे शादी के प्रोग्राम में फंक्शन में आए हो कि आ गए सबको देख लिया, हाँ सब आए हैं ठीक ठाक है। नहीं, यहाँ पढ़ाई होती है ना, तो अगर रेगुलर क्लास में आएंगी तभी समझ में आएगा। एक दिन आने से नहीं समझ में आएगा कि नानी के ननियौरे नहीं आए हो तुम लोग, समझ रहे हो ना? तो डेली आया करो हर दिन। चलो।
आगे बढ़े, ये हो गया ना इतना। तो फिलहाल इसका आंसर यहाँ के अकॉर्डिंग यही होगा, इसमें और कुछ नहीं करना है। ये था दशमलव का जोड़ना। अब हम इसे खत्म करेंगे, सिर्फ एक क्वेश्चन देंगे आप लोग के लिए। आप लोग थोड़ा अपना दिमाग पका लो, उसके बाद अब दशमलव का जोड़ना खत्म, दशमलव का जोड़ना खत्म। चलो देखो इधर साइड में भैया, आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो, ये समझ लो बहुत बड़ी गड़बड़ी कर रहे हो मेरे साथ में। कर लो, आपका टाइम अच्छा चल रहा है, कर लो, ठीक है। हमारा ही बुरा चल रहा है, हम चिल्लाए जा रहे हैं। अभी पचास परसेंट लोगों ने सिर्फ लाइक किया बस, बाकी लोग सिर्फ देखे जा रहे हैं बस, अब पता नहीं क्या देख रहे हैं। चलो अगला देखो, nine point two zero five plus zero point zero three five nine, इसको ऐड करोगे कितना आएगा जल्दी बताओ। सुरेंद्र यादव जी पंद्रह अप्रैल से चलेगा चैनल नंबर तीन पर, नंबर दिया, संपर्क करो। हाँ चलो, इसको कैसे करोगे भैया आप लोग बता दो मुझे, अब मैंने बताऊंगा, तुम लोग बहुत समझ लिए। चलो अब आएंगे घटाना, दशमलव का घटाना। देखो बच्चा यहाँ पे समझो, जैसे मान लो कि मैंने लिखा है twenty three point zero zero five, इसमें से अगर हमें कोई कहे कि बचवा तुम घटा दो जीरो पॉइंट जीरो थ्री, तो बताओ कितना आएगा? जरा सोच के बताओ आप लोग, घटाने वाले में कितना आएगा? हाँ लक्ष्मी रावत कर दिया है आज, रोज भूल जाते हैं। अच्छा आज कर दिया, ठीक है, अच्छी बात है। रोहित यादव बच्चा तुम पढ़ाई करने आए हो ना, अगर पढ़ने आए हो तो ठीक है पढ़ लो, और अगर सिर्फ कमेंट पढ़वाने आए हो ना तो माफ कर दो एक बार और निकल लो यहाँ से। चलो देखो ऊपर वाला आप लोग कर लेना, घटाने पे बात करते हैं अब। देखो इसमें कैसे करेंगे आप लोग जरा ध्यान दो, इसमें बहुत ही आसान है भाई। वेरी गुड विकास कुमार जी, ठीक है आ गए हो, बहुत अच्छी बात है। लखनऊ से आए हो, ठीक है। छोटा भीम, छोटा भीम कहाँ आ गया भाई यहाँ? चलो देखो इनको सब्सट्रैक्ट करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है आसान सा सुंदर सा कि पहले ये पूरा नंबर ऐसे लिख लो twenty three point zero zero five, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगा दो। उसके बाद क्या करोगे, दशमलव के दाईं साइड चलो जीरो थ्री है तो ये जीरो हो गया, ये थ्री। अब दशमलव के बाईं साइड आ जाओ, लेफ्ट साइड कुछ नहीं है, बस यही पूरा कहानी बन रही है। अब जहां जहां कोई अंक नहीं है वहां पे क्या करोगे, जहां जहां कोई नहीं है ना बच्चा वहां पे लगा दोगे तुम जीरो। यहाँ पे जीरो लगा दिए, यहाँ पे जीरो लगा दिए, बस हो गया। अब क्या करोगे जरा सोचो, देखो समझ के चलो। अब इन्हें हमें घटाना है तो पाँच से शून्य गया तो पाँच रहेगा, अब देखो जीरो से तो थ्री जाएगा नहीं, हम सभी ने बचपन में पढ़ा है, उधार लेते हैं पड़ोसी से, इसमें से उधार लिए, लेकिन ये बेचारा पहले से कंगाल है, इसके पास कुछ है ही नहीं, तो ये क्या करेगा, ये बड़ा ईमानदार है, लेकिन हमारे पास खाने को नहीं, लेकिन हम भूखा नहीं जाने देंगे तुम्हें, खिलाएंगे जरूर, बड़ा धार्मिक प्रवृत्ति का है। तो ये फलाने से उधार मांग लेगा बगल वाले से, और ये इसको उधार दे देगा, तो ये बन जाएगा कितना, दस, और फिर ये इसको उधार देगा, ये बनेगा दस, दस में से तीन गया सात, और ये बेचारा दस बना था मांगे मंगाए से, एक उधार दे दिया, नौ बचा है, नौ में से जीरो गया नौ, दशमलव के जस्ट नीचे आ गए तो दशमलव लग जाएगा। ये एक उधार दिया था उधर साइड में, तो ये दो बचा है, ठीक है, और ये दो ऐसे लिख देंगे, यानी फाइनल में इसका आंसर आ जाएगा twenty two point nine seven five. एक बात बहुत ही ध्यान से समझना, इसको कभी भी बाईस दशमलव नौ सौ पचहत्तर नहीं पढ़ोगे, ठीक है, इसको कभी भी भूल से भी बाईस दशमलव नौ सौ पचहत्तर नहीं बोलना, नहीं तो गड़बड़ा जाएगा, सब चौपट हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। तो ये बात अपने मन में बसा के रखो बच्चा लोग। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल टेंशन मत लो। आप मुझे ये बात बताओ, अच्छा दिख रहा है ना, सब समझ में आने लायक दिख रहा है ना? हाँ, कोई गड़बड़ तो नहीं है ना? कोई गड़बड़ होगा तो बता देना, टेंशन मत लेना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, अगर गड़बड़ होगा तो बता देना, ठीक ना भाई साहब। चलो आगे बढ़ते हैं। Very good very good very good, बहुत अच्छे बच्चे, बहुत अच्छे। वैसे घटाना ऐसे कर लोगे सेम टू सेम जैसे मैंने बताया, आप कुछ नहीं बताना इसमें, है ना। चलो देखो ऊपर एक और दे रहे हैं, ध्यान से समझना। देखो भैया डायरेक्ट क्वेश्चन लिख देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से घटाना है zero point zero five one two zero three. चलो कितना आएगा सभी कोशिश करके एक बार बता दो, फटाफट ट्राई कर लो, देर मत करो। ये क्वेश्चन सामने है आपके, कितना आएगा सब ट्रैक करके देखो एक बार। चलो देखो, ये क्लास विशेष रूप से उनके लिए होती है जो मैथमेटिक्स में बहुत कमजोर है, जिनको गणित नहीं आती है और वो सीखना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशली मैं पढ़ाता हूँ। ये लाइव सेशन प्रत्येक रात्रि के नौ से दस बजे के बीच में लाइव होता है, और अगर इसी टाइम पे देखोगे तभी पढ़ पाओगे, नहीं तो अधिकांश क्लासें बाद में नहीं मिलती हैं, बीच की क्लासें गायब हो जाएंगी, रात में लाइव नहीं आओगे नहीं मिलेगा दिन में, ठीक ना। चलो आ जाए, ठीक है। सैड स्टेटस, भाई तुम काहे सैड रहते हो भाई, हमेशा हैप्पी वाली स्टेटस लगाया करो, रोमांटिक वाली, बाबू सोना वाली, ये सब कहाँ लगाते हो। चलो देखो इधर, इसको क्या करना है, घटाना है, घटा लोगे ना। अब समझो, अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे गुणा, दशमलव का गुणा।
देखो जोड़ना घटाना तो आप सभी कर लिए। मेन इसमें जो सबसे अच्छा सीखने वाला वो है गुणा है। क्या है? गुणा है, मल्टीपल है। आप समझो इधर साइड में गुणा में क्या करते हैं बच्चा, इसमें एक चीज समझने वाली है, छोटी सी है, इतनी बड़ी सी, कि गुणा करने पे दशमलव के अंक जुड़ जाते हैं। दशमलव के अंक क्या होते हैं? जुड़ जाते हैं, याद रखना। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो देखो सभी समझो फटाफट, सभी को समझ में आ रहा ना भाई? हाँ आवाज आ रही ना? कोई दिक्कत नहीं ना भाई? तनु आपका एक एक के पीछे लगे हो, हाँ ब्लॉक कर दें। फन विथ तनु, किसी का नाम लेके कमेंट ना करो, किसी का नाम लेके कमेंट ना करो। देखो समझो, चलो दशमलव का गुणा जैसे ले लो zero point zero three into zero point zero zero one, इसका मल्टीपल करोगे तो क्या आएगा? जरा कोशिश करके देखो। इसमें सिंपल सा है, आपके सामने पूरा स्क्रीन दिख रही, मैं सामने से हट गया हूं। यहाँ पे समझो बच्चा, ये सीधा सा इतना है कि हमें तीन का गुणा एक में करना है और हम सभी जानते हैं कि तीन आएगा। हाँ हम सबको पता है क्या आएगा, तीन आएगा, तीन आएगा ना। बस इसका आंसर फाइनल में क्या आएगा, तीन आएगा। लेकिन इसमें समस्या ये है कि यहाँ पे दशमलव तीन अंक पे लगा है, एक दो तीन, यहाँ पे एक दो, तो बच्चा ये तीन अंक और ये दो अंक जुड़ जाएगा, फाइनल में दशमलव पांच अंक पर लगेगा। कितने अंक पर लगेगा? पांच अंक पर लगेगा। तो ये एक अंक बेचारा अकेले है, इसको थोड़ा साइड में लिख लो। तो पांच अंक के लिए हम चार ठी में शून्य बढ़ाएंगे, ये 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 इसका आंसर होगा। सभी को समझ में आया ना? विशाल पाल जी आया समझ में? छोटू जी, बबीता, रोहित, सुजीत, आ रहा ना समझ में बच्चा? कुछ थोड़ा बहुत बुझा रहे ना, मतलब दिक्कत तो नहीं हो रही ना? कब भाई बुझा रहा है कि नहीं? हाँ बिहार से नहीं, हम यूपी से हैं, लेकिन ये लोग लैंग्वेज थोड़ा कम समझते हैं इस वजह से। चलो आगे बढ़े, चलो ठीक है आगे देखो। अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ध्यान देना। चलो इधर साइड में देखो, अच्छे से समझो। देखिए अगला देखो, अगला अगला देखो यार, बहुत।
देखो zero point two one into zero point three, इसका आंसर कितना आएगा? जरा सोच के बताओ कितना आएगा। हाँ राधा कृष्णा जी बताइए, रोहित यादव आप भी हो, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। अरे तुम लोग कोशिश क्या नहीं कर रहे हो भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही बिल्कुल, जान लो बहुत तेज से मुझे गुस्सा लगती है। ये जितने भी बैठे हैं ना, ये कमेंट नहीं करते हैं, लाइक शेयर की तो बात ही भूल जाओ, ये कुछ नहीं करते हैं, कमेंट तक नहीं कर पाते हैं, पता नहीं जिंदगी में क्या करेंगे। हाँ मतलब पैदा हो गए काहे, कुछ समझ में नहीं आता काहे लिए, मतलब क्या जरूरत। हर कोई नहीं कमेंट कर रहा, मुझे पता है सब नहीं कमेंट करते हैं, मैं सबकी बात भी नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जिनकी वजह से ही क्लासें चल रही हैं, वो खूब कमेंट कर रहे हैं प्यार से, मतलब सब कुछ चल रहा है, लेकिन अधिकांश इसमें ऐसे भी बैठे हैं जो कमेंट ही नहीं करते हैं, पता नहीं क्या शर्माते रहते हैं, शर्माते रहते हैं, शर्माते रहते हैं। चलो देखो इधर साइड में समझो, इसका आंसर हर कोई बताएगा। मनीष जी ठीक है, टाइटेनिक, सुनील, रोहित, सचिन, कृष्णा, सोनिया, मतलब धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है। हम्म बढ़ रही ना, ठीक है, कमेंट बढ़ रहे हैं, मुझे पता है कुछ जो चुपचाप बैठे थे उनके भी थोड़ा थोड़ा लगा कि देखो क्या बोल रहा है, चलो मैं भी कर देता हूँ कुछ कमेंट, जल्दी करो सभी, हर कोई करो फटाफट। देखो इधर साइड में आप समझते हैं, ठीक है, मीरा दत्त ठीक है, अच्छी बात है, अर्जुन दीक्षित ठीक है बच्चे, ठीक है, वेरी गुड, उपेंद्र यादव। देखो ये सीधा सा इतना मतलब है इसका कि जैसे तुम 21 का गुणा 3 में करते हो, 21 का 3 में कर लेते हो ना, ये तिरसठ आता है ना, बस 3 का 21 में गुणा करना है और फाइनल में तिरसठ ही आएगा बच्चा, कितना आएगा, 63 ही आएगा। लेकिन दशमलव का कहानी यहाँ पे अलग है, यहाँ पे एक अंक पे दशमलव है, यहाँ पर दो अंक पर है, तो फाइनल में तीन अंक पर दशमलव लगेगा और यहाँ पर एक जीरो बढ़ के तब यहाँ पर दशमलव लगेगा और ये करेक्ट आंसर होगा। याद रखना, जब भी गुणा करेंगे तो दशमलव के जो अंक हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं। क्या होते हैं, दशमलव के अंक आपस में जुड़ जाते हैं, एक दूसरे में सट जाते हैं, समझ गए ना। जैसे एक अंक यहाँ, दो अंक यहाँ, तो तीन अंक पर दशमलव लगा। सभी को समझ में आया ना? आया ना समझ में? कोई समस्या किसी को भाई? नाटी बॉय आया समझ में? मनीष राज, चलो देखो इसको मिटा देता हूं, आगे बढ़ते हैं। अगली, अगला देखो, ध्यान दो, अगला समझने की कोशिश करो, बिल्कुल टेंशन मत लेना, फटाफट हर कोई जवाब देगा भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही है, जान लो बिल्कुल भी मजा नहीं आती अगर तुम कमेंट नहीं करते हो तो। हर कोई कमेंट करो फटाफट। देखो यहाँ पे अगला, अगला बिल्कुल रेडी रहो, चलो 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 फटाफट। ये वन वन और ये zero point zero zero one. अब देखो इसका क्या आएगा, ये क्वेश्चन ऐसे कंपटीशन में आ जाते हैं, तुम लोग गड़बड़ा जाते हो उसी में, दशमलव देख के उसी में उलझ जाते हो। तो उलझो नहीं, सुलझ के काम करो। चलो बताओ कितना आएगा। अरे ये लिखा हूँ छोटका सा है एकदम, मतलब छोटे बच्चों वाला ये एक ए भाई ठीक है। देखो आप लोग गड़बड़ी ना करो, लड़ाई झगड़े ना करो, हाँ लड़ाई झगड़े ना करो, और नहीं तो फिर ब्लॉक हो जाओगे। चलो देखो इसमें इलेवन है, इसमें वन है, तो ग्यारह का एक में गुणा करोगे ग्यारह आएगा, ये फाइनल आंसर है। लेकिन बात यहाँ पे दशमलव वाली है, जो समझने वाली है। क्या है? दशमलव वाला है, जो समझने वाला है। तो बच्चा यहाँ पे तीन अंक पर दशमलव है, यहाँ पर दो अंक पर है, तो फाइनल में दशमलव पांच अंक पर लगेगा। तीन अंक ये, दो अंक ये, पांच अंक पर दशमलव लगेगा, फाइव डिजिट पर लगेगा। तो दो अंक ये है, तीन अंक इसमें और बनाएंगे, ये ये पांच अंक हो गया। दशमलव यहाँ पे लगा दिया, इसके पहले सुनना जरूर बढ़ाते हैं, ठीक है, समझ गए ना। एक चीज और समझ लो, कभी भी ऐसे नहीं लिखते हैं कि जैसे दशमलव पांच लिख दिया, नहीं। क्यों नहीं लिखते हैं? यहाँ पे हमेशा जीरो पॉइंट पांच लिखेंगे, मतलब उसके आगे जीरो लगना जरूरी है, समझ रहे हो ना, जीरो लगना जरूरी है। अब क्यों जरूरी है? अगर आप शुरू से क्लास देख रहे हो तो आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है, बात समझ में आया ना। गैंग ऑफ बॉयज जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसा कौन सी खूबी दिख गई आपको मुझ में? हाँ अच्छा, सुपर टेट के टीचर हो आप, लग तो रहा है आपके कमेंट से बहुत अच्छे टीचर हो, बड़ बड़े के टीचर हो। हाँ काफी बच्चों के पीछे लगे हो, परेशान करके रख दियो, फिर कह रहे हो मैं टीचर हूँ। हाँ कहाँ पैदा हुए हो ऐसे टीचर भाई? हो गया, समझ में आया सभी को? ये क्लास का टाइम है, रात्रि के नौ बजे से शुरू होती है क्लास, रात के नौ बजे से लेकर नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक। अभी दस बजे से अगली क्लास चलेगी, ठीक है। ये गुणा हो गया ना। अब हम लोग करते हैं दशमलव का भाग। क्यों दशमलव का भाग कर लेते हैं ना, कुछ और कर लो, एक आध उठी कर लो। चलो पांच दशमलव दो पांच गुणा जीरो पॉइंट जीरो पांच, इसका आंसर बता दो आप लोग। चलो इसका बता दो क्या आएगा, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो जल्दी करो, ट्राई करके देख लो एक बार। हाँ चलो देखो इधर साइड में ये हो गया। अब हम करेंगे दशमलव का भाग। क्या करेंगे? दशमलव का भाग। देखो इधर साइड में समझो, दशमलव का भाग। अब भाग कैसे करते हैं यहाँ पे देखो समझो। जैसे मान लो ये तो आप लोग बता लिए होंगे, फिलहाल इसको मैं मिटा देता हूँ, इसका काम खत्म हो गया।
दशमलव के भाग में आ जाओ। देखो बच्चा, जैसे जीरो पॉइंट फाइव है और इसको अगर हमें भाग देना है जीरो पॉइंट वन से, तो आपको पता है ये क्या आएगा? हाँ जरा एक बार सोच के देखो क्या आएगा। हाँ एक बार ट्राई करके देखो क्या आएगा। देखो यहाँ पे समझो, ये भाग का मतलब क्या है। देखो यहाँ पे एक चीज और है, इधर साइड में समझो कि जैसे चार दशमलव तीन अगर कहीं लिखा है, चार अनुपाते तीन, ठीक है, फोर रेशियो थ्री अगर लिखा है, या फिर इसे हम ऐसे कर सकते हैं फोर अपान थ्री, क्यों बोलो सही है कि नहीं? चाहे तो फोर रेशियो थ्री लिखा है या फोर अपान थ्री लिखा है, या फिर ये ऐसे लिखा है फोर डिवाइड बाई थ्री, इन तीनों का मतलब एक का हुआ। बोलो सभी समझ रहे हो कि नहीं? सभी समझ रहे हो कि नहीं? फोर रेशियो थ्री यानी चार अनुपाते तीन या चार बटा तीन या चार भागे तीन करोगे, ये सब का मतलब एक ही हुआ, ठीक है। तो वैसे बच्चा हम इसको ऐसे कर सकते हैं zero point five upon zero point one. देखो दशमलव दोनों में बराबर बराबर अंक पर है, बराबर बराबर अंक पर है तो समझौता हो जाएगा। फाइनल में ये पांच बटा एक हो जाएगा, दशमलव कुल से हट जाएगा और लास्ट में केवल पांच आएगा। कितना आएगा? ओनली फाइव आएगा बच्चा। कितना आएगा? फाइव आएगा। अब आप सभी जल्दी से एक कमेंट ये करोगे, क्या आप सभी को समझ में आया? जल्दी बोलो यस या नो। क्या ये आप सभी को समझ में आया? यस या नो? हर कोई कमेंट करेगा जल्दी जल्दी से फटाफट। चलो आया समझ में सबको? मजा आई थोड़ी बहुत कि नहीं? हाँ आई ना कि नहीं आया ना सभी को समझ में? समझ रहे हो ना? कोई दिक्कत है तो बता देना भाई। हाँ मैंने तो कॉल किया था, फिर मुझे कॉल किया था, सॉरी सर उस समय मैं बिजी था। अच्छी बात है, आपने कॉल किया था तो हम बिजी थे, हमने किया तो आप बिजी थे, ठीक है, बिजी रहिए, बिजी रहना ही जिंदगी है। जिनको नहीं समझ में आया रेगुलर क्लास देखें, PVR Study का Telegram channel ज्वाइन कर लो, ठीक है, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो। PVR Study के Telegram channel पे पिछली सारी क्लास मिल जाएगी, अब तक जितना पढ़ाया गया है पीछे सब मिल जाएगा। आप सभी हमारा Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लो। समझ रहे हो कि नहीं बच्चा लोग? हाँ तो सभी ज्वाइन कर लो PVR Study का Telegram channel, अगर आप चाहते हो कि पीछे जो पढ़ाया गया वो सब मिल जाए तो आज ही ज्वाइन करना। अगर कोई समस्या है नहीं ज्वाइन कर पा रहे हो तो इस नंबर पे फोन कॉल कर लेना, इसमें शर्माना नहीं फोन कॉल करने में। और टाइम याद रखना बारह बजे से दो बजे के बीच में फोन करना भैया, रात के बारह बजे ना करना बचवा, हाँ दिन में बारह से दो बजे के बीच। अगर नहीं कर सकते हो, इस टाइम बिजी हो, तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो चौबीस घंटे में चाहे जब।